हेलो बच्चों, जय हिंद, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, वनकम। तो बच्चों मैं विनय कुमार शूर आज फिर हाजिर हूं आप लोगों के सामने मेरे टमाटरों बहुत ही जबरदस्त सेशन को लेकर, जिसके अंदर बच्चों आपने बचपन में सीखा हुआ होगा Kinetic energy और पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन मैं आपको यह एहसास दिला देता हूं बच्चों, जो भी आपने सीखा है वो सिर्फ कहते हैं ना, जैसे तुम छोटे छोटे पिद्दू पिद्दू से टमाटर थे, दुनिया में नए नए आए थे, है ना, तो वो बिल्कुल वो है। तो आज का पूरा सेशन काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी, और इसमें भी मेजर पार्ट पोटेंशियल एनर्जी का रहेगा। हम काफी मजे से सीखने वाले हैं, काफी रिफाइनिंग होगी कॉन्सेप्ट्स की, काफी आनंद की अनुभूति भी प्राप्त होगी। लेकिन ये सब हम शुरू करें मेरे टमाटर, मुझे फटाफट जरा चैट बॉक्स में जय माता दी कर दें, गुड इवनिंग कह दें और बता दें कि भैया पहुंच चुके हैं और अपनी अटेंडेंस भी लगा दें। So I can see that we have Hemant, Adesh, Ganesh, TR solution ji, Jasmine ji. अरे तुम लोग ना आग लगा देते हो चैट बॉक्स में, एक बार मैं देखता हूं अभी अभी ज्वाइन हो ही रहे होते हो, है ना, एकदम से मतलब घमासान सा बच जाता है ना, है ना। कौशल जी, है ना, हाँ, रोहित भोला जी, है ना, हाँ, कैसे हो भाई, कैसे हो, जल्दी बताओ फटाफट, कैसे हो? All well, all well, all well at home? चलो बढ़िया बढ़िया। तो मैं टमाटरों ऐसी आशा करता हूं कि आप सब बढ़िया हैं, स्वस्थ हैं और अपना और अपने माता पिता का घर पे पूरा ध्यान रख रहे हैं, ठीक है, और सब स्वस्थ होंगे और जीवन को एंजॉय कर रहे होंगे, right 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 right. Hi Bhavesh, hello hello, hi Aryan, good evening बेटा जी, गुड इवनिंग। चलो चलो चलो, बढ़िया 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 टमाटरों। तो बच्चों I hope अब सब जो है अपने कोर्स को पूरा ईमानदारी से रिवाइज कर रहे हो, हमारे लेक्चर्स फटाफट बढ़ते जा रहे हैं और आप साथ साथ रिवाइज भी करते जा रहे हो और अपनी पढ़ाई को पूरा होल्ड में रख के बैठे हो। इससे पहले सेशन शुरू करूं बच्चों, इस सैटरडे को हम रात को 8 बजे भी मिलेंगे। सैटरडे को मैं आप लोगों के लिए एक बहुत जबरदस्त वीडियो लेकर भी आ रहा हूं, जिसके अंदर मैं आपको यह बताऊंगा कि हम टॉपर्स कैसे बन सकते हैं। तो सैटरडे को भी आप लोगों से मिलूंगा, काफी मजे करेंगे और 8 बजे हम करेंगे top practice problem of laws of motion and friction. तो चलिए भैया सेशन का माहौल बनाएं, शुरू करें फटाफट। टमाटर आ जाते हैं तो मुझे भी जल्दी होती है, फटाफट सेशन को शुरू करें। तो आज का सेशन बच्चों बहुत इंजॉयबल सेशन है, काफी मैं बोलूंगा कंफर्टेबल सेशन है, लेकिन सीखने वाले बहुत सारे बातें हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। तो सेशन को आप एक लड्डू सेशन का नाम दे सकते हैं। ये एक लड्डू सा सेशन होगा जिसको देख के मजा भी आएगा और उसके अंदर मिठास भी होगी, ठीक है। तो करें शुरू। अच्छा बच्चे कुछ कुछ बोल रहे हैं, हाँ जी, हम टमाटर नहीं हैं। अच्छा तो मत बनो बेटा, मैंने कोई जबरदस्त, बेटा मैं तो प्यार से बनाऊंगा, देखो अब तुम्हारी इच्छा है बनना है बन जाओ, नहीं बनोगे तो कोई बात नहीं बेटा, मैं तो बना ही दूंगा। <laughs> तो चलिए बच्चों आइए फटाफट इसी के साथ शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो गाइस मैं हूं आपका Vinay Kumar Shoor, your master teacher in physics. पिछले कई वर्षों से फिजिक्स को फील्ड से पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूं और जब तक जीवित हूं, एक भी सांस बाकी है, ये प्रयास जारी रहेगा। बहुत अच्छे और नेक काम कर रखे हैं, बहुत बच्चे फिजिक्स ओलंपियाड में गए, एम्स में रैंक 1 भी आया, jee में डबल डिजिट भी बच्चे लेके जा चुके हैं। अब बच्चों बात यह है, ये सब कुछ तब कर पाया अगर एक अटूट रिश्ता बना मेरा मेरे बच्चों के साथ, वो था रिश्ता विश्वास का। तो बच्चों याद रखना इस बात को, कभी भी अच्छा कोई काम तब पहुंचता है अपने मुकाम पे अगर उसके अंदर विश्वास हो। अगर पढ़ाने वाले के अंदर वो विश्वास हो और पढ़ने वाले के अंदर वो विश्वास हो, तो ये रिश्ता बच्चों बहुत ज्यादा वंडर्स क्रिएट कर देता है। तो तब ये हो था, बच्चों ने दिया और हो पाया। और अब मैं आपको ये बोलता हूं बच्चों, अब आपको वही चीज इस vedantu jee चैनल पे करनी है। बेटा मैं आपको ये बात दिल से कह रहा हूं, हम एक भी स्टोन अनटर्न्ड नहीं छोड़ेंगे, तुम्हें बस अपना विश्वास देना है। हमारी एक बड़ी इंपॉर्टेंट सही है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। मैं तुम्हें इतनी सी बात बोलता हूं, तुम मुझे विश्वास दो, हम तुम्हें रिजल्ट देंगे। तो तुम रिजल्ट अपना लेके जाओगे इसी vedantu jee यूट्यूब चैनल से। बस थोड़ा सा फेथ रखते रहें, विश्वास के साथ आते रहें, रेगुलरिटी को मेंटेन करें और बच्चों सबसे जरूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैं आपको ये बार बार बात बोलता हूं, कहीं पर भी तुम्हें कोई ऐसा बच्चा जरूरत में दिखाई दे जो एक अच्छी एजुकेशन की तलाश में भटक रहा हो, तो बच्चों उसे यहां तक ले आना। देखो बेटा, मैं आपको बार बार ये बात बोलता हूं, ये नेचर वही है, ये वही हमें देती है जो हमने इसे दिया है। ये कोविड भी जो आया, जिसके अंदर बहुत हंसते खेलते परिवार, आप सब जानते हैं, बहुत परेशान हुए हैं, कहीं ना कहीं हमने शायद नेचर को तंग किया था, वापस उसी ने वही रिटर्न किया। तो ये दुनिया बेटा इसी रूल से चलती है, जो देंगे। It is just like a mirror. तुम स्माइल करते हो, मैं तुम्हारे सामने हंसता हूं, तुम लोग हंसते हो, गुल्लू गुल्लू टमाटर बना देते हो चैट बॉक्स के अंदर, है ना। मैं तुम्हें अगर ऐसे गुस्से से देखता हूं तो तुम भी बेटा गंदी गंदी स्माइल बना के मुझे चैट बॉक्स में भेज देते हो। तो ये जो तुम्हें मुझे जो चैट बॉक्स पे दिखता है ना, ये वही है जो मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ। तो अगर तुम चाहते हो वाकई यार कि तुम्हारे साथ भी अच्छा हो, तो किसी और की भी मदद करना, ठीक है, उनको भी कहना सब्सक्राइब करने के लिए, ताकि वो भी इसका बेनिफिट उठा सके। बाकी हर सेशन हमारा thank you से शुरू होता है। गुप्ता साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप बढ़िया मस्त आज का सेशन भी आप बच्चों देखेंगे, इसके अंदर बढ़ बढ़ के एनिमेशंस आ रखी हैं। और गुप्ता साहब आप इतना शानदार काम करते हैं जिसकी वजह से हमारे टमाटर हंसते खेलते हमारे लेक्चर्स को एंजॉय करते हैं। यस बच्चों, करेक्ट बात, करेक्ट बात। अच्छा, प्रीवियस सेशन डीपीपी, पिछले सेशन का डीपीपी नहीं आया क्या? बच्चे कह रहे हैं, मैंने अभी जस्ट देखा, ऐसा होना तो नहीं चाहिए। नहीं आया क्या? एक बार बता दो जरा फटाफट vinay sir को, नहीं मिला क्या? कमाल कर दी बेटा तुम लो, मैं अभी मैसेज डाल देता हूं बेटा, ऐसी क्या बात होगी बेटा, कमाल होगी। अभी लो, पहले तो मारे मैंने ऐसे यार कमाल होगी बेटा, ये यार कमाल होगी। एक सेकंड दो जरा मुझे बस, अभी मेरी उनसे बात हो ही रही थी, अपन अभी मैसेज डाल देते हैं।
एक मिनट बस, हमारा सेशन खत्म होते होते तक वो भी अपलोड हो जाएगा। लो बेटा डाल दिया, और बताओ, और बताओ बेटा, और बताओ क्या चाहिए तुम्हें, और बताओ, है ना, हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा, है ना। हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लो एक बार, नहीं आया, काफी बच्चे कह रहे हैं नहीं आया, ठीक है, आया था और फिर चला गया। अच्छा कोई बात नहीं, मैं समझ गया, कुछ शायद थोड़ी बहुत करेक्शंस करनी होंगी। हाँ मुझे याद आ गया, पिछले सेशन की डीपीपी में कुछ करेक्शंस थी, तो शायद मुझे लगता है वो करेक्शंस उन्होंने करवा दी होंगी, लेकिन वो शायद दोबारा प्रोबेबली अपलोड नहीं हुआ होगा। Don't worry, वो हो जाएगा, don't worry about that, ठीक है, आज ही हो जाएगा सेशन के एंड तक, ठीक है। हाँ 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 हाँ, चलो ठीक है। तो अब ठीक है, अब मुझे प्यारे प्यारे दिल दिखाओ यार, प्यारी प्यारी, है ना। आप सेशन शुरू करने वाले हैं, ऐसे शुरू नहीं करेंगे, जैसे जैसे ये स्माइल कर रहे हैं, एक बार स्माइल दिखाओ, प्यारे प्यारे दिल दिखाओ, है ना, सेंड मी क्यूट हार्ट्स, और फिर हम अपने सेशन को आज शुरू करते हैं, ठीक है। अब ठीक है, सॉर्टेड हो जाएगा, आज के सेशन खत्म होते होते पिछले दिन का डीपीपी अपलोड हो जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। चलिए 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 चलिए, आगे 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 आगे, गॉगल्स लगा के आगे, मेरे टमाटर आगे। चलो तो भैया टमाटर आ चुके हैं, तो सेशन को बेटा फटाफट शुरू किया जाता है। Let's start this beautiful session for today. तो गाइस आज का जो एजेंडा है वो है एनर्जी। तो आप पहले बेटा इस एनिमेशन को देखिए, ये आदमी आया, इसने स्टिक के साथ अपने आप को ऊपर उछाला और उसके बाद वो नीचे गिर गया। तो एनर्जी बेटा बहुत तरह की होती है इस दुनिया में। आप यहाँ पे बच्चों लाइव ग्राफ देखेंगे, जब वो भाग रहा था तो उसके पास सारी एनर्जी काइनेटिक थी। फिर ये जो रॉड है बेटा ये स्प्रिंग की तरह है, तो स्प्रिंग की जो एनर्जी है वो है इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी। फिर जब वो ऊपर उठा, वो उस रस्सी तक गया, तो उसकी वो एनर्जी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हुई, और फिर जब वो वापस नीचे गिरा तो आप देख सकते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी आपकी देखो ना, ग्रेविटेशनल बढ़ गई, इलास्टिक जो थी जब स्प्रिंग हमारा कंप्रेस हुआ, जब वो उसको दबा रहा था तो उस वक्त जो स्प्रिंग की रॉड को स्प्रिंग की तरह ट्रीट करो, उसके अंदर एक एनर्जी थी, उसको हम बोलते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी। आप देखिए इस चीज को, मस्त चीज हो रही है, देखो जैसे ही ये दबाएगा इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई, ग्रेविटेशनल बढ़ रही है, फिर वो स्प्रिंग पूरा खुल गया, ग्रेविटेशनल मैक्सिमम, फिर जीरो और फिर वो काइनेटिक। तो आज हम इन सब एनर्जीज में खेलने वाले हैं। स्प्रिंग की एनर्जी को बोलते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, भागने वाली एनर्जी को बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी, और पोजीशन वाली एनर्जी मतलब हाइट अचीव करने वाली जो एनर्जी होती है उसको हम बोलते हैं ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी। तो आज मेरे टमाटरों हम इन सभी एनर्जीज के ऊपर भर भर के बातें करने वाले हैं। तो आइए सेशन को शुरू करते हैं। एनर्जी के बारे में बात हो रही है तो बेटा कुछ स्टैंडर्ड तरह की एनर्जीज मैं आपको बता देता हूं जो आप पूरे +1 +2 के सिलेबस में पढ़ेंगे। एनर्जी कौन कौन सी होती है? साउंड एनर्जी होती है, है ना। साउंड सुने ना, गाने वाने, डीजे वीजे, है ना। मेरा बेटा तो बहुत ज्यादा मतलब खुश होता है इन एनर्जीज को देख के, मतलब गाना बजता है जो सा आजकल वो वाला बड़ा गाना सुनता है, सीटी मार, सीटी सीटी मार, बड़ा खुश होता है उसको सुन के, है ना। तो साउंड एक एनर्जी है, हीट एक एनर्जी है, लाइट एक एनर्जी है, है ना, और न्यूक्लियर एक एनर्जी है। ये सबसे डेंजरस एनर्जी है आज की डेट में, पृथ्वी को इसी एनर्जी से हमें बचाना है, तो न्यूक्लियर एनर्जी है। इसी तरह बच्चों जब कोई गाड़ी चलती है तो that is a kinetic energy. तो ये सारी एनर्जीज हैं, जैसे जैसे समय आता जाएगा आप इन सब एनर्जीज के बारे में पढ़ते जाएंगे। हीट एनर्जी का एक अपने आप में चैप्टर है, साउंड का एक अपने आप में चैप्टर है, काइनेटिक के बारे में आज बात होगी, न्यूक्लियर एनर्जी अपने आप में चैप्टर है, और लाइट एनर्जी तो +2 के अंदर बेटा भर भर के चैप्टर्स के अंदर आपको मिलेगी। तो काफी ये बातें आप समय के साथ जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे सीखते जाएंगे। आज का उद्देश्य रहेगा काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है जी। तो चलिए बच्चों, अब हम सबसे पहले बात करेंगे, हमारा टमाटर हंसता खेलता आपको इंट्रोडक्शन दे रहा है काइनेटिक एनर्जी। अब सबसे पहले काइनेटिक एनर्जी पे इतनी स्माइल क्यों आ रही है बताओ चैट बॉक्स में, है ना, बताओ जरा, काइनेटिक एनर्जी पे टमाटर इतना खुश क्यों हो रहा है, इतना खुश क्यों हो रहा है, जल्दी बताओ, है ना। क्या लगता है आपको काइनेटिक एनर्जी शुरू करते वक्त इतना खुश क्यों है, है ना, जल्दी बताओ मेरे टमाटरों, है ना। हाँ, सेंटी मार नहीं, सीटी मार, बच्चा कह रहा है जो गाना है वो है सेंटी मार, सेंटी मार नहीं बेटा, सीटी मार, सीटी मार गाना है, है ना। हाँ जी, हाँ जी, हाँ, क्योंकि आप पढ़ा रहे हो, क्या बात है, इतना मक्खन और मलाई लगाते हो ना तुम लोग, मतलब क्योंकि vinay sir आप पढ़ा रहे हो इसीलिए खुश है। अरे यार क्या बात है। नहीं बेटा, ये इसीलिए खुश है क्योंकि काइनेटिक एनर्जी वही है जो आप 10th class में पढ़ के आए हो। मेरी तरफ से कुछ नया आपको इसके अंदर बताने वाला कुछ नहीं है। तो जो तुमने सीखा है half m v square, that is a kinetic energy, ठीक है। हाँ, थोड़े मैं क्वेश्चंस आपको करा दूंगा +1 के हिसाब से, लेकिन as it is, it is the same thing which we have learned in 10th। तो ऑफिशियली पढ़ लेते हैं एक बार, काइनेटिक एनर्जी होती क्या भैया? Any energy which is related with the motion of a particle. जो मोशन की वजह से, जैसे ये टीचू टीचू ऊपर नीचे हो रहा है या राइट लेफ्ट हो रहा है, तो कोई भी पार्टिकल जिसके पास मास m है, वेलोसिटी v है, उसके पास एक काइनेटिक एनर्जी होगी that is equal to half m v square, ठीक है। तो गाइस इंपॉर्टेंट चीज ये रहती है कि it is a scalar quantity, energy एक स्केलर क्वांटिटी होती है, ठीक है, और इसके जो यूनिट्स होते हैं बेटा वो वर्क वाले ही होते हैं, यूनिट्स जो एनर्जी के होते हैं वो जूल्स होते हैं। So any energy associated with the mass, with the motion of a particle is called as kinetic energy. बहुत लड्डू चीज है, कोई मुश्किल काम इसके अंदर भी सर नहीं है। तो अब हम एक बात आपको यहां पे जो मैं देना चाहूंगा वो ये कि आप बेटा काइनेटिक एनर्जी को हाफ एम we square तो लिखते हैं, लेकिन आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा अब आपको एडिशन दे देता हूं +1 के अंदर। आप v vector को v से डॉट कर दीजिए, तो डॉट प्रोडक्ट की फॉर्म में भी आप काइनेटिक एनर्जी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और आपको याद होगा बेटा, किसी भी वेक्टर को अगर खुद से ही डॉट कर दें तो उसका स्क्वायर ऑफ मैग्नीट्यूड मिलता है। तो v dot v क्या होगा सोच के बताओ, v velocity with v velocity क्या होगा, v into v into cos, दोनों सेम वेलोसिटी है तो मतलब दोनों वेक्टर्स में जो एंगल होगा, समझ रहे हो ना। अगर किसी पार्टिकल का वेलोसिटी v है तो अगर एक दूसरा वेक्टर भी मैं v ले लूं तो थीटा हो गया जीरो, तो v को v से अगर तुम डॉट करोगे तो v into V into cos of 0 degree and cos 0 is 1, so that is equal to V square। तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था, when a vector is dotted with itself then square of its magnitude is obtained। ठीक है, तो ये आप कर सकते हैं बच्चों, करेक्ट बात है। यस सर, यस भव्य बेटा, गणेश बेटा, है ना, बिल्कुल सही बात है सही ना सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब बात आती है कि आपको अब और क्या सीखना है बेटा। एक बात आपको और जो थोड़ी सी सीखनी है वो ये है कि Kinetic energy का मोमेंटम के साथ एक रिलेशन होता है। आइए उस मोमेंटम को देख लेते हैं, उस रिलेशन को देख लेते हैं। बहुत सीधी सी बात है vinay sir, Kinetic energy होती है हाफ mv square, correct बात है vinay sir, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बच्चों तुम इस इक्वेशन को मास से मल्टीप्लाई कर दो, मास से डिवाइड कर दो। जरा मेरी बात को ध्यान से देखना। आपके सामने ये लिखा है m into m m square, यानी कि आपके सामने लिखा है mv square by 2m। आपके सामने लिखा है mv square by 2m। और बेटा mass into velocity is called as momentum, तो it is momentum square by 2m, it is p square by 2m। तो गाइस इस बात को याद रखना है ना, mass into velocity is called as momentum। और इससे ज्यादा और कुछ भी हमें Kinetic energy में नहीं सीखना। Kinetic energy का मोमेंटम से रिलेशन बच्चों बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार आ जाता है K is equal to p square by 2m, और इसमें से आप मोमेंटम की वैल्यू भी निकाल सकते हो under root of 2m के, under root of 2m के। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि Kinetic energy मोमेंटम के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, या मोमेंटम जो है इसका अंडर रूट ले लो वो रूट के के प्रोपोर्शनल है। और ये प्रोपोर्शनैलिटी के ऊपर लड्डू लड्डू क्वेश्चंस काफी ज्यादा पूछे जाते हैं बच्चों। यस सर, भव्य बेटा, यार यहां तक सिंपल है ना, कोई मुश्किल नहीं है, आता है अपने को। vinay sir आज तो बेटा मैंने पहले ही कहा था आज का लेक्चर लड्डू है, लेकिन लड्डू मीठा होगा, सुन के एंड तक लेक्चर में अगर चलोगे तो मजा आएगा, आप देखना हम किस लेवल पे जाएंगे, ठीक है। बाकी ये तो बेटा सब स्टैंडर्ड चीजें हैं, तो इस रिलेशन को याद रखें। Kinetic energy is p square by 2m, है ना, एक ये फॉर्मूला, और momentum is root 2m k, root 2m k is also that another formula. So these two formulas are very important from kinetic energy point of view. अब सेकंड बेटा एक और फॉर्मूला हमने, एक ग्राफ हमने याद रखना है कि Kinetic energy का मोमेंटम के साथ अगर ग्राफ बनाया जाए तो वो एक पैराबोला ग्राफ होगा। देखो यार Kinetic energy क्या है, p square by Vinay sir 2m। तो अगर मैं y axis पे Kinetic energy रख दूं, x axis पे अगर मैं मोमेंटम रख दूं, तो बेटा मेरे ख्याल से इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। y is something into x square, तो something into x square is what, it is a parabola. तो आप देखेंगे कि जो हमारा ग्राफ होगा वो एक हमारा पैराबोलिक ग्राफ होगा। तो y axis पे Kinetic energy रख दें बच्चों, x axis पे अगर आप मोमेंटम रख दें तो हमें जो ग्राफ मिलेगा that graph is a parabolic graph, that graph is a parabolic graph. तो ये भी एक अपने आप में सवाल है, एक कंसेप्ट है जो हमें हमारे दिमाग में डालना है। चैट बॉक्स में बल्ले बल्ले कर दीजिए, जय माता दी कर दीजिए। Yes sir, mister AVM ji, Kaushika ji, Tripathi साहब, आ रहा है समझ में अपने को? गुरुसेवक सिंह जी, करेक्ट है, बल्ले बल्ले है, है ना, बिल्कुल सही है, सिंपल है सर, कोई मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल मस्त चीज है, लड्डू जैसे, है ना। हाँ प्यारे प्यारे, जय माता दी। तो आ जाओ यार, फिर एक काम करते हैं, कुछ सवाल कर लेते हैं, है ना। तो हाँ, अब इस सवालों पे जाने से पहले, हाँ ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग चीज है, अब आप लोग मुझे जवाब देना कि a system of particles can not have momentum without having kinetic energy. अब देखो मैं आपको ना ये सारी स्टेटमेंट्स जो देता हूं ना नोट्स के अंदर, ये खुद लिख के देता हूं ताकि इंपॉर्टेंट चीज आपके पास दिमाग में आ जाए और आपके पास नोट्स में भी आ जाए। तो ध्यान से सुनना, आपको vinay sir ने यहाँ क्या बोला है। आपको मैंने ये बात बोली है कि system of particles can not have momentum without having kinetic energy. वो ये कहना चाहता है कि आपके पास एक सिस्टम है, आपके पास vinay sir एक सिस्टम है, इस सिस्टम के अंदर let's say बच्चों तीन पार्टिकल्स हैं। इस सिस्टम के अंदर क्या है vinay sir? तीन पार्टिकल्स हैं। वो ये कहना चाह रहा है कि इस सिस्टम के पास मोमेंटम नहीं हो सकता विदाउट हैविंग Kinetic energy. बेटा बहुत सीधी सी बात है, अगर आपने हर पार्टिकल को जीरो वेलोसिटी दे दी, अगर हर पार्टिकल को जीरो वेलोसिटी दे दी तो what is the momentum of system? मुझे जल्दी बताओ, हर पार्टिकल को अगर जीरो वेलोसिटी कर देंगे तो सिस्टम का मोमेंटम कितना होगा vinay sir? vinay sir वो जीरो होगा। मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि बिना Kinetic energy दिए आप सिस्टम को मोमेंटम नहीं दे सकते। तुम्हें काइनेटिक किसी एक को तो चलाना पड़ेगा, तभी वो मोमेंटम निकल के आएगा। बच्चों यस सर लिख दो, बात सही है ना, है ना। A system cannot have kinetic energy without momentum. अच्छा उल्टा बताओ, अब रिवर्स बताना इस बात को, क्या ये लागू है? क्या ये लागू है? What about vice versa? क्या एक सिस्टम के पास Kinetic energy हो सकती है बिना मोमेंटम के? मैं आपको ये कह रहा हूं कि अगर मोमेंटम सिस्टम का, अगर सिस्टम की Kinetic energy जीरो है तो उस सिस्टम का जो मोमेंटम है जीरो ही होगा। ये 100% वैलिड है। अगर ये ट्रू है तो ये ट्रू है, है ना। सिस्टम की Kinetic energy जीरो है तो ये जीरो होगा। मैं उल्टा पूछ रहा हूं कि अगर सिस्टम का मोमेंटम जीरो हो जाए और Kinetic energy हमें मिल जाए तो ऐसा उल्टा ट्रू है? Yes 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 yes. तो गाइस ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल है, है ना। ये बेटा हमारा अगला चैप्टर है, इसके अंदर हम यही बातें करने वाले हैं कि मान लीजिए बेटा हमारे सिस्टम में दो बॉडीज हैं, 2 kg and 2 kg, एक की वेलोसिटी आगे ले लो 10 मीटर पर सेकेंड, एक की वेलोसिटी पीछे ले लो 10 मीटर पर सेकेंड, और मेरे टमाटरों इस सिस्टम का अगर मैं मोमेंटम पूछूं, इस सिस्टम का अगर मैं मोमेंटम पूछूं तो इसका मोमेंटम होता है mass into velocity that is 20, और इसका जो मोमेंटम होगा वो होगा mass into velocity that is -20। बच्चों इस बात को याद रखना कि momentum is a Vector quantity. तो मोमेंटम के अंदर साइन लेने हैं। लेकिन अगर सिस्टम की Kinetic energy निकाली जाए, वो हमारी half m into v square, half 2 into 10 square, और इतनी ही इतनी Kinetic energy तो स्केलर है, वो तो ऐड ही होगी, इतनी ही उसकी होगी, तो डबल कर देता हूं, तो that is 200 joules. तो आप देख सकते हो कि सिस्टम का मोमेंटम जीरो है लेकिन सिस्टम की Kinetic energy जीरो नहीं है। लेकिन अगर सिस्टम की Kinetic energy जीरो हो जाए, सिस्टम की Kinetic energy जीरो हो जाए और मोमेंटम जीरो ही मिलेगा, वो नॉन जीरो हमें नहीं मिल सकता। बच्चों समझ में आ गया अपने को? Got it? बल्ले बल्ले कर दो यार, बल्ले बल्ले कर दो, प्यारे प्यारे दिल बना दो अगर ये बात चमक रही है तो फटाफट बना दो। क्यों भाई, सही कह रहा हूं ना, गलत तो नहीं कह रहा? Yes sir, yes sir, yes sir, ठीक है। रजनी बेटा, खुशी बेटा, बल्ले बल्ले जी, चलो क्या बात है, got it got it got it. तो अब बेटा आते हैं हमारे कुछ प्यारे से लड्डू लड्डू क्वेश्चंस पे, आराम से करेंगे, हंसते खेलते, एकदम गुच्चू मुच्चू से सवाल है, फट्टे चक देंगे, है ना, टेंशन मत लेना। तो आ जाओ मेरे टमाटरों फटाफट सवालों पे। सबसे पहला सवाल आपके सामने, a particle has mass 2 kg and velocity as i cap 2 j cap 3 k cap. आपसे पूछा गया है इसकी Kinetic energy. बेटा मुझे बताने की जरूरत है, चैट बॉक्स में लिख के बताओ क्या आंसर है, आप ही लोग सॉल्व करोगे, मैं नहीं करूंगा। हाँ कर दो फटाफट, आप ही लोग सॉल्व करोगे, करो फटाफट, कर दो कर दो कर दो। यस सर, हाँ जी क्या है? हाँ करेक्ट बात, करेक्ट बात। तो गाइस ये जो वेलोसिटी है ये है i cap plus 2 j cap plus 3 k cap, है ना। ये जो वेलोसिटी है ये है i cap plus 2 j cap plus 3 k cap आपके सामने, करेक्ट बात। और आप इसी का v ले लो, इसी का एक और, इसको दो बार लिख लो, ये आ जाएगा i cap plus 2 j cap plus 3 k cap. और बेटा अगर मैं इन दोनों वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट ले लूं, v dot v ले लूं, तो उसका फायदा ये होगा, तो coefficient of i1 i cap ये आ जाएगा 1 into 1 1 plus 2 into 2 4 plus 3 into 3 9। और मेरे टमाटरों ये किसके बराबर आ जाएगा, ये किसके बराबर आ जाएगा 5 प्लस 9, ये आ जाएगा 14, और 5 प्लस 9 is 14, और v dot v होता है v square, तो v square की वैल्यू आपको मिल गई 14। बाकी मेरे टमाटरों सिर्फ लड्डू चीज है, हाफ m into v square, और आप इसे लिख सकते हो Kinetic energy को half into mass is 2 into v square is 14, तो answer comes out to be 14 joules, answer comes out to be vinay sir 14 joules. बाकी ऐसे भी कर सकते हो, अगर किसी बच्चे को पता है कि vinay sir वेलोसिटी इसके बराबर है तो क्या हम इसका मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं, तो निकाल लो यार, किसने मना किया है। तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होगा, coefficient of i square plus coefficient of j square plus coefficient of k square. तो बच्चों ये आप सॉल्व करिए, ये आ जाएगा √14। तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है √14, kinetic energy is half m v square. Laddu question है, हाफ इंटू 2 इंटू √14 का स्क्वायर 14 ही बन जाएगा। ऐसे भी कर सकते हो, v dot v करके भी कर सकते हो, that is also absolutely fine.
आ रहा है समझ में? सही बात है बच्चों, करेक्ट बात, करेक्ट बात, ठीक है जी। चलिए इसी के साथ बच्चों एक सवाल और करते हैं, बड़ा प्यारा सा लड्डू सा क्वेश्चन है, आ जाओ फटाफट। कह रहा है find the percentage increase in kinetic energy of particle if momentum is increased by 100%। अब ये जो क्वेश्चन है ना बेटा, मैं ऑनेस्टली बताऊं फिजिक्स है ही नहीं है इन सब सवालों के अंदर, सिर्फ कॉमन सेंस है, ठीक है ना, फिजिक्स बिल्कुल नहीं है। आपके सामने ये है percentage increase in kinetic energy, बताओ अगर मोमेंटम मैंने 100% इंक्रीज किया या 50% किया या 25% किया, ये मेरे सवाल है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बच्चों आपको अगर पता हो यार इसके अंदर तो vinay sir आप क्या ही पूछ रहे हो कि Kinetic energy vinay sir होती है, मैं इसे यहां सॉल्व कर देता हूं। vinay sir Kinetic energy होती है p² by 2m, correct बात है vinay sir, ये अपने को पता है। अब हमने क्या किया है बेटा, हमने मोमेंटम को चेंज कर दिया, तो नया Kinetic energy होगा नया मोमेंटम का स्क्वायर पी डैश का स्क्वायर बाय 2m, correct बात है vinay sir, ये नई Kinetic energy आ जाएगी। अब जो नया मोमेंटम है वो हमें गिवन है कि वो 100% इंक्रीज किया है। अब समझिए इस बात को भी, जो नया मोमेंटम है पी डैश वो है पुराना मोमेंटम प्लस 100% ऑफ मोमेंटम, है ना, मोमेंटम में 100% इंक्रीज हुआ, यही है ना, if the momentum was increased by 100%, मतलब इसका क्या है बच्चों, P plus 100 upon 100 percentage आपको आती होगी। मैं फिर बेटा रिपीट कर रहा हूं कि ये अब एक्चुअली फिजिक्स नहीं है, ये कॉमन सेंस है जो आप 10th class में सीख के आए। और इसको आप ऐसे भी समझ सकते थे कि अगर आपने 100% इंक्रीज किया मतलब आपने डबल कर दिया, तो जो नया मोमेंटम होगा वो डबल होगा, that is equal to 2p। तो बेटा जो नई Kinetic energy होगी के डैश, अब मैं यहां पे सॉल्व कर देता हूं, जो नई Kinetic energy होगी मैं यहीं सॉल्व कर लेते हैं। तो गाइस जो न्यू Kinetic energy होगी वो होगी नया मोमेंटम का स्क्वायर 2p का स्क्वायर बाय 2m। और बच्चों अगर आप इसको ध्यान से देखें ये 4k के बराबर आ जाएगी, है ना, ये 2 का स्क्वायर, वैसे सोच लो ओरल क्वेश्चन है, अगर आपने डबल किया तो Kinetic energy जो होगी वो 4 गुना हो जाएगी, that is equal to 2 का स्क्वायर एक्स्ट्रा आ रहा है, p square by 2m इसके, so that is equal to 4k। और हमें क्या निकालना है, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है परसेंटेज इंक्रीज। तो परसेंटेज इंक्रीज क्या होता है, final kinetic energy minus initial kinetic energy into 100%। तो guys what is final kinetic energy, that is 4k minus k upon k into 100। तो टमाटर आप समझ सकते हैं it is 300%, it is 300% बच्चों आ रहा है समझ में? Yes sir, yes sir. मतलब मोमेंटम को अगर आप 100% इंक्रीज करोगे तो Kinetic energy में 300% इंक्रीज होगा, ठीक है बच्चों। इसको हम ओरली भी कर सकते थे कि मोमेंटम 100% बना मतलब वो हो गया डबल, Kinetic energy होगी 4 गुना, मतलब 3 टाइम्स बढ़ गई, तो 300% हमारा इंक्रीज आ गया। देखो सब ओरल है, हो सके तो बिना पेन के मुझे इसका आंसर दे दो। इसका कितने बच्चे मुझे चैट बॉक्स में बिना पेन उठाए आंसर दे सकते हैं? 50%। I want to listen from all of you, try to give me an answer without picking up a pen. अगर मोमेंटम को 50% इंक्रीज किया जाए तो percentage increase in kinetic energy कितनी होगी?
Percentage increase in kinetic energy बताइए कितनी होगी? बिना पेन को उठाए कितने बच्चे इसका आंसर दे सकते हैं? देखिए जरा क्या आंसर आ रहा है। अरे परसेंटेज इंक्रीज, अरे फिर वही गलत कर रहे हो, गलत कर रहे हो, सोच लो। अरे मेरे टमाटरों ये आएगी 125%। गलत है, सबका गलत है। अरे यार तुम समझे, अरे यार तुम समझ ही नहीं पा रहे, अभी भी पकड़ ही नहीं रहे बात को। देखो मैं तुम्हें यह कह रहा हूं कि जो नया मोमेंटम है वो है पुराने मोमेंटम का 50% ज्यादा है ना। तो पुराना मोमेंटम जो है P, उसमें 50% ऑफ P और ऐड कर दो, तो मतलब ये आ जाएगा P plus 50 by 100 into P, तो मतलब P plus 0.5 P। तो आप अगर इसको समझ सकते हो ये आ जाएगा 1.5 P। तो जो नया मोमेंटम होगा P dash, जो नया मोमेंटम होगा P dash that is equal to 1.5 times original momentum. अब आप 150 150 लिखते जा रहे हो बेटा, वो मोमेंटम है, नया मोमेंटम 1.5 गुना। वैसे ही सोच लो ना यार, 50% का मतलब क्या है, 0.5 बढ़ा, तो मतलब नया मोमेंटम होगा 1.5 P। अब नई एनर्जी निकालो, नई एनर्जी निकालो, वो हो गया नया मोमेंटम, नया मोमेंटम का स्क्वायर 1.5 P का स्क्वायर बाय 2m। और टमाटरों तुम्हें ये बात दिखनी चाहिए, ये 1.5 का स्क्वायर होता है 2.25, ये होता है 2.25 P square by 2m, वो मेरी बन जाएगी ओरिजिनल Kinetic energy. और अगर मैं आपसे पूछ लूं भैया परसेंटेज इनकी, बेटा ये कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस है, ये और कुछ नहीं है, ये फिजिक्स बिल्कुल भी नहीं है, ये मत सोचना vinay sir physics पढ़ा रहे हैं, तो कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस है ये। तो final kinetic energy minus initial upon initial into 100। तो आप बेटा इसको सॉल्व कर लीजिए, ये आपके सामने आ रहा है 2.25 K is final minus initial upon initial into 100। और मेरे टमाटरों इसको आप सॉल्व करके देखना, ये आ जाएगा आपके पास 125%, 125%। अब देखिए इस बात को, मैंने इसको कैसे सॉल्व किया, मैंने इसको कैसे सॉल्व किया, आप समझो इस चीज को, मैंने कैसे सॉल्व किया। मैंने किया कि अगर मोमेंटम 50% बढ़ा है, मैंने ओरली किया, मोमेंटम 50% बढ़ा है मतलब नया हो गया 1.5, तो 1.5 का स्क्वायर कर दो तो that is 2.25, और 2.25 का मतलब 1.25 बढ़ गया, 1.25 बढ़ गया मतलब 125% हमारा इंक्रीज हो गया। यस सर, यस सर, और सही है, इजी है। अच्छा बिल्कुल, मैं तो बता ही रहा हूँ आज फिजिक्स नहीं चल रही, आज तो बेटा खेला खेल रहे हैं, क्या कर रहे हैं, खेला, बिल्कुल। कौन बनेगा करोड़पति चल रहा है। इसका आंसर दो जरा, 20%। अगर मोमेंटम 20% इंक्रीज होता, अगर मोमेंटम 20% इंक्रीज होता तो आप लोग क्या आंसर देते? हाँ जी, अगर मोमेंटम में ओरली दे देना या ट्राई करो मुझे ओरल देने की, बिना पेन उठाए कोशिश करो। 20% का मतलब हाँ very good Kanishka, very good Tamanna. हाँ अब तुम बेटा बब्बर शेरों वाली बातें कर रहे हो, बहुत अच्छे, 44% एब्सोल्युटली करेक्ट। तो बिल्कुल percentage increase in kinetic energy जो आता वो आता 44%। अब ये बिल्कुल ओरल है, मैं इसको सॉल्व नहीं करूंगा। 20% का मतलब होता है 0.2, मतलब नया मोमेंटम हो गया 1.2, 1 में 0.2 बढ़ गया, मतलब नया मोमेंटम हो गया 1.2 टाइम्स, मतलब उसका अगर मैं स्केयर कर दूं तो वो बन जाएगा 1.44। 1.44 का मतलब 0.44 बढ़ गया और मतलब 44% आपका इंक्रीज हो गया। तो अगर आप इसको वैसे इसी प्रोसेस से सॉल्व करें आंसर will be 44%। अच्छा अब मुझे इस बात का जवाब देना बेटा, इस बात का जवाब देना, अगर ये 10% होता तो आंसर क्या होता? अगर ये 10% होता तो आंसर क्या होता, जल्दी बताओ। अगर मोमेंटम में हम 10% इंक्रीज करते तो आंसर क्या होता? ठीक है, अब सोचो मेरी बात को। अब ये बिल्कुल अब ओरल क्वेश्चन है। अब देखो जरा, वैसे तुम अगर समझ रहे हो तो नया मोमेंटम कितना होगा, ओरिजिनल का 10% है ना, उसमें 10% और जोड़ दो, और 10% का मतलब क्या होता है 10/100। देखो यार वैसे तो यार ये सब लिखने की भी जरूरत नहीं है, ये आप एलसीएम ले लो, ये आपके पास आ जाएगा 1.1 पी। नया मोमेंटम 10% का मतलब होता है 0.1, तो मतलब वो 1.1 पी है। तो मतलब जो नई Kinetic energy होगी, है ना, ओरल है यार, नई Kinetic energy होगी वो होगी 1.1 पी का स्क्वायर बाय 2m, है ना, नए मोमेंटम का स्क्वायर बाय 2m। इसको आप लिख सकते हो 1.21 times p square by 2m, जो है मेरी ओरिजिनल Kinetic energy, जो है मेरी original kinetic energy. Yes sir, हाँ बच्चों ने आंसर चैट बॉक्स में ठोक दिया है बिल्कुल। तो भैया इसका जो आंसर है वो है 21%। इसमें जो Kinetic energy में इंक्रीज आएगा वो आएगा 20, मतलब 0.21 का मतलब समझ रहे हो, मैं समझ सकते हो ना यहाँ पे, हाँ 0.21 मतलब परसेंटेज इंक्रीज आ जाएगा, final minus initial upon initial into 100, तो बेटा ये निकल के आएगा आपका 21%। तो बच्चों बस मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, जितना ये परसेंटेज कम होता जाएगा Kinetic energy एग्जैक्टली डबल आता जाएगा। तो देखो 10% का डबल होता है 20%, तो आंसर उसके पास है। और ऐसे ही बेटा तुम्हें सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं है, इसका आंसर तुम फटाफट लिख सकते हो 4%। अगर मोमेंटम में परसेंटेज इंक्रीज 2% है तो Kinetic energy में परसेंटेज इंक्रीज जो होगा वो 4% होगा। तो आंसर नियरली डबल को अप्रोच करेगा अगर परसेंटेज इंक्रीज छोटी हो, बड़ी पे नहीं होगा। बड़ी पे आप देख लीजिए, बड़ी 20% का डबल होता है 40, आंसर 44 है, समझ रहे हो। तो यहां पे नहीं मैच करेगा, लेकिन जितना तुम परसेंटेज कम करते जाओगे आंसर Kinetic energy का जो होगा परसेंटेज इंक्रीज वो डबल का अप्रोच करेगा। अब ये क्यों हो रहा है इसको भी समझ लीजिए बच्चों। ये ना आपको यहां से दिखता है, Kinetic energy जो होती है वो होती है p square by 2m, correct बात है vinay sir, है ना। अब सुनना मेरी बात को, अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर दूं तो 1/2m as it is बेटा, और p square का डेरिवेटिव आ जाएगा 2p। सोच के देखो, अगर मैं इसे डिफरेंशिएट कर दूं तो p square का डेरिवेटिव आ जाएगा 2p, इधर आ जाएगा dk by dp, इधर आ जाएगा dk by dp, और इस dp मेरे भाई को बेटा ले जाओ उधर। तो देखो जरा क्या आ गया ये, क्या आ गया ये, ये क्या आ गया, ये आ गया dk is equal to 2p into dp by 2m। And what is k? K is p square by 2m। What is k? K is p square by 2m। और मेरे टमाटरों इन दोनों को कर दो आपस में डिवाइड, 2m से 2m cut गया, p से p cut गया, और मेरे टमाटरों आपको यहां पे दिख रहा होगा dk upon k, dk upon k is equal to twice of dp upon p। dk upon k is equal to twice of dp upon p। और मेरे बब्बर शेरों यहीं पे ये बात बन गई। अब देखो जरा dp upon p क्या बन गया, ये change in momentum upon original momentum, dk upon k change in kinetic energy upon original kinetic energy। तो percentage change in kinetic energy is 2 times the percentage change in momentum। तो मतलब आप समझ सकते हो, लेकिन ये dp dk है, ये चेंज तभी वैलिड है अगर आप छोटी चेंजेस है। तो 2% का डायरेक्टली 4%, 10% का भी आप 20% लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बच्चों। यस सर, यस सर, बच्चों आ रहे हैं समझ में, बल्ले बल्ले कर दो, प्यारे प्यारे दिल बना दो। और ये सारा जो था ये काइनेटिक एनर्जी के कुछ लड्डू लड्डू क्वेश्चंस आते हैं, मैंने आपको करा दिए ताकि आप टेंशन मत लेना, कहीं कुछ दिख जाए तो घबराना मत, है ना। बाकी इनके अंदर सिर्फ बेटा कॉमन सेंस है, फिजिक्स दूर दूर तक नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, ठीक है। हाँ, आप उसको रिलेटिव एरर से भी कर सकते हो, अगर आपको रिलेटिव एरर याद हो, जितना पावर टाइम्स जितना एरर मोमेंटम में होगा, मतलब परसेंटेज को एरर समझ लो कि इतना चेंज हुआ, तो जितना एरर मोमेंटम में होगा उतना टाइम्स मतलब समझ लो काइनेटिक एनर्जी में होगा, पावर टाइम्स। तो आपको ये सारा मैंने उसमें भी बता रखा है, अगर इसमें परसेंटेज 2% है तो 2% इंटू 2 पावर टाइम्स आपका काइनेटिक एनर्जी में चेंज आ जाएगा। आप इसको ऐसे भी फील कर सकते हो, आपकी अपनी श्रद्धा है। अच्छा अब बच्चों आ जाओ, इसका आंसर दोगे मुझे ओरल, ये आपका होमवर्क लिखा है, चलो अभी कर दो यार, होमवर्क भी छोड़ो, क्यों होमवर्क करना है, अभी करते हैं। खत्म लाइव लेक्चर के अंदर चैट बॉक्स में आग लगा दो। फाइंड the, क्या पूछा गया है, if the linear momentum is increased by 5%, अगर लीनियर मोमेंटम को 5% इंक्रीज किया है, कितना परसेंटेज इंक्रीज काइनेटिक एनर्जी में होगा, बता दीजिए, है ना। हाँ, अरे मेरे टमाटर गुल्लू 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 sir, D option 10% direct double, ये कोई होमवर्क वाला सवाल था बेटा, कमाल करते हैं vinay sir भी, है ना। अच्छा इसका बताना जरा, ए पार्टिकल is, हाँ एक और कर लेते हैं, a particle mass is double but kinetic energy remain the same. ये बहुत मस्त चीज है, एक पार्टिकल का मास हमने कर दिया डबल, लेकिन काइनेटिक एनर्जी हमने सेम रखी, मोमेंटम के साथ क्या हुआ बता दीजिए। <laughs> मोमेंटम के साथ क्या हुआ बताओ चैट बॉक्स में, है ना। ये बिल्कुल बेटा ये कॉमेडी क्वेश्चन होते हैं, इनके अंदर vinay sir ने कुछ नहीं सिखाना आपको, हाँ ना। हाँ बता दीजिए, बता दीजिए, शाबाश।
करेक्ट बात vinay sir, बिल्कुल सही है। देखो यार बड़ी लॉजिकल बात है यार, Kinetic energy है p² by 2m। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना है ना। आपने ये किया है कि मोमेंट मास को कर दिया डबल, मास हो गया डबल, तो बेटा सीधी बात है यार, Kinetic energy सेम रहे इसके लिए मोमेंटम को भी क्या करना पड़ेगा, है ना, √2 टाइम्स करना पड़ेगा ना। √2 का स्क्वायर बाय 2 करो तभी 2 से 2 कटेगा और Kinetic energy सेम रहेगी, है ना, and kinetic energy remain same. तो नया मोमेंटम जो होगा वो √2 टाइम्स होगा। इसको ऐसे भी समझ सकते हो, मोमेंटम जो होता है वो होता है √2m के, √2m के। तो Kinetic energy तो कांस्टेंट हो गई, तो मोमेंटम जो है वो रूट मास के प्रोपोर्शनल है। मास को कर दिया डबल तो मोमेंटम हो गया √2 टाइम्स। मल्टीपल वेज है, जैसे अच्छा लगे, मन की शांति जैसे आपको लगे मिले उसे आप ले लेना। D option is the correct answer. अच्छा, इसका आंसर बच्चों क्या आप लोग मुझे ओरल दे सकते हैं चैट बॉक्स में डाल के? लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे। हाँ जी, इसका आंसर मुझे आप ओरल दे सकते हैं चैट बॉक्स में। Try to give me an oral answer in the chat box. पढ़ लो क्वेश्चन को, पढ़ लो फटाफट, बताओ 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 बताओ, शाबाश। अरे 50% कमाल करते हो यार तुम लोग यार, यार कॉमन सेंस लगाओ यार। कह रहे हैं अब देखो उल्टा, अब उल्टा खेल रहे हैं, खेल उल्टा चल रहे हैं। कह रहा है what is the percentage increase in momentum so that the percentage increase in kinetic energy is 100%। वो ये कह रहा है Kinetic energy में जो चेंज हुआ, जो नई Kinetic energy थी वो थी पुरानी का 100%, 100% ऑफ के। और यार ये तो तुम्हें पता ही है यार, ये 2K आ गया है ना। जो 100% का मतलब होता है 100 अपॉन 100, तो वो बेसिकली के ही हो गया, और मतलब कॉमन सेंस 100% का मतलब डबल हो गया, तो मतलब जो नई Kinetic energy होगी वो डबल हो गई। आपसे पूछा गया है, हाँ बच्चों ने आंसर दिया है, अरे कभी भी गलत दे रहे हो बेवकूफों, हाँ अभी भी गलत कर रहे हो। तो आपको बेटा ये पता होना चाहिए कि जो मोमेंटम होता है P, वो P जो होता है वो होता है रूट ऑफ 2m के, रूट ऑफ 2m into के, ये होता है हमारा मोमेंटम। तो जो नया मोमेंटम होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा रूट ऑफ 2m into के, और जो नई Kinetic energy है वो है डबल, जो नई Kinetic energy है वो है डबल। तो इसको आप सोचो बेटा, जो नया मोमेंटम है ये √2 एक्स्ट्रा आया है, बस √2 एक्स्ट्रा आया है, बाकी √2m के वो मेरा है ओरिजिनल मोमेंटम। ये सारी चीजें ना बेटा ओरली भी हो सकती हैं कि Kinetic energy अगर डबल हुई है तो मोमेंटम जो होगा वो √2 टाइम्स होगा। अभी हमने पिछले क्वेश्चन में भी किया। तो आप इस √2 को क्या लिख सकते हो, 1.414p, 1.414p। अब आपसे पूछा गया है परसेंटेज इंक्रीज इन मोमेंटम, तो बेटा परसेंटेज इंक्रीज इन मोमेंटम किसके बराबर होगी, वो होगी final momentum minus initial momentum upon initial momentum into 100%। तो बेटा फाइनल है 1.414p minus p, और मतलब ये आपका 41.4 है ना अपॉन p है, तो ये 41.4% आ जाएगा है ना, 41. ओरली भी कर सकते हो, 0.414 का मतलब इंक्रीज हुआ है और 0.414 मतलब 41% का इंक्रीज हुआ है बच्चों। आ रहा है समझ में?
Yes sir, yes sir. यार ये तो ऐसे ही था बेटा, मतलब ऑनेस्टली ये हमने आज सिर्फ thank you बोलो vinay sir को, vinay sir ने करा दिया। ये मैं कायदे से बेटा तुम्हें हाफ mv² बोल के आगे भी बढ़ जाता तब भी कोई तुम मुझ पे एलिगेशन नहीं लगा सकते vinay sir आपने ये बताया नहीं है ना। तो एक्चुअली मैंने हाफ mv² ही सिखाया है, उसी के ऊपर हमने कुछ आपको क्वेश्चन दिए हैं, ये आप 10th में भी कर सकते हो, इसके अंदर कोई भी हमने एडिशन नहीं की। यस सर, हाँ लेकिन हाँ लेकिन बस बात इतनी, thank अरे बेटा thank you क्यों बोल रहे हो बेटा, it's my duty यार, मेरा फर्ज बनता है यार, कमाल, thank you मत बोलो यार। किसने बोला तुम्हें thank you बोलने के लिए? बच्चे thank you नहीं बोलते। हाँ चलो आ जाओ। <laughs> हम भी बड़ा खेल जाते हैं, बता रहे हैं अब आपको, आ जाओ बेटा। अब आगे बेटा हम बात करते हैं ना, we are done with the kinetic energy. Kinetic energy होगी हमारी कंप्लीट, डन डन। हाँ चलो अब बेटा हम चलते हैं आगे। अब बेटा बात होने वाली है कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस की। बच्चों अगर आपने कल का सेशन सुना हो तो उसके अंदर मैंने आपको अनऑफिशियली कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में बता दिया था ड्यूरिंग न्यूमेरिकल्स। आज हम ऑफिशियली इनके बारे में बात करने वाले हैं, तो आ जाइए बेटा शुरू करते हैं। तो बच्चों आप मान लीजिए ये एक कार है, ये आपकी मस्त है ना डिचू डिचू ट्रैक के ऊपर घूमती हुई जा रही है, बेचारी उधर से आई है ना, ये तो मुझे लग रहा है मेरे बेटे का ही कोई टॉय लग रहा है। तो बेटा जब ये एक कार आपकी किसी एक रैंडम ट्रैक से होते हुए निकल रही है तो इस कार के ऊपर बहुत सारी फोर्सेस लग रही हैं। कुछ फोर्सेस अगर मैं किसी मोमेंट में बना दूं, let's say अगर ये गाड़ी आपकी let's say यहां से निकल के जा रही है, तो बेटा कुछ फोर्सेस जो मुझे लगता है मुझे दिखानी ही चाहिए। एक तो बेटा है हमारी कौन सी, एक हमारी कौन सी है, ये भी कलर नहीं दिख रहा, ये दिख रहा है, हाँ let's hope ये वाला कलर दिख रहा है। हाँ एक फोर्स बेटा हमारी कौन सी होगी vinay sir, एक होगी हमारी फोर्स ग्रेविटी। दूसरा बेटा कौन सी फोर्सेस होगी यहाँ पे, फ्रिक्शन। समझो इस बात को। तो जब ये गाड़ी आपकी एक ट्रैक से होते हुए जा रही है, इसके ऊपर बहुत सारी फोर्सेस लग रही हैं, नॉर्मल रिएक्शन भी लग जाएगा, है ना, नॉर्मल रिएक्शन भी लग जाएगा। तो कुछ फोर्सेस जो हैं वो कंजर्वेटिव कैटेगरी के अंदर आती हैं और कुछ फोर्सेस हैं जो नॉन कंजर्वेटिव की कैटेगरी में आती है। तो हम एक एक करके सुनते हैं और सबकी अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है। तो आइए बच्चों सबसे पहले हम बात करेंगे conservative forces की। डेफिनेशन आप लास्ट लेक्चर में भी देख चुके हो ऑफिशियली, अनऑफिशियली, अब हम ऑफिशियली लिख रहे हैं। तो guys what are the conservative forces? These are the forces whose work done depends only on the initial and the final location. अब सुनना मेरी बात को ध्यान से। मान लीजिए एक बुक को बेटा मैं यहां से यहां लेकर आया, एक ये रास्ता है, एक दूसरा रास्ता है और एक ये तीसरा रास्ता है। Let's say मैं थ्री डिफरेंट वे से एक बुक को दूसरी जगह पे शिफ्ट कर रहा हूं और इस दौरान मैंने कुछ फोर्सेस इसके ऊपर लगाई।
अगर इस रास्ते पे वर्क हमारा W1 है, दूसरे रास्ते पे वर्क हमारा W2 है और तीसरे रास्ते पे मान लीजिए हमारा वर्क W3 है और हमारा इनिशियल और फाइनल लोकेशन सेम है, तो हमारा वर्क हर केस में अगर इक्वल आ जाए, मतलब पाथ पे डिपेंड ही ना करे, तो उन फोर्सेस को हम बोलते हैं कंजर्वेटिव फोर्सेस। क्या बोलते हैं Vinay sir? They are independent of the path and it is called as a conservative forces. Yes sir, simple सा डेफिनेशन है, करेक्ट बात है टमाटरों? और सही है ना? जाग रहे हो? हाँ जाग रहे हैं vinay sir, ठीक है। अच्छा, अब ना इसकी एग्जांपल्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब सुनना मेरी बात को धीरे धीरे, अब धीरे धीरे कहानी की तरह हम आगे बढ़ेंगे अपने सेशन में। स्प्रिंग फोर्स हो गई, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस होगी, ग्रेविटेशनल फोर्सेस होगी, इनको दिमाग में बिठा लीजिए। ये जितनी भी एग्जांपल्स आपके सामने लिखी हैं ये सारी कंजर्वेटिव फोर्सेस के अंदर आती हैं। ग्रेविटी हमारी conservative force है, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में प्रूव करके भी दिखाया था, आज हम उसको दोबारा भी देखेंगे एक और अंदाज में। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस जो चार्जेस के बीच की होती हैं बेटा वो भी कंजर्वेटिव होती हैं, और इनफैक्ट जो स्प्रिंग की फोर्सेस होती हैं वो भी कंजर्वेटिव होती हैं। आपको याद होगा बेटा जब आपने I guess हमारे दोस्त सर से आपने जब ये पढ़ा होगा अपना एटॉमिक स्ट्रक्चर, तो चार्जेस जब एक दूसरे को रिपेल करते हैं या अट्रैक्ट करते हैं तो इनके बीच में लगता है कूलम्स लॉ, है ना। अगर ये मान लीजिए एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं, ये एक दूसरे को अगर रिपेल कर रहे हैं, तो ये जो फोर्स अगर आपने कूलम्स लॉ वाली सुनी हो तो ये होती है K Q1 Q2 upon R square. ये किसके बराबर होती है? K Q1 Q2 upon R square. ये वाली जो फोर्स होती है electrostatic forces between the charges, it is a conservative force. इसी के साथ बच्चों मैं आपको स्प्रिंग ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं कि जब हम किसी स्प्रिंग को उसकी नेचुरल लेंथ से कंप्रेस करें या उसे अगर एलोंगेट करेंगे तो वो वापस आना चाहेगा। अगर आप उसे कंप्रेस करोगे, समझ रहे हो, अगर आप उसे कंप्रेस करोगे, बड़ी मस्त चीज है यार, है ना, आप इसे कंप्रेस करो ये खुलना चाहेगा, आप इसे स्ट्रेच करो ये वापस आना चाहेगा। ये स्प्रिंग भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं, और ये जो स्प्रिंग की फोर्स होती है ये होती है kx के बराबर, it is kx, है ना, where x is the displacement from the, x is the displacement from the mean position, है ना, it is kx, it is the displacement from the mean position. तो ये वाली जो फोर्स होती है मेरे टमाटर, this is also a conservative force, इसको भी conservative force की कैटेगरी के अंदर हम डालते हैं। ठीक है जी, डन है बच्चों? यस सर, करेक्ट बात, करेक्ट बात। सारे नोट्स, हैंड रिटन नोट्स आपको रात को अपलोड होके मिल जाएंगे, अभी सिर्फ सुनते जाओ कहानी की तरह। अब एक और पॉइंट बेटा अपने दिमाग में रखना, वर्क डन बाय, गाइस एक सेकंड, या नॉन आ गया, हाँ, वर्क डन बाय अभी conservative force की बात हो रही है ना, हाँ ये नॉन काट दो, ये बेटा डिलीट कर दो यहां से, हाँ, work done by conservative forces in a closed path is always zero. अब ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किसी क्लोज्ड पाथ में conservative force का जो वर्क डन होगा वो हमेशा जीरो के बराबर होगा। अब इसका मीनिंग क्या है, मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा बच्चों, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनो। जैसे फॉर एग्जांपल बच्चों, मैं अगर चैट बॉक्स में आपसे पूछना चाहूं कि एक बेटा हमारा मास m है इस मास को बेटा मैंने ग्राउंड से ऊपर उठा के यहां रख दिया और मैंने जिस हाइट पे रखा है let's say वो हाइट जो है वो h है, ठीक है। तो मुझे जरा चैट बॉक्स में बेटा लिख के बताना, जब मैं इसे ऊपर लेके जा रहा हूं, ये लास्ट लेक्चर में मैंने क्वेश्चन किया था, what is the work done by gravity, what is the work done by gravity. Gravity is a conservative force, तो इसीलिए मैं आपको यहां पे ये करके दिखा रहा हूं। Gravity is what? Gravity is vinay sir mg। तो बताइए ग्रेविटी का वर्क कितना हुआ, कौन बताएगा चैट बॉक्स में, जल्दी बताओ फटाफट, आग लगा दो। हाँ very good very good very good, है ना। अब ये तुम लोगों का दिमाग चल रहा है, है ना। हाँ बिल्कुल vinay sir, ये क्या लड्डू क्वेश्चन दे दिया आपने, ग्रेविटी नीचे, डिस्प्लेसमेंट डी ऊपर और इनके बीच का एंगल है 180 डिग्री, तो जो वर्क होगा डेफिनेटली वो होगा माइनस mgh। लोगों ने आग लगा दी है चैट बॉक्स में, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब सुनना आराम से, इसी मास को बेटा अब मैं ऊपर से दोबारा नीचे लेके आया, मैं इसी मास को अब नीचे लेके आया हूं। What is the work done by gravity, जल्दी बताओ चैट बॉक्स में। ये मास m है, ये mg है, what is the work done by gravity. अब मैं उसको ऊपर से नीचे ले आया, बताइए। हाँ very good very good very good, ये हुई ना बात, अब तुम समझ रहे हो मेरे साथ साथ। तो vinay sir ये है मेरी डिस्प्लेसमेंट d, अब mg भी नीचे d भी नीचे, तो डेफिनेटली थीटा हो गया हमारा 0 डिग्री, तो भैया हमारा जो वर्क होगा वो होगा mgh plus mgh। तो बेटा मैं अगर आपसे पूछूं what is the total work, what is the total work, zero. <laughs> What is the total work, zero. तो मेरी इस बात को समझ लेना, अगर फोर्स कंजर्वेटिव होगी, अगर फोर्स कंजर्वेटिव होगी तो लूप का मतलब ये कि तुम घूम फिर के दोबारा वापस उसी पॉइंट पे अगर आ जाओ, अगर फोर्स हमारी कंजर्वेटिव होगी तो उस कंजर्वेटिव फोर्स का एक लूप में जो वर्क होगा वो हमेशा जीरो होगा। नॉन कंजर्वेटिव का जीरो नहीं होगा, कंजर्वेटिव का वर्क हमेशा जीरो होगा। यस सर, करेक्ट बात, करेक्ट बात, ठीक है, बल्ले बल्ले है, बल्ले बल्ले है। तो ये vinay sir होगी हमारी कंजर्वेटिव फोर्सेस। अब मैं आपके साथ कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेता हूं, लड्डू लड्डू से सवाल होते हैं। जैसे ये सवाल हमने कल के लेक्चर में किया, एक हमने m मास को नीचे लेके आना है, अच्छा ये तो हमने कर ही लिया। What is the work done by gravity, I guess A option is the correct answer. जब आप उसको अभी अभी सॉल्व किया है mg, जब आप उसको नीचे लेके आओगे तो mg भी नीचे, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे है ना, mg भी नीचे है और डिस्प्लेसमेंट h भी नीचे है, तो work done by gravity is plus mgh। ये हमने अभी कभी डिस्कस भी किया है, इसके अंदर कोई इशू वाली बात नहीं है। अच्छा अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, आपने h height पे एक ब्लॉक को ड्रॉप कर दिया, h height पे आपने एक ब्लॉक को मेरे टमाटरों ड्रॉप कर दिया। अब जैसे ही बेटा तुमने ड्रॉप किया, सोचो अब ये क्वेश्चन हमने कल किया था, जब ये नीचे पहुंच गया, जब ये नीचे पहुंच गया m मास का, है ना, ये यहां से स्लाइड होता हुआ जब ये यहां से यहां जब ये नीचे पहुंच गया, आपसे पूछा गया है what is the work done by gravity. तो बेटा मैं देखता हूं कितने बच्चों ने ध्यान से सेशन सुना था, आंसर लिखो फटाफट, what is the work done by gravity, बताओ।
हाँ मेरे टमाटर, आप सही कर रहे हो, आप सही कर रहे हो, याद है तुम लोग समझदार लोग हो, मैं देख रहा हूँ। तो vinay sir जब ये नीचे पहुंच गया तो let's say vinay sir ये हो गई मेरी डिस्प्लेसमेंट डी, तो ग्रेविटी vinay sir लग रही है हमारी नीचे को, that is the mg, और इनमें vinay sir एंगल अगर हम ले लें थीटा, तो what is work done by gravity, that is force into displacement into angle between them. Gravity is a constant force, so that is mg into d into cos theta. और बच्चों मैंने आपको बोला था cos theta की वैल्यू अगर आप ध्यान से भर दें इस राइट एंगल ट्रायंगल में, इस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर आप ध्यान से cos theta भर दें तो थीटा के ऑपोजिट है परपेंडिकुलर, तो ये हो गया बेस, तो cos theta जो है वो है मेरा, ये आपके सामने लिखा है mg into d into बेटा cos theta, cos theta के ऑपोजिट हो गया परपेंडिकुलर, तो ये हो गया बेस, तो बेस है मेरा h, base है मेरा h upon hypotenuse, base upon hypotenuse that is h upon d। तो बाकी मेरे टमाटरों आप देख सकते हैं d से d cut गया। What is work done by gravity, what is work done by gravity, that is equal to mgh। <laughs> What is work done by gravity, that is equal to vinay sir mgh बच्चों। Yes sir, yes sir, ठीक है आना, मस्त चीज है ना, मस्त चीज है ना। अच्छा, इसी का vinay sir ने एक आपको और मेथड भी दिया था, याद करो, इसी का vinay sir ने आपको एक और मेथड भी दिया था। मैंने आपको ये भी बोला था कि अगर फोर्स कांस्टेंट है तो आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हो F into D parallel, आप ये फॉर्मूला भी लगा सकते हो। मैं यहाँ पे याद आ रहा है नहीं आ रहा, जरा चैट बॉक्स में बेटा लिख के बताना जरा मुझे एक बार, मेरी यादाश्त कमजोर है, मुझे नहीं पता तुम लोगों की कैसी है। कुछ ऐसा तो नहीं लग रहा कि कुछ नई नई चीजें vinay sir ने शुरू कर दी, ऐसी फील तो नहीं आ रही किसी टमाटर को, है ना? ये मेरी डिस्प्लेसमेंट है, है ना? <laughs> है ना? नहीं आ रही ना, याद है ना? हाँ, तो भाई आप यहां से यहां जब स्लाइड करके पहुंचे, ये आपकी डिस्प्लेसमेंट है। तो मैंने आपको ये बोला था कि यार वर्क डन बाय ग्रेविटी आप ऐसे भी दे सकते हो F into D parallel, मतलब आपका ग्रेविटी नीचे है mg, और ग्रेविटी की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है, वैसे डिस्प्लेसमेंट ये है, लेकिन ग्रेविटी की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है उसे हम डी पैरेलल बोलते हैं, जो कि h के बराबर है। तो आप इसे लिख सकते हो, it is F is mg, F is mg into h, mg into h बच्चों। करेक्ट बात है, करेक्ट बात है बच्चों। अच्छा, इसी के साथ बच्चों याद रखना, ये भी मैंने आपको कल एक मेथड समझाया था कि मेरे भाई अगर मैं यहां से यहां, अब सोचो यहां से यहां, इस पाथ की बजाय, ये मेरा पहला पाथ था, ये मेरा पहला पाथ था, ये मेरा पाथ था P1, ये मेरा पाथ था vinay sir P1। अब सोचो मैं अगर बेटा यहां से यहां इस पाथ से इस ब्लॉक को उठा के रख दूं, सोच के देखना, ये मेरा पाथ P2 है, पाथ P2 है, अगर मैं इस पाथ से उठा के रख दूं क्या वर्क में फर्क पड़ेगा? चैट बॉक्स में मुझे लिख के बताइए। अगर मैं यहां से यहां चला जाऊं तो क्या मेरे वर्क डन में फर्क पड़ेगा? देखो conservative force की यही निशानी होती है। <laughs> नहीं पड़ेगा ना? हाँ नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा vinay sir? डिस्प्लेसमेंट वही है। अगर डिस्प्लेसमेंट वही है तो ग्रेविटी की डायरेक्शन में जो डिस्प्लेसमेंट है वो भी एच है, तो तुम दूसरा पाथ ले लो, डिस्प्लेसमेंट तुम वही लोगे और फिर फाइनली दोबारा आप इसी कंपोनेंट पे पहुंचोगे। और इनफैक्ट आप कोई और पाथ भी बेटा आपके दिमाग में अगर आ रहा है आप उसको भी ले लीजिए, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर मैं पाथ P3 भी ले लूं तो हर केस में आपका जो वर्क होगा पाथ P1 पे, पाथ P2 पे, पाथ P3 पे, हर बार जो वर्क है वो आपका सेम निकल के आएगा। And hence it is a निशानी एंड it is the पहचान of conservative force, and that is why the gravity is a conservative force. ऐसे ले आओ, सीधा नीचे ले आओ, हर केस में जो वर्क है वो आपका mgh के बराबर ही निकल कर आएगा बच्चों। Yes sir, yes sir, it is always path independent. और इसी के साथ बच्चों हमारा अगला कंसेप्ट अब आता है, that is a non conservative force. अब नॉन conservative force की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। तो what is the non conservative force? ऐसी बहुत सारी फोर्सेस हैं जिनका वर्क सिर्फ तभी निकाला जा सकता है when we know the path on which the particle is moved, because her path पे वर्क अलग अलग निकल के आता है और उन फोर्सेस का नाम रखा जाता है नॉन conservative फोर्सेस। और हमने ऑफिशियली अनऑफिशियली कल देखा था, ऑफिशियली इस चीज को आज दोबारा देख रहे हैं। तो forces whose work done depend on the path followed between the initial and the final positions are called as the non-conservative forces. तो ऐसी फोर्सेस जो सिर्फ इनिशियल और फाइनल के बीच में पाथ पे डिपेंड करता है, जिनका वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है। जैसे आपको याद होगा कल वाले क्वेश्चन में कि जब तक हमें पाथ नहीं पता था हम उसका वर्क नहीं निकाल सकते थे, क्योंकि हर पाथ के लिए वर्क अलग आता है, उनको हम बोलते हैं नॉन conservative फोर्सेस। अब आज के लेक्चर में मैं क्या आपको नई बात बता रहा हूं बेटा, वो है इसकी एग्जांपल्स। अब ध्यान से सुनना, टोटल 3 एग्जांपल्स हैं बेटा हमारे पूरे +1 +2 के सिलेबस में, टोटल 3। आप मुझसे पूछो vinay sir कितनी एग्जांपल्स हैं, देखो कंजर्वेटिव की तुम्हें और भी मिल जाएंगी, लेकिन नॉन कंजर्वेटिव की टोटल सिर्फ 3 एग्जांपल्स हैं और वही 3 मैं आपके सामने रख रहा हूं, जिसमें पहली 2 हम पढ़ेंगे बेटा +1 में और आखिरी वाली हम पढ़ेंगे किसमें, +2 में। एक है फ्रिक्शन जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो एक नॉन conservative force, फ्रिक्शन का वर्क डन पाथ पे डिपेंड करता है, तो फ्रिक्शन हमारी नॉन conservative force है, ये हमने पढ़ ली। बच्चों जो विस्कोसिटी होती है ना, ये होती है फ्लूइड्स की फ्रिक्शन, ये भी फ्रिक्शन ही है, लेकिन जो पानी फ्रिक्शन देता है, एयर फ्रिक्शन देती है, एयर is the fluid, तो जो लिक्विड्स या गैसेस की फ्रिक्शन होती है उसको हम विस्कोसिटी बोलते हैं। और बेटा ये बड़ी भयंकर चीज है, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। अब तुम सोचोगे यार ये कौन सी चीज है, इसकी टेंशन मत लो, ये तुम्हें +2 के बारे में पता चलेगी। ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारी जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी क्रिएट हो रही है ना हमारे आसपास, वो इसी वजह से क्रिएट हो रही है। तो this is मतलब लाइक जो डैम पे बिजली बन रही है, इतना कुछ जो हो रहा है ना, वो इसी इलेक्ट्रिक, इसी फोर्स की वजह से हो रहा है। और ये जो है ये मतलब इंड्यूस्ड, मतलब ये मैग्नेटिक फील्ड से क्रिएट होती है। थोड़ा सा हाईफाई कंसेप्ट है, जब बड़े हो जाओगे वहां पहुंचोगे 12th में तो आपको इसके बारे में आराम से बताएंगे। तो ये टोटल 3 हैं जो हमारी नॉन conservative force के अंदर आती हैं।
फ्रिक्शन बेटा आप देख चुके हो, फ्रिक्शन में तो मैं आपको क्या ही बताऊं, कोई गाड़ी चल रही है तो डेफिनेटली जो फ्रिक्शन लगेगी उसको जो रोकने के लिए, तो वो जो फ्रिक्शन है that is a non conservative force, वो नॉन conservative force आती है। ऐसी कोई चीज अगर बेटा हमारी पानी में गिर रही है, है ना, this is a fluid, ये चीजें जो है मैं यहाँ पे फ्लूइड बना देता हूं, ठीक है। अगर कोई चीज हमारी किसी लिक्विड में गिर रही है तो उस वक्त जो लिक्विड की फ्रिक्शन लगती है, जो लिक्विड की फ्रिक्शन लगती है उसको हम बोलते हैं विस्कस फ्रिक्शन। वो वाली जो फ्रिक्शन भी होती है हमारी, that is also a non conservative force. अपने आप में एक चैप्टर आएगा फ्लूइड, उसके अंदर आपको इसके बारे में पता लग जाएगा। और अब आती है इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। आपने ये शायद सुना होगा कि अगर हम किसी कॉइल में किसी मैग्नेट को, छोटी क्लासेस में फैराडे लॉ शायद आपने सुना हो, 10th में जहां तक मुझे याद है आपको अभिषेक सर ने पढ़ाया होगा कि अगर हम किसी कॉइल के अंदर किसी मैग्नेट को पास करें तो उस मैग्नेट की जो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से आपकी जो बल्ब है उसके अंदर रोशनी आ जाती है, वो बल्ब हमारा, वो बल्ब के अंदर एक इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाती है। और डैम्स में यही होता है बच्चों, डैम्स के अंदर भी यही कंसेप्ट होते हैं। तो एक्चुअली मैं आपको बता देता हूं, जब आप एक मैग्नेट की जो फ्लक्स है, सॉरी जो मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड है उसको किसी से पास कराते हो किसी कॉइल में से, तो स्पेस में एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाती है और वो इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड से क्रिएट हुई है, तो इसीलिए उसका नाम है इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। और वो जो होती है वो नॉन कंजर्वेटिव होती है। तुम इसकी टेंशन नहीं लेनी, बस मैं आपको अभी बता रहा हूं ये तीन है टोटल पूरे +1 +2 के सिलेबस में तीन तरह की नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस है बच्चों। यस सर, यस सर, हाँ EMI, yes yes, बच्चों ने लिख दिया EMI EMI EMI, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हमें टेंशन नहीं लेनी, मैं आपको जब समय समय आएगा हम पढ़ लेंगे। और बेटा एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, work done by non conservative forces in a closed path is always non zero. Conservative force का क्लोज्ड पाथ में वर्क जीरो होता है, नॉन conservative force का क्लोज्ड पाथ में वर्क नॉन जीरो होता है। तो मेरे ख्याल से बहुत लॉजिकल पॉइंट है। तो एक मैं अगर बेटा तुम लोगों के सामने एग्जांपल ले ही लूं, let's say बच्चों मेरे पास एक ब्लॉक है, चलो आ जाओ अब इसके साथ थोड़ा सा खेल लेते हैं। एक ब्लॉक है जिसका मास मेरे टमाटरों m है। बच्चों मैं अगर इस ब्लॉक को यहां से यहां आगे लेके गया, let's say displacement मैंने दी उसको d, मैंने उसको कितनी डिस्प्लेसमेंट दी d, और जब मैं उसको बेटा ऐसे स्लाइड करके आगे लेके गया, इसमें कोई दो राय नहीं है कि फ्रिक्शन जो होगी वो काइनेटिक होगी और वो पीछे को लग रही होगी, और उस काइनेटिक फ्रिक्शन की वैल्यू होगी mu into N and N is mg। बेटा मुझे चैट बॉक्स में लिख के बता देना, आग लग जानी चाहिए, what is work done by friction, friction का वर्क कितना हुआ, कौन बताएगा, जल्दी लिख दो। अगर एक ब्लॉक को हम एक सरफेस पे स्लाइड करके आगे लेके चले जाएं तो what is the work done by friction, मैं पूछना चाहता हूं तुम लोगों से, बता दीजिए जल्दी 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 फटाफट।
कितनी है? हाँ करेक्ट बात, that is friction की force mu mg into displacement d into cos of the angle between them. And आप समझ रहे हो मेरे टमाटरों, ये एंगल जो है ये है angle 180 degree and cos 180 degree and that is equal to minus mu mg into d, that is minus mu mg into d. Correct बात है। अच्छा बच्चों अब मेरी बात को सुनना, यहां पे आपका मास आ गया, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं अब इसी मास को दोबारा वापस लेके आ रहा हूं, है ना। ये हमारा वही फ्लोर था, मैं आगे लेके गया, अब मैं इसी मास को फिर वापस लेके आ रहा हूं, मतलब मैं इसको डी डिस्प्लेसमेंट उल्टा दे रहा हूं। और डेफिनेटली बेटा आप इस बात से सहमत होंगे, जब मैं इसको स्लाइड करके वापस लेके आऊंगा तो अब जो फ्रिक्शन लगेगी काइनेटिक वो आगे को लगेगी, अभी भी एंगल जो रहेगा वो 180 डिग्री रहेगा। तो अगर मैं आपसे टोटल वर्क पूछ लूं फ्रिक्शन का आने जाने का इंटू 2 कर दीजिए, तो मुद्दे की बात यह है कि ये कितना निकल के आया, -2 mu mg into d. तो आप बताओ क्या ये जीरो आया? हम एक पार्टिकल से एक पॉइंट से घूम के दोबारा उसी पॉइंट पे वापस आ गए, और अगर लूप में उस फोर्स का वर्क जीरो नहीं आता, उस लूप में उस फोर्स का वर्क जीरो नहीं आता, तो वो हमारा नॉन conservative force कहलाता है बच्चों। यस सर, यस सर, नजारे आ गए, नजारे आ गए ना। तो यार ये कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट थे बेटा जो हमें हमारे दिमाग में रखने हैं। नॉन conservative force का लूप के अंदर जो वर्क होता है वो नॉन जीरो होता है, कंजर्वेटिव का जीरो होता है, नॉन कंजर्वेटिव का जीरो, सॉरी नॉन कंजर्वेटिव का जीरो नहीं होता। अच्छा जी, हाँ टमाटर कह रहे हैं क्वेश्चन टाइम, तो आ जाओ बच्चों, एक सवाल आपके सामने है बड़ा प्यारा सा लड्डू सा। वैसे तो सवाल बेटा इसके अंदर सारा ये इंफॉर्मेटिव टॉपिक ही है, लेकिन सवाल अगर आपके सामने आ भी जाए तो कैसा सवाल आएगा आपके सामने बेटा आ चुका है। तो आप मुझे बताओ इस सवाल को देख के, आपको कह रहा था figure shows three path connecting points A and B, A B को कनेक्ट करने वाले तीन पाथ हैं, ठीक है। A single force F does indicated work on the particle moving along each path in the indicated direction. तो आप देख सकते हो A से B मैं अगर इस पाथ से जाऊं तो 60 जूल्स वर्क है। अच्छा फिर मैं क्या कर रहा हूं, एक दूसरे पाथ से जाऊं तो ये -60 जूल्स वर्क है, और इनफैक्ट जब वापस आ जाऊं तब 60 जूल्स वर्क है। तो मतलब कुछ ऐसा सा दिया हुआ है। तो मुझे बस इतना बता दो, क्या ये फोर्स, क्या पूछा गया आपसे, क्या ये फोर्स कंजर्वेटिव है? यस नो में लिख दो बेटा आंसर, बताओ क्या हम ये बता सकते हैं कि ये कंजर्वेटिव है कि कंजर्वेटिव नहीं है? हाँ, अरे सर क्या बोल दिया आपने सर, दिख रहा है साफ साफ सर, एब्सोल्युटली बेवकूफ बना रहा है बेटा। इस पाथ से 60 आ रहा है, दूसरे पाथ से -60 आ रहा है, उल्टा चल के भी 60 आ रहा है, ये तो बिल्कुल ही बेटा खिचड़ी पकी हुई है। तो definitely answer is absolutely no. ठीक है जी। तो अब बच्चों हमारा इसी के साथ कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव की जो बेसिक ऑफिशियल डेफिनेशंस थी वो समाप्त होती हैं। अब बेटा हम थोड़ा सा आपको मैथमेटिकल तरीके बताते हैं कोई फोर्स कंजर्वेटिव है या नहीं है। तो बेटा आप इस बात को समझो, ये आपको कल vinay sir ने बता भी दिया था अगर आपको याद आ रहा है, कि अगर कोई फोर्स हमारी 2D में है, मतलब उसके सिर्फ xy plane में कंपोनेंट्स हैं, यानी कि fx i cap plus fy j cap, तो बेटा हमने उस फोर्स के x component को y में डिफरेंशिएट करना है। ये हमने अनऑफिशियली कल बताया था, ऑफिशियली मैं आज आपको फिर बता रहा हूं। और उस फोर्स के y component को बच्चों हमने x में डिफरेंशिएट करना है, और अगर ये करने से हम इक्वल पैदा कर देते हैं चीजें, तो वो फोर्स हमारी conservative force है। मैं फिर रिपीट करता हूं, आपकी फोर्स है F x i cap F y j cap, force के x component को मेरे टमाटरों आपको डिफरेंशिएट करना है y में, डेल बाय डेल y, आप उसे y में डिफरेंशिएट करें। और मैं ना इस बार इसको करली दिखाता हूं, यहां पे डेल बाय डेल x मैं ऐसे दिखाता हूं, ये मैं इसको ऐसे नहीं दिखाता, d by D x नहीं दिखाता, इसे मैं करली दिखाता हूं। ये जो होता है इसको हम बोलते हैं बेटा पार्शियल डिफरेंशिएशन। क्या बोलते हैं? Partial differentiation. इसका नाम भी सोच के देखो कि पार्शियल मतलब अधूरी, अधूरी डिफरेंशिएशन का मतलब यहां पे ये है कि हमने जब x में डिफरेंशिएट करना है तो y और z को हमने वेरिएबल नहीं मानना, इसीलिए इसे हम पार्शियल वर्ड बोलते हैं। जबकि y और z variable है, लेकिन हमने उसे वेरिएबल नहीं मानना, तो इसीलिए हम इसको बोलते हैं पार्शियल डिफरेंशिएशन। x में डिफरेंशिएट करोगे तो y z हो गए कांस्टेंट। तो अगर x का y में डेरिवेटिव और y component को तुम x में डिफरेंशिएट कर दो पार्शियल, और अगर ये दो चीजें इक्वल आ जाती हैं, ये दो चीजें अगर इक्वल आ जाती हैं तो हमारी वो फोर्स conservative force कहलाएगी। बच्चों बल्ले बल्ले कर दो अगर ये बात चमक रही है तो। यस सर, है ना, ये याद है ना, ये कल किया था हमने, ये भूल गए है ना, याद है ना, ये हमने कल किया था, है ना। तो हमने इसके ऊपर सवाल भी आप लोगों को सिखाए थे, तो आइए हम एक बार सवाल भी देख लेते हैं। तो बच्चों मुझे चैट बॉक्स में यस नो करके लिख के बताते जाना, अगर आपके सामने ये फोर्स गिवन है F vector is equal to x i cap plus y j cap, अगर आपके सामने ये फोर्स गिवन है x i cap plus y j cap, तो मैं अगर आपसे पूछूं क्या ये कंजर्वेटिव है, तो आप कैसे करोगे, जल्दी बताओ। आप vinay sir मानोगे ये जो है ये है फोर्स का एक्स कंपोनेंट और ये जो है ये है फोर्स का वाई कंपोनेंट। तो भाई हमें फोर्स के एक्स कंपोनेंट को वाई में डिफरेंशिएट करना है, फोर्स के एक्स कंपोनेंट को वाई में डिफरेंशिएट करना है। तो आप सोचो जरा फोर्स का एक्स कंपोनेंट क्या है, एक्स, और तुम अगर उसे वाई में डिफरेंशिएट कर रहे हो तो vinay sir वो आ रही है जीरो, और उसी फोर्स के वाई कंपोनेंट को तुम्हें अगर एक्स में डिफरेंशिएट करना है, del by del x of force का y component, y component of forces, हाँ y component of force is y, है ना, और उसे अगर x में डिफरेंशिएट करोगे तो y को जब x में डिफरेंशिएट करोगे तो y को कांस्टेंट मानना है, तो फिर उसका डेरिवेटिव आ जाएगा जीरो, और ये दोनों इक्वल आ गए, तो मतलब ये वाली जो फोर्स है ये conservative force है, ये वाली जो फोर्स है ये conservative force है बच्चों। यस सर, यस सर, आ रहा है समझ में, चमक रहा है अपने को, चलो अच्छा, अब ऐसा है ना, मैं तुम्हें अब जो आगे बताने वाला हूं ना, जस्ट फॉर your knowledge है। अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना। अगर मैं इस फोर्स की डायरेक्शन को प्लॉट करूं, मतलब जस्ट फॉर your, क्या मैं फिर रिपीट कर देता हूं फॉर your knowledge, अगर आप इस फोर्स की डायरेक्शन को प्लॉट करो तो सोच के बताओ यार, मतलब अगर कोई मेरा पॉइंट है 1, 1, सोचो अगर मेरा कोई पॉइंट है 1, 1, है ना, तो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, i cap plus j cap. Force की डायरेक्शन क्या होगी, i cap plus j cap. अगर मेरा कोई पॉइंट है 1, -1, सोच के देखो, अगर मेरा कोई पॉइंट है -1, -1, -1, तो मतलब ये कौन सा वेक्टर बनेगा, minus i cap plus j cap, minus i cap plus j cap. समझ रहे हो, समझ रहे हो, कुछ ऐसा वेक्टर जाएगा। तो मतलब बच्चों आपकी जस्ट नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूं कि अगर आप इस फोर्स को प्लॉट करोगे ना, अगर आप इस फोर्स को प्लॉट करोगे तो मतलब ये कुछ ऐसा रेडियल सा फोर्स दिखेगा आपको हर डायरेक्शन, इसलिए इसको वेरिएबल कहा गया है। मैग्नीट्यूड भी चेंज हो रहा है और डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। और आप अगर यहाँ पे कोई भी दो पॉइंट्स ले लें, कोई भी दो पॉइंट्स ले लें, इसकी जरूरत नहीं, बस सुनने के लिए बस सुन लो। अगर आप इस फोर्स को देखें तो इस फोर्स का बिहेवियर ये है कि ये हर डायरेक्शन में जो फोर्स है, आप देख रहे हो रेडियल सी आपको दिखती हुई, मतलब ऐसे गुच्छे की तरह ये फोर्स निकलती जा रही है आपकी हर जगह। तो आप अगर किन्हीं भी दो पॉइंट्स को बेटा कंसिडर कर लें और आप इस पाथ से आ जाएं, ये ग्रीन वाले पाथ से आ जाएं और इस रेड वाले पाथ से आ जाएं, और अगर आपका इन सभी पाथ पे, ये मेरा पाथ P1 ले लीजिए, ये P2 ले लीजिए, ये P3 ले लीजिए, तो अगर आप इन सभी का वर्क इक्वल प्रूव कर देते हैं, है ना, मतलब करना कैसे, सॉरी, ये फोर्स कंजर्वेटिव है, तो इससे हमें ये प्रूव हो जाता है कि किसी भी पाथ को आप फॉलो कर लो तो आपका जो वर्क निकल के आएगा वो सेम निकल के आएगा। देखने में ये जो फोर्स लगेगी कुछ आपकी ऐसी लगेगी, जस्ट मतलब एक शो मार रहा हूं और कोई टेंशन मत लेना, है ना। हाँ <laughs> यस सर, कंटेंट ओपी, क्या बात है भाई, पेपर क्राफ्ट जी कह रहे हैं vinay sir content OP. बिल्कुल बेटा, आप लोग ओपी हो, आप लोग ओपी हो तभी कंटेंट ओपी है, है ना। ऐसे बच्चों अब आप इस फोर्स को देखिए, इस फोर्स को देखिए, ये फोर्स है y i cap minus x j cap, है ना, ये फोर्स है y i cap minus x j cap. आ जाइए आ जाइए आ जाइए आ जाइए, ठीक है। तो मुझे अब एक बार जरा बताओ, क्या ये फोर्स कंजर्वेटिव है? ठीक है, क्या ये फोर्स कंजर्वेटिव है मेरे टमाटर, जल्दी बताओ, बस मुझे इतना चाहिए, मेरे को तो इतना ही चाहिए, इससे ज्यादा मुझे कुछ चाहिए नहीं। ये जो है ये है फोर्स का एक्स कंपोनेंट, और ये जो ये माइनस एक्स को आप लिख सकते हो plus of minus x, I hope आपको दिख रहा होगा, माइनस एक्स को लिख सकते हो प्लस ऑफ माइनस एक्स। तो ये जो है मेरा भाई, ये मेरा बन गया फोर्स का वाई कंपोनेंट। और बच्चों फोर्स के एक्स कंपोनेंट को मेरे टमाटरों हमें वाई में डिफरेंशिएट करना है, एक्स कंपोनेंट है हमारा वाई, तो इसको हमें बेटा वाई में डिफरेंशिएट करना है। Del y by y is 1, del y by y is, है ना, हाँ। अच्छा इसी तरह, अरे तुम गलती कर रहे हो, ध्यान से कर लो। ऐसे ही फोर्स के वाई कंपोनेंट को एक्स में डिफरेंशिएट करो, फोर्स के वाई कंपोनेंट को एक्स में डिफरेंशिएट करो, तो फोर्स का वाई कंपोनेंट कितना है मेरे टमाटरों, that is minus x, y component है मेरा माइनस एक्स अपॉन एक्स, तो ये आपके पास आ रहा है -1, ये आपके पास आ रहा है vinay sir -1। और समझ रहे हो, नहीं समझे, है ना?
हाँ नो, तो मैं आपको यही बता रहा हूं, करेक्ट बात। तो ये इक्वल नहीं आ रहे, इक्वल नहीं आ रहे। तो मेरे भाई ये जो फोर्स है ये नॉन conservative force है, ये नॉन conservative force है, ठीक है। और कुछ समझ आ रहा है तुम्हारे टमाटरों? ये नॉन conservative force है। आंखें बंद करके हाँ जी सर कंजर्वेटिव है, यस यस कर रहे थे। अच्छा अब देखिए नॉन कंजर्वेटिव है, मेरा क्वेश्चन यहाँ पे खत्म हो गया। अब मैं जस्ट आपको जो भी आगे बताने वाला हूं ये आपकी जस्ट मैं कहता हूं माहौल है, आमने सामने बैठे हैं तो बस थोड़ा सा मजे ले लो। तो आपको बस मैं इसीलिए आपको दिखा रहा हूं, अगर आप इस फोर्स को प्लॉट करो, सोच के देखो, अगर मैं कोई पॉइंट ले लूं किसी प्लेन में 1, 1, सोच के देखो एक पॉइंट ले लूं 1, 1, अगर मैं इस फोर्स को वहां पे डाल के देखूं ये फोर्स वहां पे कैसी लग रही होगी, उस स्पेस पे हर पॉइंट पे लग रही है। तो अगर 1, 1 डाल दूं तो ये क्या बन गया, i cap minus j cap. ये क्या बन गया फोर्स, है ना, ये बन गया i cap minus j cap. अब सोचो x positive है, y negative है, x positive है, है ना, x positive है, i cap और माइनस जे कैप। अगर आप ध्यान से बनाओगे तो ये फोर्स का डायरेक्शन जाएगा फोर्थ क्वाड्रेंट में। x positive, ये यहाँ पे कहीं मतलब इसको पैरेलली शिफ्ट करो, x positive है y negative है, तो i cap minus j cap. अगर आप उस पॉइंट पे फोर्स को प्लॉट करोगे तो वो एक एंगल पे जाएगी। तो मैं आपको बस ये दिखाना चाहता हूं, अगर आप इसको पूरी स्पेस में प्लॉट कर लो ना, पूरी स्पेस में प्लॉट कर लो तो आपको फोर्स का डायरेक्शन हर पॉइंट, जैसे इस पॉइंट पे आपको फोर्स ऐसे दिखेगा, इस पॉइंट पे आपको जो फोर्स है ये ऐसे दिखेगा, इस पॉइंट पे जो फोर्स है आपको ऐसे दिखेगा। ये जस्ट बस आपकी नॉलेज के लिए बेटा, कोई टेंशन नहीं है, लोड मत लेना, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है ना। हाँ thank you बस कह देना और कुछ मत करना, लोड मत लेना, है ना। तो कहने का मतलब बच्चों पॉइंट ये कि आपको ये फील्ड ना ऐसे सर्कल में, आपको ये जो फोर्स है ये ऐसे सर्कल में घूमती हुई दिखेगी, हर पॉइंट पे ऐसे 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 ना, ऐसे अगर आप देख रहे हो ऐसे घूमती हुई घूमती हुई घूमती वापस चढ़ गई। अब और कुछ ना ही करो, और कुछ ना ही करो, आप अगर यहां से एक चार्ज को पकड़ के बेटा लूप में घुमा लो, सोचो एक चार्ज को पकड़ के लूप में घुमा लो, तुम्हें साफ दिख रहा है कि लूप में जो वर्क निकल के आएगा वो जीरो आ ही नहीं सकता, वो आ ही नहीं सकता। सोच के देखो यार, किसी भी वक्त पे अगर आप देखोगे तो देखो फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है, है ना, फोर्स इस डायरेक्शन में लग रही है, और जो डिस्प्लेसमेंट भी है वो भी टेंजेंट के अलॉन्ग है, डिस्प्लेसमेंट भी टेंजेंट के अलॉन्ग है। तो हर वक्त जो एंगल समझो पॉजिटिव वर्क है, हर इंस्टेंट पे फोर्स भी इधर जा रही है, डिस्प्लेसमेंट भी इधर जा रही है, सरकमफ्रेंस के अलॉन्ग फोर्स है, सरकमफ्रेंस के अलॉन्ग डिस्प्लेसमेंट है, तो हर वक्त जो एंगल है वर्क हमेशा पॉजिटिव होगा। तो पूरी लूप में घूम के वापस आ जाओ, वर्क आपका नॉन जीरो आएगा। तो आप इसीलिए इस फोर्स को नॉन कंजर्वेटिव भी स्पेस में देख के बोल सकते हो, लेकिन ये बहुत मुश्किल है देखना, ये it's very difficult to do it. इसीलिए हमने बेटा अपना मेथड बताया, एक्स कंपोनेंट को वाई में पेल दो, वाई को एक्स में पेल दो और जीरो के बराबर कर दो। यस सर, बेटा नजारे आ रहे हैं। अगर तुम्हें मजा आ रहा है तो बेटा एक बार ना मतलब वो कर दो, मतलब मुझे चैट बॉक्स के अंदर वो पॉजिटिविटी दिखा दीजिए, मुझे वो एंजॉय दिखा दीजिए और बल्ले बल्ले कर दीजिए, <laughs> बल्ले बल्ले कर दीजिए, ठीक है।
नजारे आ गए, नजारे आ गए, है ना, है ना। हाँ, साइंस यही है यार, प्यार से सीखो यार, मोहब्बत से सीखो, मजा भी आता है इसके अंदर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके सामने बेटा ये एक फंक्शन है 3xy i cap x cube j cap, मेरे ख्याल से अब आप कर ही लोगे, ठीक है। तो अगर मैं इसे चलो लिख भी दूं, ये आपके सामने लिखा है 3xy i cap plus x cube into j cap. तो मेरे टमाटरों आपको ये यहां से दिख जाना चाहिए कि ये जो चीज है ये है फोर्स का एक्स कंपोनेंट और ये जो चीज है ये है फोर्स का वाई कंपोनेंट। तो मेरे टमाटरों तुम्हें फोर्स के एक्स कंपोनेंट को वाई में पेलना है, एक्स कंपोनेंट को वाई में पेलना है। एक्स कंपोनेंट है मेरा 3xy, अगर इसे y में पेल दोगे, y में देखो तब जब y में पेलोगे तो 3x हो गया कांस्टेंट, 3x हो गया कांस्टेंट और y का डेरिवेटिव आ जाएगा 1, तो ये आपके पास आ जाएगा 3x। और ऐसे ही बेटा y component को x में पेल दो, y component को del by del x of y, y component है मेरा x cube, है ना, तो उसको अगर आप x में पेल दो, x cube का डेरिवेटिव आ जाएगा 3x square. तो आप देख रहे हैं ये बेटा इक्वल नहीं है, they are not equal. तो ये वाली जो फोर्स होगी मेरे टमाटरों क्या होगी, non conservative force होगी, ठीक है ना। अब देखो यार, अब एक बार हमने जब पहली बार करते हैं तो हमें अच्छा लगता है करके, अब दूसरी बार बोरिंग हो जाता है, मतलब वही सेम है ना। हाँ, हमें जब रूल्स पता है, करेक्ट बात, हाँ, it's a non conservative force, absolutely correct. तो जब पहली बार करते हैं तो अच्छा लगता है, दूसरी बार करते हैं तो बेटा एकदम से नॉर्मल, बिल्कुल करेक्ट है ना, करेक्ट है। चलिए डन, तो हो गया यार, ये भी मुझे करके बता देना, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में लिख देना कि ये कंजर्वेटिव है या नॉन कंजर्वेटिव है, बिल्कुल लड्डू चीज है, अब और नहीं कुछ करेंगे। अच्छा, इसका आंसर दो जरा चैट बॉक्स में एक बार पढ़ लीजिए एक बार, है ना, study it and then tell me that. हाँ बताइए जरा इसका आंसर बताइए, क्या आंसर है, पढ़ लो क्वेश्चन, पढ़ लो एक बार। शाबाश शाबाश। आपके सामने एक फोर्स पूछी गई है जो कि है x i cap plus x y j cap. आपने इस फोर्स का वर्क निकालना है कहां से कहां तक, 0, 0 से 2, 2 तक। आपसे पूछा गया है, पहले बताओ क्या वर्क निकाल पाओगे इसका? <laughs> एब्सोल्युटली हम निकाल ही नहीं सकते, can not be found, because अगर आप इसके फोर्स के एक्स कंपोनेंट को वाई में डिफरेंशिएट करें तो 0 आ रहा है, एक्स को वाई में डिफरेंशिएट करो तो 0 आ रहा है। वाई कंपोनेंट है एक्स वाई, उसे एक्स में डिफरेंशिएट करो, वाई कंपोनेंट को एक्स में डिफरेंशिएट करोगे तो वाई कांस्टेंट है, एक्स का आ जाएगा 1, तो वो आ रहा है वाई, ये आ रहा है 0, वो आ रहा है वाई, ये not equal है, तो ये नॉन conservative force है। आप चाहकर भी बेटा इसका कभी भी वर्क नहीं निकाल सकते जब तक आपको पाथ ना गिवन हो, तो इसलिए this is a non conservative force. और इसी के साथ बच्चों आपको याद होगा मैंने आपको लास्ट लेक्चर में यह भी बताया था कि अगर हमारी फोर्सेस 3D में है F x I cap, F y j cap, F z k cap, उस केस में बच्चों आपको तीन चीजें चेक करनी है। प्लेनर के तो बेटा बहुत सिंपल है, अगर तो प्लेनर फोर्स है F x i cap F y j cap, अगर इतना है तो बस ये पहला स्टेप ही काफी है। फोर्स के एक्स कंपोनेंट को वाई में डिफरेंशिएट करो, वाई कंपोनेंट को एक्स में डिफरेंशिएट करो, और अगर वो इक्वल आ जाए तो कंजर्वेटिव है। अब आपका बस थोड़ा सा काम और बढ़ गया। अब आपने एक पेयर बनाना है एक्स वाई का, जो हमने ये वाला ले लिया। एक पेयर बेटा आपने बनाना है वाई और जेड का, मतलब वाई कंपोनेंट को जेड में डिफरेंशिएट करो, देखो del F y by del z, और जेड कंपोनेंट को वाई में डिफरेंशिएट करो, del F z by del y। अगर ये दोनों इक्वल आ जाते हैं तब भी आपकी वो conservative force होगी। और ऐसे ही बच्चों एक पेयर आपका बनेगा एक्स और जेड का, मतलब एक्स कंपोनेंट को जेड में डिफरेंशिएट कर लो और जेड कंपोनेंट को एक्स में डिफरेंशिएट कर लो, अगर ये भी इक्वल आ जाते हैं, बेसिकली उस केस में आपको ये तीन स्टेप्स चेक करने पड़ेंगे, अगर ये तीनों इक्वल आ जाते हैं तो आपकी जो फोर्स होती है वो कंजर्वेटिव होती है। बच्चों करेक्ट बात, एक मुझे बड़ी सी स्माइल दिखाओ यार चैट बॉक्स के अंदर, ऐसे नहीं देखो यार, मतलब शुरू करने से पहले आज का सेशन तो आप ये मान के चलो, मैंने आपको पहले ही कहा था ये लड्डू है, हंसते खेलते निकलेगा, एंजॉय करते हुए निकलेगा। हाँ, लेकिन जब पोटेंशियल एनर्जी शुरू करूंगा तो कुछ नए फंडे बताता जाऊंगा, अभी हम वही शुरू करने वाले हैं। करेक्ट बात आ रहा है, स्माइलें दिखा दो यार, है ना, मजेदार चीजें है ना। ओके ओके, तो भाई ये सारी बातें हम कल ऑफिशियली अनऑफिशियली कर चुके थे, ऑफिशियली आज मैंने दोबारा आपको बता दी है। अब एक बात को ध्यान से सुनना, सिर्फ इधर से सुन के इधर से निकाल देना, मतलब ये चाहिए मुझे। अब जैसे आप पापा मम्मी कुछ बोलते हैं ना तो ऐसे ही करते हो ना तुम लोग, है ना, जब पापा मम्मी बोलते हैं, मैं भी ऐसे ही करता हूँ बेटा, गुजारा ही नहीं है इसके बिना, है ना। <laughs> हाँ तो हाँ, इनफैक्ट जब मेरे वाइफ भी बोलते हैं तब भी बेटा सेम मूड ऐसे ही करना पड़ता है, है ना। हाँ, बाकी अरविंद सर आपके सामने थोड़े हीरो बनेंगे कि मैं बेटा डरता नहीं हूँ, मैं तो सब कुछ बोलता हूँ, वो बोलते जरूर है, लेकिन बेटा सेम स्टेट उनकी होती है, इधर से सुन इधर बात बेटा, है ना। हाँ <laughs> तो चलिए चलिए, मोहित सर तो क्या ही करेंगे, वो तो दोस्त, बस दोस्त दोस्त ही करते रहेंगे, है ना, दूसरा एंगल है ही नहीं उनका, उनको पता ही नहीं वो प्रेशर होता क्या लाइफ का। अभी इंजॉय कर रहे हैं, छड़े हैं, लाइफ इंजॉय कर रहे हैं, उन्हें पता ही नहीं, महसूस ही नहीं किया कि वो भी कोई एक चीज होती है। <laughs> बेटा मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा, है ना, मेरे लिए दिक्कत हो जाएगी नहीं तो। <laughs> चलो आ जाइए आ जाइए। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। हाँ अब सुनिए मेरी बात को ध्यान से। <laughs> हाँ ये क्या कह रहे हैं, अरविंद सर का पोस्टर, अरे बच्चों को याद आ गया अरविंद सर का, अरे यार बस बेटा तो पूछ मत यार, मैं एक हफ्ता पिछला मेरा कहाँ गया मेरी लाइफ में मुझे भी नहीं पता चला, इतना कुछ हो गया, इधर उधर मैं भागता रहा, बस अब मैं वो लगता हूँ उस पोस्टर के ऊपर भी जल्दी। हाँ <laughs> चलिए तो चलिए टमाटरों आगे बढ़ते हैं, आगे बहुत मस्त चीज होने वाली है। अब ये बात को थोड़ा सा दिमाग में रखना जो आपको मैं बताने वाला हूं। कह रहा था above concepts in higher studies are handled by using del operator. अब ये बड़ी मस्त चीज है, ये सारे कॉन्सेप्ट्स बेटा जो मैंने आपको बताए हैं ये वाले कि x component को y में डिफरेंशिएट करो, y को x में, y को z में डिफरेंशिएट करो, z को y में, x वाले को z में डिफरेंशिएट करो, z वाले को x में, ये सारी चीजें ऑफिशियली हायर स्टडीज में एक डेल ऑपरेटर नाम की चीज है उससे हैंडल की जाती है। तो आपने बेटा लोड नहीं लेना, ये हमारे सिलेबस में नहीं है, बट स्टिल चलो मैं आपको ये सारी चीजें बता ही चुका हूं तो मैं आपको दो लाइनें इसके बारे में बता देता हूं। ये डेल ऑपरेटर, जैसे आपने एक चीज सुनी होगी प्लस माइनस मल्टीप्लीकेशन डिवीजन, ऐसे जैसे ये सारे ऑपरेशंस थे ऐसे ये एक डेल का वेक्टर पे ऑपरेशन होता है। तो डेल एक वेक्टर का ऑपरेशन है, प्लस माइनस नॉर्मल स्केलर के ऑपरेशंस है, डेल एक वेक्टर का ऑपरेशन है। तो इसको एक वेक्टर मानो, मतलब डेल is an operator, किसी वेक्टर पे ये लगेगा, किसी वेक्टर पे इसका ऑपरेशन होगा। और आप इसको ऐसे समझिए कि x में ये है del by del x i cap, y में ये है del by del y j cap, और z में ये है del by del z into k cap. मतलब ये एक वेक्टर है। डेल ऑपरेटर क्या है, ये एक वेक्टर की तरह आप ट्रीट करो, i cap j cap k cap, और x में आप इसे लिख दो डेल बाय डेल x, इसका y coefficient है डेल बाय डेल y, इसका z coefficient है डेल बाय डेल z। अब डेफिनेटली अगर कोई आप वेक्टर साथ टिका दोगे इसके तो उसके कोएफिशिएंट्स x y z के अंदर चले जाएंगे, तो आप फिर अपनी जो डिफरेंशिएशन है उसे कंप्लीट कर पाओगे। अब मैं आपको यहां पे एक चीज बता देता हूं कि डेल ऑपरेटर के अंदर अगर हम किसी फोर्स को क्रॉस करें, मतलब डेल एक वेक्टर है, उसे किसी फोर्स के साथ अगर हम क्रॉस कर दें तो एक नई टर्म बनती है और उस नई टर्म का नाम है कर्ल। क्या बोलते हैं अपन उसको? कर्ल। बेटा ये अपने को बिल्कुल नहीं चाहिए, लेकिन हाँ मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं, फिजिक्स ओलंपियाड में जो OCSC camp होता है ना, उस कैंप के अंदर आपकी मतलब इवन स्टेज 2 तक भी इसकी जरूरत नहीं पड़ती। हाँ लेकिन कैंप के अंदर थोड़ा बहुत इसके बारे में आपको तंग किया जा सकता है। लेकिन अब बात यह है कि मैं सिर्फ इसके ऊपर 5 मिनट लगा रहा हूं ताकि आपको ऑफिशियली भी कुछ थोड़ा बहुत इन बातों के बस 5 मिनट से ऊपर नहीं, आपको पता लग जाएगी ये चीजें हैं क्या। ठीक है, तो अगर हम किसी ऑपरेटर को फोर्स के साथ क्रॉस कर दें, क्रॉस प्रोडक्ट किया मैंने, याद करो क्रॉस प्रोडक्ट याद आ रहा है, तो अगर मैं किसी डेल ऑपरेटर को फोर्स के साथ क्रॉस कर दूं तो मुझे जो आउटपुट मिलती है उस आउटपुट का नाम है कर्ल ऑफ ए फोर्स। क्या बोलते हैं उसको अपन? Curl of a force. एक बार काम करते हैं, करके दिखाता हूं आपको, आपको देख के अच्छा लगेगा। तो देखो जरा बेटा, ये था मेरा डेल ऑपरेटर जो कि हो गया del by del x into i cap plus del by del y into vinay sir j cap plus del by del z into vinay sir k cap. ये हो गया हमारा del operator vinay sir, correct बात है।
बच्चों जो फोर्स होती है एफ वेक्टर, वो होती है something into I cap plus something into j cap plus something into k cap, F x I cap, F y j cap, F z k cap. इसी के साथ मेरे टमाटरों अगर हम आपके सामने यहां पे क्रॉस कर दें, डेल वेक्टर को क्रॉस कर दें एफ वेक्टर से, if I cross them, अगर इन दोनों वेक्टर्स को क्रॉस करना है तो आपको बेटा याद होगा मैंने कहा था डिटर्मिनेंट बना लो, I cap j cap k cap, ये बन गए आपके दो डंडे। अब आपने पहले वेक्टर के लिख देने हैं कॉफिशिएंट, तो पहला वेक्टर का कॉफिशिएंट है डेल बाय डेल एक्स, यहाँ पे है डेल बाय डेल वाई, यहाँ पे है डेल बाय डेल जेड। दूसरे वेक्टर के कॉफिशिएंट लिख दीजिए F x, F y, F z, और मेरे टमाटरों अब इनको कर दीजिए क्रॉस, अब इनको कर दीजिए vinay sir क्रॉस, ठीक है। अब क्रॉस प्रोडक्ट अगर तुम्हें याद हो, ये मेरे डंडों का टाइम आ गया है, एक मिनट बेटा जी, बड़े दिनों बाद आज बाहर निकले, हाँ जी हाँ, तो आज हाँ जी है ना, हाँ। तो अब आपको याद है जब हम आई कैप का कॉफिशिएंट लिखते थे, जब हम आई कैप का कॉफिशिएंट लिखते थे तो जल्दी बताओ कैसे लिखते थे? हम आई कैप वाली कॉलम को ब्लॉक करते थे, याद आ रहा है, है ना, आई कैप वाली कॉलम को ब्लॉक करते थे और फिर इसको this into this करते थे, माइनस this into this करते थे, और जहां से छोड़ा था वहां पे निशानी लगा लेते थे, है ना। तो this into this, तो देखो ये क्या बन गया, del by del y of F z, देखिए del by del y of F z minus बच्चों del by del z of F y minus del by del z of f y, समझ रहे हो? ये आ जाएगा आई कैप, ये आ जाएगा vinay sir आई कैप। इसी तरह मेरे टमाटरों, है ना, है ना, इसी तरह, हाँ इसी तरह अब देखो जरा, है ना, बम बम बोला हो गया ये एकदम से बम बम बोला। अगर मैं जे कैप को ऑब्जर्व करूं, अब देखो मैंने आपको कहा था, है ना, अब इसको इरेज कर दीजिए, ये क्रॉस प्रोडक्ट अगर आपको याद आ रहा है, है ना। इसी तरह अगर मैं जे कैप को बेटा यहाँ पे एलिमिनेट कर दूं, हाँ ये मैंने यहां से छोड़ा था, this into this minus this into this, उसको लगा के रखिए। अब बेटा सोचो जरा, del by del z of F x, उसको ब्लॉक कर लीजिए, del by del z of F x minus of del by del x of F z minus del by del x of F z, तो मतलब del by del z of F x, del by del z of F x minus del by del x of F z, del by del x of F z, ये मेरा आ गया बच्चों जे कैप, और प्लस मेरे टमाटरों इसी के साथ आप लिख दीजिए के कैप का कॉफिशिएंट, ठीक है। अब मैंने यहां से छोड़ा था, है ना, this into this minus this into this, तो जहां से छोड़ा है उसे आप निशानी लगा लीजिए। अब बेटा के कैप को ब्लॉक कर लो, अब के कैप का कॉफिशिएंट लिखना है तो del by del x of F y, del by del x of F y, समझ रहे हो, del by del x of F y minus del by del y of F x minus, है ना, del by del x of F y F y, del by del x of F y minus del by del y of F x, minus del by del y of F x, और मेरे टमाटरों ये आपका आ जाएगा के कैप, <laughs> ये आपका आ जाएगा के कैप। तो समझ रहे हो मेरे बच्चों, ये बन गया मेरा कर्ल, ये मेरा बन गया कर्ल। तो अब बच्चों ये क्या है, it is called as curl of a force. इसको क्या बोलते हैं अपन, कर्ल ऑफ अ फोर्स। और बेटा मुझे एक बात बस चैट बॉक्स में लिख के बता दो कॉमन सेंस के साथ, जब तुम हायर स्टडीज में जाओगे तो वहां पे अगर कोई फोर्स कंजर्वेटिव होगी तो उसका कर्ल कितना होगा, बस इतना बता दो मुझे चैट बॉक्स में। अगर कोई फोर्स कंजर्वेटिव होगी, अब सोच के देखो जरा, है ना, <laughs> तो उसका कर्ल कितना होगा, जल्दी बताओ, बस कॉमन सेंस बताओ। देखिए थोड़ी स्क्रीन बड़ी हुई है तो मैं साइड पे हो जाता हूं। हाँ, आग लगा दी है लड़कों ने, आग लगा दी है। अब बेटा देखो ये सारी बातें वही हैं, इसको भूल जाओ, डेल ऑपरेटर नाम की कोई चीज है दुनिया में। अगर कोई फोर्स कंजर्वेटिव होती है तो मैंने आपको, हाँ आग लगा दी, बिल्कुल सही है, well done well done well done. तो फोर्स का x component of a force को y में डिफरेंशिएट करो, y वाले को x में डिफरेंशिएट करो, इक्वल आने चाहिए। ऐसे ही y वाले को z में डिफरेंशिएट करो, z वाले को y में डिफरेंशिएट करो, इक्वल आने चाहिए। x वाले को z में करो, z वाले को x में करो, इक्वल आने चाहिए। इसी चीज का थोड़ा ग्लैमरस वर्जन हम डेल ऑपरेटर कर लेते हैं। ये एक कोई भूत सी चीज होती है, इस भूत को किसी फोर्स के साथ अगर हम क्रॉस कर दें तो एक नया भूत बनता है, उस नए भूत का नाम है कर्ल ऑफ अ फोर्स। और अगर वो भूत जीरो हो जाए, अगर वो curl of a force zero हो जाए, सोचो इस बात को, अगर मैं उस कर्ल ऑफ अ फोर्स को जीरो कर दूं, अगर हम उस curl of, if the curl of a force is zero, उस वक्त हम बोल देंगे जो फोर्स होगी वो हमारी कंजर्वेटिव होगी। अब आप सोच के देखो बेटा, अगर मैं उसे जीरो कर दूंगा तो ये मतलब आई कैप का कोफिशिएंट जीरो, जे कैप का कोफिशिएंट जीरो, के कैप का कोफिशिएंट जीरो, तो ये वही बन जाएगा, z का y में डेरिवेटिव, y का z में डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो करोगे तो ये इक्वल है। सोच रहे हो ना, del by del, del F z by del y, मतलब ये आपका ये बन जाएगा del F z by del y minus, मतलब ये वाला जो है del F y by del z, del F y by del z, i cap का कोफिशिएंट जीरो कर दो, अगर आप इसे जीरो कर दोगे, इसको उधर ले जाओ तो देखो z का y में डेरिवेटिव, y का z में डेरिवेटिव इक्वल हो जाएगा। और ऐसे ही बाकी दोनों को आप करके देखना, आपका आंसर निकल आएगा बच्चों। आगे समझ में, नजारे आगे नहीं आगे, है ना। तो इसी को हम बोलते हैं condition of conservative force. Del operator को क्रॉस करके जीरो करिए और इक्वल टू बराबर करके आपका आंसर आ जाएगा। और इसी के साथ बेटा चैट बॉक्स में एकदम से डीजे वाला म्यूजिक बज जाए, है ना, डीजे वाले बाबू मेरा गाना चला दे टाइप्स वाला, जैसे यहाँ पार्टी हो रही है ना, ऐसे डीजे वाला गाना बजा दीजिए, because हमारा कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस की पूरी theory with all the concepts and all the operations we have done it, we have done it. चमका अपने को, है ना? Done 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 done. हाँ, बच्चे कह रहे हैं सर आपके जैसा कोई पंगे लेता नहीं है क्वेश्चन से। बेटा तभी तो vinay sir, बेटा फिर vinay sir है, है ना? हाँ <laughs> इसलिए तो vinay sir है बेटा, और क्या, पंगे ले लेंगे तो फिर vinay sir कोई और थोड़ी बन जाएंगे। <laughs> तो चलिए बच्चों, that's it and we are done with it. And now guys let's start the potential energy. अब बेटा सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अब ध्यान से सुनना। मैं आपको पिछले 1 से 1.5 घंटे तक जो भी अभी बता रहा था उसका उद्देश्य यही था कि मैं तुम्हें पोटेंशियल एनर्जी तक लेकर जा सकूं। Potential energy guys is the main thing of this chapter, और इसके अंदर इतने कंसेप्ट्स हैं जो आपको रिफाइंड करने हैं, 15 मिनट के अंदर वो रिफाइंड हो जाएंगे। लेकिन आपने जो भी 10th में पढ़ा है उसे एक सेकंड के लिए जरा साइड पर रख देना और बिल्कुल स्क्रैच से इसको सुनना। तो मैं शुरू करने वाला हूं। एक बार मुझे फटाफट चैट बॉक्स में मुझे पॉजिटिविटी दिखा दो, बब्बर शेरों की तरह की सब रेडी हैं पोटेंशियल एनर्जी को ईमानदारी से सुनने के लिए? रेडी है? Yes sir. हाँ, ये MGH जो आ रहा है ना दिमाग में, इसको एक सेकंड के लिए उठा के बात है ना, बिल्कुल ऐसे सुनना जैसे तुम्हें कुछ नहीं पता। बस ये मेरी आपसे एक हाथ जोड़ के विनती है, और फिर हम देखना इसके अंदर हम क्या बल्ले बल्ले करने वाले हैं। ठीक है, ready ready full ready, okay done guys. तो गाइस अब पोटेंशियल एनर्जी देखो, बहुत सीधी सी बात है। जैसे आप यहाँ पे इस काके को देख रहे हैं, प्यारा सा काका टमाटर है हमारा। अब ये किसी हाइट पे चला गया और हम बोलते हैं उस हाइट पे उसकी पोटेंशियल एनर्जी है MGH। तो मतलब पहला पॉइंट तो यही है कि kinetic energy is associated with the motion of a particle, whereas the potential energy of a body is associated with the position of particle। तो ये जो आपने सुना है ये लाइन बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। कोई पार्टिकल किसी पोजीशन पे अगर होगा तो उसकी उस लोकेशन की वजह से जो एनर्जी होगी उसको हम पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे। बेटा घर मेरे पास भी है, घर आप लोगों के भी पास है, किसी के पास बॉम्बे में घर है, लेकिन हमारी लोकेशन से हमारे घर का प्राइस बढ़ता है। तो प्राइस को अगर आप एनर्जी बोल लें, अगर बॉम्बे वाला घर है तो डेफिनेटली उसकी एनर्जी ज्यादा है, अगर हम किसी और शहर में है तो कंपैरेटिवली एनर्जी है वो घर ही, लेकिन लोकेशन डिसाइड करती है कि उसके अंदर कितनी एनर्जी है। तो इसे घर से आप ट्रीट कर सकते हैं। पहला पॉइंट आपका बिल्कुल करेक्ट है, it is the energy possessed by virtue of position. सुनते जाना, एक स्लाइड पे एक ही पॉइंट आने वाला है, ठीक है। मैं स्पेसिफिकली एक स्लाइड पे एक ही पॉइंट लेकर आया हूं और ये सारे पॉइंट्स मैंने खुद लिखे हैं और इसके अलावा तुम्हें कुछ सुनने की जरूरत नहीं है पोटेंशियल एनर्जी के अंदर, ठीक है। अगला point, the concept of potential energy is applicable only for the conservative forces. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सब मेरे पीछे घर पे प्राणायाम करते हुए दोहराना इस बात को कि सर जी जब जब इस संसार में कंजर्वेटिव फोर्सेस आती रहेंगी तब तब पोटेंशियल एनर्जी का कंसेप्ट आता रहेगा।
क्योंकि ये फंडा पोटेंशियल एनर्जी का सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए वैलिड है। क्या vinay sir ये ग्रेविटी के लिए पोटेंशियल एनर्जी आएगी? बिल्कुल आएगी, ग्रेविटी conservative force है। क्या vinay sir स्प्रिंग के लिए पोटेंशियल एनर्जी आएगी? बिल्कुल आएगी बेटा, मैं आपको आज सिखाने वाला हूं। क्या ये इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जेस के लिए पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट आएगा? बिल्कुल आएगा। आपने बोहर मॉडल में सुना होगा दो चार्जेस की पोटेंशियल एनर्जी होती है K Q1 Q2 by R। क्या बच्चों हम फ्रिक्शन की पोटेंशियल एनर्जी निकाल सकते हैं? चैट बॉक्स में लिख के बताना। क्या हम फ्रिक्शन की पोटेंशियल एनर्जी निकाल सकते हैं? मुझे चैट बॉक्स में लिख के बताना। क्या हम विस्कोसिटी की पोटेंशियल एनर्जी निकाल सकते हैं? क्या हम इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड की पोटेंशियल एनर्जी निकाल सकते हैं? चैट बॉक्स में आग लग जानी चाहिए, आग लग जानी चाहिए। बिल्कुल बेटा, फट्टे चक दो, बिल्कुल नहीं निकाल सकते। No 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 no, बिल्कुल नहीं vinay sir. क्यों क्यों नहीं? क्योंकि वो नॉन कंजर्वेटिव है। पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए डिफाइंड है। जय माता दी। अगला point, its absolute value at a point can not be defined. अब अगर आप मुझसे ये लाइन का मीनिंग पूछो तो बहुत कॉमन सेंस वाली बात है। मान लीजिए बेटा ये आपकी ग्राउंड है, ये मेरा एक कोई पॉइंट है, और मैं अगर आपसे पूछूं कि यहां पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, मैं ये नहीं बता सकता। Absolute value of potential energy at a point can not be defined. कोई मुझे ये बोले यहां पे अगर मैं U1 ले लूं और इस पॉइंट पे अगर मैं पोटेंशियल एनर्जी U2 ले लूं, तो बच्चों मैं U1 U2 की वैल्यूज नहीं बता सकता। Absolute value can not be defined. तो फिर हम क्या डिफाइन कर सकते हैं vinay sir? हम बच्चों हमेशा और हमेशा इनका जो डिफरेंस होगा U2 minus U1 या U1 minus U2, हम उस डिफरेंस को डिफाइन कर सकते हैं। एब्सोल्यूट वैल्यू कभी डिफाइन नहीं होती, लेकिन डिफरेंस हमेशा डिफाइन किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट यही है, it is always the difference between the potential energy between the two points that can be defined. एक स्लाइड पे एक ही पॉइंट आ रहा है, ध्यान से सुनते जाइए। It is always the difference between the two points जहां पे आप पोटेंशियल एनर्जी को डिफाइन कर सकते हैं। और अब बात आती है vinay sir कर सकते हैं तो कैसे डिफाइन करते हैं? तो बेटा हम उसे ऐसे डिफाइन करते हैं, the change in potential energy between the two points is negative of work done by conservative force. ये है मेथड उसको डिफाइन करने का। ये बेटा सुन लेना मेरी बात को ध्यान से, this is the definition of change in potential energy. हम किन्हीं भी दो पॉइंट्स का पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन नहीं कर सकते, हम हमेशा डिफरेंस डिफाइन कर सकते हैं। अब वो डिफरेंस डिफाइन कैसे होता है, ये उसका मीनिंग है, it is the negative of the work done by the conservative forces. Delta U is minus work done by conservative forces. Chat box में लिख दो बल्ले बल्ले सर, जय माता दी।
शावा शावा चक दे फटे। बाकी अभी इसको मैं करके भी दिखाऊंगा जब मैं आपको थोड़ा सा आगे और लेके जाऊंगा। करेक्ट बात? This is the definition, ऐसे डिफाइन की जाती है, ठीक है। इसका कोई डेरिवेशन नहीं है। आप बोलो इस फॉर्मूले का डेरिवेशन, अरे ये डेफिनेशन है, ये मीनिंग है, इस तरह से डिफाइन किया जाता है change in potential energy. Correct बात, करेक्ट बात। और कंजर्वेटिव वर्ड आ रहा है तो मतलब ये डेफिनेशन वैलिड ही सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए है, नॉन कंजर्वेटिव के लिए वैलिड ही नहीं। चलिए अब अगला पॉइंट बेटा आपके सामने मैं अभी डाल दे रहा हूं, इसको मैं अभी 2 मिनट बाद पकड़ूंगा। The point of zero potential energy is called as reference and it can be chosen at any point. अब किसी भी पॉइंट पे हम बेटा पोटेंशियल एनर्जी जीरो एज्यूम कर सकते हैं और उसको हम रेफरेंस कहते हैं। और ये आजादी भगवान ने हमें दी है, ये हम कहीं भी मान सकते हैं। इसका मैं एक्सप्लेनेशन एक क्वेश्चन के थ्रू आपको देने वाला हूं, इसको भी नोट्स में मैंने पहले ही डाल दिया है। उसको बोलते हैं रेफरेंस और वो आपके हाथ में है। आप ग्राउंड को रेफरेंस मान लो, आप ऊपर वाली हाइट को मान लो, आप बीच वाले किसी पॉइंट पे मान लो, that is your choice. अगला पॉइंट, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, ये तुम्हें बेटा समय के साथ पता लगता जाएगा। ये मैंने डाल अभी यहीं पे दिया point. Every body in this universe tends to have the state of minimum potential energy because minimum potential energy is the state of maximum stability. बेटा एक एक पॉइंट ना vinay sir ने खुद डाला है तुम्हें नोट्स में देने के लिए, ताकि तुम्हें क्वालिटी से क्वालिटी पॉइंट्स मिले जो मैं आपको देना चाहता हूं। ये इस संसार का बच्चों नियम है कि दुनिया की हर चीज चाहती है कि उसकी पोटेंशियल एनर्जी कम से कम हो जाए, because minimum potential energy is the state of maximum stability. क्योंकि जब जब पोटेंशियल एनर्जी कम होगी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। आप इसको ऐसे सोच के देखिए, पानी ऊपर से नीचे गिरता है, ऊपर एनर्जी ज्यादा है, पोटेंशियल नीचे कम है। एमजीएच अगर थोड़ा बहुत आपने सुना है तो आप समझ के देखो, नीचे पोटेंशियल एनर्जी कम हो गई तो मतलब उसकी एनर्जी कम होने में उसको स्टेबिलिटी और आनंद प्राप्त होता है। मैं आपके सामने खड़ा हूं, मेरी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है, मैं अनस्टेबल आदमी हूं। आप लोग अपने घर पे बैठ के लेटे होंगे, पॉपकॉर्न खा रहे होंगे, आप स्टेबल हैं, आपकी पोटेंशियल एनर्जी कंपैरेटिवली कम। तो ये दुनिया का नियम है, every body in the universe tends to have the state of minimum potential energy because minimum potential energy is the state of maximum stability. बच्चों जय हिंद। आ रहा है मेरे टमाटरों में समझ में, है ना? ये यूनिवर्सल रूल। अच्छा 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 अच्छा, ये हमारे दोस्त सर ने बता दिया, क्या बात है जी, क्या बात है, है ना? हाँ हाँ बेटा, कोई बच्चा पूछ रहा है what is energy. बेटा कड़ी चौल जो होते हैं ना, कड़ी चौल के अंदर बेटा प्याज काट के डाल, है ना, और प्याज काट के डाल, उसके ऊपर नींबू निचोड़ दे बेटा, बढ़िया से उसको मिक्स कर बेटा, उसके बाद खा जा उसको बेटा, एंजॉय कर लाइफ को, छोड़ दे, बंद कर दे यूट्यूब का जो भी चल रहा है अभी तेरे टीवी पे, सब बंद कर बेटा, एंजॉय कर लाइफ को, एंजॉय कर बेटा। बस गुल्लू आजा, जहां मुझे मिले मुझे जफ्फी पा लियो बेटा। What is energy, बात मेरे पास आ, मैं तुझे बताता हूँ what is energy. Nonsense, chapter खत्म होने को आ गया, what is energy है। हाँ, कड़ी चौल, कड़ी चौल is energy, copy में लिख ले डेफिनेशन है, कड़ी चौल is called as energy. Nonsense guys, आ जाइए आगे। <laughs> यार क्या है यार तुम लोग यार, हद ही करते हो यार, हद ही करते हो यार तुम लोग। चलिए चलिए चलिए, है ना। हाँ आ जाओ भी, आ जाओ। अब बच्चों बात आती है <laughs> यार सच में यार, आ जाओ वापस आ जाओ भाई। अब बच्चों क्या बात आती है आपके सामने यार, आपके सामने एक ये छोटी सी बात आती है कि आपके सामने अब ये एक आदमी है, देखो अब ये इस ब्लॉक को लिफ्ट कर रहा है, तो जब ये लिफ्ट कर रहा है तो ये ग्रेविटी की अगेंस्ट वर्क कर रहा है, it is doing work against gravity. तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, जैसे ही उसने उसको लिफ्ट किया तो उस बॉडी के अंदर जो है, जैसे लिफ्ट किया उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो गई, और जब उसने उसको रिलीज किया वो दोबारा काइनेटिक में कन्वर्ट हो गई। ये सारे हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बातें करने वाले हैं, लेकिन अब मैं आपको पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर थोड़ा सा डिटेलिंग में बताने वाला हूं। मैं आपको यहाँ पे क्या कहना चाहता हूँ, अब सुनना मेरी बात को बच्चों, चैट बॉक्स में फटाफट बता दो। आपने एक मास m को नीचे से उठा के h height पे रख दिया, मास m को नीचे से उठा के मेरे टमाटरों आपने h height पे रख दिया। What is the work done by gravity, जल्दी बता दो। आप भी बोलोगे vinay sir bore कर दिया आपने सेम ही सवाल पूछ पूछ के, पर बच्चों मैं क्या करूं, मेरी मजबूरी है, आपको समझाना अच्छे से है। तो कितना ग्रेविटी ने वर्क किया नीचे से ऊपर? हाँ अब पता है ना सबको, vinay sir करेक्ट बात, that is minus mgh। सारे बच्चों ने आग लगा दी है कि vinay sir mg नीचे, डिस्प्लेसमेंट ऊपर, और आपका जो एंगल है इनके बीच में है वो 180 डिग्री है। तो what is work done by gravity, that is force into displacement is h into cos of 180 degree. तो vinay sir ग्रेविटी का जो वर्क है वो है vinay sir minus mgh। और बच्चों ग्रेविटी के वर्क को हम बोलते हैं कंजर्वेटिव वर्क। ग्रेविटी के वर्क को हम बोलते हैं vinay sir क्या, work done by conservative forces. Yes sir, yes sir, yes sir. अच्छा अब मेरी बात को ध्यान से, gravity is a conservative force. अब सुनना आराम से, अगर ये बॉडी हमारी ग्राउंड पर होती तो इस लोकेशन पे इस बॉडी की एक एनर्जी होती, उस एनर्जी को हम कह देते हैं U1। ऊपर जाके किसी h height के पॉइंट पे इस बॉडी के पास एक उस लोकेशन की एनर्जी होती जिसको हम पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं, उसको हम कह देते हैं U2। U1 U2 कितने हैं हमें नहीं पता। Absolute values of potential energy cannot be defined. It is always the delta U between the 2 points that can be defined, and it is defined as the negative of work done by conservative forces. So guys, this delta U is negative of work done by conservative forces, and work done by conservative forces is minus mgh. So minus of minus mgh, मेरे टमाटरों, delta U comes out to be mgh. <laughs> Delta U comes out to be mgh. बच्चों बात समझ आ रही है? बात समझ आ रही है नहीं आ रही? जल्दी बताओ।
आ रही है मेरे टमाटरों, है ना? तो हमेशा ये डिफरेंस है जो डिफाइन होता है। तो अब आप सोचिए, ये MGH जो होता है ना, सबसे पहली चीज ये U नहीं होता। आप सोचते हो कि H height पे जाके आपको वो मिल जाएगा, क्या कहते हैं, MGH मिल जाएगा, ये गलत बात है। आप डिफाइन ही नहीं कर सकते U को। ये जो MGH होता है ना, जो तुमने 10th में सीखा है, ये डेल्टा U होता है, ये U नहीं होता। करेक्ट बात, करेक्ट बात। अच्छा, अब आप सोचो सर फिर U कैसे निकलेगा? बेटा U तब निकलता है, U तब निकलता है, मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना। अब मैं इसको, do I have a slide? हाँ, I have a slide. तो मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना बेटा। जब ये ब्लॉक यहां पे था, मेरी बात को सुनो, ये मेरा m मास है, यहां पे पोटेंशियल एनर्जी है U1, और जब ये h height पे चला गया वहां पे पोटेंशियल एनर्जी है U2, और इनके बीच का जो गैप है वो है h। और मैं इसके अगर बेटा दो डायग्राम बना लूं, मैं अगर इसके दो डायग्राम बना लूं, देखो जरा, ये एक ये वाला और एक ये वाला, तो यहां पे थी U1, यहां पे थी U2, और मेरे टमाटरों अगर मैं इसको h height के ऊपर ले जाऊं तो ये U1 है, ये U2 है। और अगर मेरे टमाटरों आप इस बात को जानते हो तो डेल्टा U जो है वो है मेरा MGH, delta U जो है वो है मेरा MGH, and delta U is guys U2 minus U1 and that is equal to MGH। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना कि अगर हम किसी पॉइंट पे जीरो पोटेंशियल एनर्जी मान लें तो वो कहलाता है रेफरेंस। तो टमाटरों अगर मैं इस पॉइंट को ही रेफरेंस बोल दूं, आमतौर पे हम ग्राउंड को रेफरेंस लेते हैं, तो अगर आपने ग्राउंड को रेफरेंस बोल दिया तो इसका मतलब U1 हो गया जीरो, तो U1 हो गया जीरो, तो U2 जो है वो है मेरा MGH। तो भाई choice of reference is in your hand, reference तुम कहीं भी मान लो, ये आपकी आजादी है। मैंने ग्राउंड को माना तो h height पे जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो होगी MGH, तो यहां पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी मिल गई, GH मिल गई। अब तुम्हें समझ में आ रहा है, it is in your hand. और इसी तरह बच्चों अगर कोई मुझे बोले कि यार डेल्टा यू vinay sir यहां भी MGH है, क्या vinay sir मैं इसको रेफरेंस ले सकता हूं? बिल्कुल ले सकता है, बिल्कुल ले सकता है। अगर कोई आपसे पूछे कि यार मुझे यहां पे पोटेंशियल एनर्जी बताओ, आप सबसे पहले बच्चों से यह पूछना पहले रेफरेंस बता, क्योंकि यहां पे पोटेंशियल एनर्जी MGH भी हो सकती है और यहां पे अगर इसे ही रेफरेंस बोल दोगे तो यहां पे एनर्जी जीरो भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि एब्सोल्यूट वैल्यू पोटेंशियल एनर्जी की डिफाइन हो ही नहीं सकती। It is always the difference in potential energy which can be defined. ये हमेशा वैलिड है, इसमें कोई टेंशन नहीं है। And how we defined it? Negative of work done by conservative force, negative of work done by conservative force. I hope आपको बेटा सब समझ में आ रहा होगा। तो U2 minus U1 is U2 minus U1 is mgh। और मेरे टमाटरों आपको यहाँ पे दिख गया होगा कि जो u2 है वो है मेरा 0, तो u1 comes out to be minus mgh, u1 comes out to be minus mgh, तो u1 is minus mgh। तो आप लोग यहां से समझ सकते हैं, आप लोग यहां से समझ सकते हैं कि यहां पे पोटेंशियल एनर्जी अब होगी नेगेटिव। तो ऊपर अगर 0 है, रेफरेंस से तुम नीचे आ गए, अब सोचो रेफरेंस से तुम जब नीचे आ गए तो पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव हो गई, और अगर तुम रेफरेंस से ऊपर चले गए तो पोटेंशियल एनर्जी प्लस mgh हो गई। बच्चों बात समझ में आई तो चैट बॉक्स में प्यारे प्यारे दिल मुझे बना के दिखा दो अगर समझ में आई है तो। यस सर, नजारे आ रहे हैं, चमका अपने को, है ना, खूबसूरत से दिल बना के दिखाना, खूबसूरत से एकदम से, जिसको देख के मेरा भी दिल बाग बाग हो जाए। चमका है ना, चमका है ना, स्वाद आ गया, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, तो बस यार यही था हमारा पोटेंशियल एनर्जी। लेकिन ये सारे कंसेप्ट्स और जो सारे पॉइंट्स हैं बेटा ये बड़े इंपॉर्टेंट है। तो ग्रेविटी एक conservative force है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी हमने आपके सामने बना दी। अब आइए कुछ क्वेश्चंस करते हैं, लड्डू लड्डू से सवाल होते हैं जिसको खेल खेल के एकदम से मजा आ जाता है, लाइफ चिल हो जाती है। तो आइए सवाल करते हैं। कह रहा है find the potential energy of mass m if reference is at ground. अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। कह रहा है आपको मास m की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है अगर रेफरेंस मेरा ग्राउंड है। तो मेरे टमाटरों इस बात को आप जरा ध्यान से सुनना। ये है आपकी ग्राउंड। ग्राउंड अगर मैं ले लूं रेफरेंस, मेरी बात को ध्यान से सुनना, आपको इस मास m की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। तो बच्चों बताओ जरा चैट बॉक्स में लिख के कितनी होगी। पहला पार्ट ये है कि अगर रेफरेंस ग्राउंड है, ये मास m है और तीन पॉइंट्स हैं, ग्राउंड है, पॉइंट ए है, पॉइंट बी है। आपसे पूछा गया है इस मास की पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो अगर रेफरेंस ग्राउंड है, तो आंसर बता दीजिए। आग लग गई चैट बॉक्स में, Vinay sir that is mgh। आप vinay sir रेफरेंस से एच हाइट पे है तो आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी mgh। अच्छा अगला क्या है आपका पॉइंट ए। अगर पॉइंट ए रेफरेंस हो गया, मतलब मैं अगली स्लाइड पे आ जाता हूं। अगर मेरा पॉइंट ए, ये वाला जो पॉइंट है यही रेफरेंस है, ये जो पॉइंट है मेरा यही रेफरेंस है, तो इस मास की पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी बताओ जरा, इस मास की पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी बताओ जरा। हाँ अब तुम लोग सही कर रहे हो, that is equal to 0। अच्छा अब मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना। अगला जो सी पार्ट था वो था पॉइंट बी, पॉइंट बी था आपका यहाँ पे। तो अगर बेटा पॉइंट बी मेरा रेफरेंस है, if this is my reference point, अगर ये मेरा रेफरेंस है तो आप बताओ अब इस मास की पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी, अब कितनी होगी बताओगे कितनी होगी? हाँ अब तुम लोग सही जवाब दे रहे हो, that is minus mgh, that is Vinay sir minus mgh, क्योंकि हम उससे h जो है वो नीचे आ गए, हम रेफरेंस से जब नीचे आएंगे तो माइनस mgh होगा। तो इसमें से आप सोचो सेम मास है, एक बंदा mgh answer कह रहा है, एक बंदा जीरो आंसर कह रहा है और एक बंदा माइनस mgh answer दे रहा है। आपसे मैं पूछना चाहता हूं इनमें से सही कौन सा है, who is correct? एक ही क्वेश्चन के तीन आंसर आ रहे हैं, कौन सा आंसर सही है जल्दी बताओ चैट बॉक्स में।
करेक्ट बात। अब तुम लोग बेटा फिजिक्स को सीख रहे हो, हाँ सब सही है। अरे vinay sir ये तो रेफरेंस है ना, जो मर्जी ले लो जहां, वो तो आपके हाथ में है। हाँ लेकिन एक बात याद रखना बेटा, अगर मैं इसे रेफरेंस बोलता हूं तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी है जीरो, और अगर मैं इन दोनों पॉइंट्स का डिफरेंस लेता हूं तो डेल्टा यू तुम लेके देखना बेटा, ये पक्का बात है, ये एमजीएच ही आएगा। <laughs> ये पक्की बात है, ये एमजीएच ही आएगा। Delta U is always same, ठीक है। तो अगर मैं अगली स्लाइड पे आ जाऊं, अगर मैं इसे रेफरेंस ले लूं, अगर मैं इसे रेफरेंस लेता हूं तो देखो ग्राउंड की पोटेंशियल एनर्जी उस केस में आ जाएगी माइनस एमजीएच, और अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस निकालूं, अगर मैं डेल्टा यू की वैल्यू निकालूं तो डेल्टा यू आएगा zero, this minus of this, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी माइनस एमजीएच। तो आप समझ रहे हो वो एमजीएच आ जाएगा, क्योंकि इस बात को आप समझिए कि delta U is always defined, सभी सही है, रेफरेंस जहां मर्जी मानते जाओ। करेक्ट बात, करेक्ट बात, नजारे आ गए ना, सिंपल है, कोई इशू वाली बात नहीं। तो अब बच्चों एक काम करते हैं, थोड़ा सा हम कुछ और नजारे लेते हैं, थोड़े से हम और स्वाद लेंगे। आपके सामने एक क्वेश्चन है बेटा, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना और सुनना। Assuming ground to be reference, find the potential energy of the rod. बेटा एक रॉड है जो एक ग्राउंड के ऊपर ही पड़ी है, एक टेबल के ऊपर पड़ी है, और टेबल मेरा रेफरेंस है। तो आप मुझे बताओ इस रॉड की पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी? हमने उस रॉड को हॉरिजॉन्टली प्लेस किया हुआ है। What is the potential energy of the rod? बताइए जरा मुझे चैट बॉक्स में। एब्सोल्युटली करेक्ट vinay sir, कुछ है ही नहीं है, बिल्कुल जीरो आएगी। क्या टेंशन है इसके अंदर? अरे भाई ग्राउंड रेफरेंस है तो सारी रॉड रेफरेंस पे पड़ी है, ठीक है, और ये जो हाइट है इसकी हम ये इग्नोर कर देते हैं, ये तो थिकनेस तो कोई ज्यादा है नहीं, तो सारी रॉड रेफरेंस के ऊपर ही पड़ी है, तो potential energy of the rod is zero. लेकिन बच्चों अगर इसी रॉड को हमने वर्टिकली प्लेस कर दिया, इसी रॉड को अगर हमने वर्टिकली प्लेस कर दिया, और आपके वही सवाल मैं अब फिर पूछूं कि भैया रेफरेंस ग्राउंड है, और मैं आपसे पूछूं भैया इस रॉड की पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, तो मुझे कोई आंसर दे सकता है चैट बॉक्स में? कितनी आएगी? <laughs> कितनी आएगी बताइए, कितनी आएगी टमाटरों, जल्दी बताओ कितनी आएगी? एमजीएल नहीं, एमजीएल नहीं आएगी। आइए अब मैं आपको बताता हूं, चलो सुनो मेरी बात को, सुनो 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 मेरी बात को जरा ध्यान से सुनना बेटा। हमें जब एमजीएच लिखना है ना, मतलब इस बात को आप समझो, मतलब ये बड़ी इंपॉर्टेंट एक चीज है कि जब मैं आपके सामने हाँ एमजीएच लिखता हूं, ये एमजीएच, तो ये ना पॉइंट मास होता है, ये vinay sir मतलब एच किसका होगा, पॉइंट के तो होगा ना। मतलब अगर मैं आपके सामने, मैं ग्राउंड को बेटा रेफरेंस कहता हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनना, अगर मैं आपके सामने ग्राउंड को रेफरेंस बोलता हूं और एक रेफरेंस से पॉइंट मास एम मैं ऊपर लूं एच हाइट पे, तो ये जो मास है ये छोटा मास होना चाहिए, ये बिल्कुल मतलब जिसकी जिसकी डायमेंशंस ना हो, नेग्लिजिबल हो, तो ये पॉइंट मास होना चाहिए। तो अगर ये पॉइंट मास है उस केस में बेटा आप इसको बोल सकते हो mgh, उस केस में आप बोल सकते हो कि ये पॉइंट मास की लोकेशन h है, इस पॉइंट मास की लोकेशन h है। अब बेटा यहां पे जो मास m है ये तो स्पेस में फैला हुआ है, इसमें से बहुत सारे पार्टिकल्स जो होंगे वो इसकी हाइट अलग है, इसकी हाइट अलग है, इसकी हाइट अलग है, इसकी हाइट अलग है, इसकी हाइट अलग है। तो आप उसको डायरेक्ट mgl नहीं बोल सकते। मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं बेटा, बात सही है तो चैट बॉक्स में जय हो लिख दो, बल्ले बल्ले लिख दो, अगर आप मेरी बात से कन्विंस्ड हो। करेक्ट बात है ना? पॉइंट मास को तो mgh लिख दोगे क्योंकि उस मास का लोकेशन है, चाहिए तो मास ही फैला हुआ है। यस सर, है ना? तो कैसे निकालेंगे आप बताओ, अब बताओ, अब बस इतना बता दो कि कैसे निकलेगा फिर। अगर ये तुम अगर इतने समझदार हो, तुम्हें ये सब चमक ही रहा है कि हाँ जी vinay sir बात तो आपकी सही है यार, ये तो हमने दिमाग लगाया नहीं, तो फिर आप लोग बता दो फिर कैसे निकलेगा ये। ये मास एम है, लेंथ एल है, हाँ क्या क्या आ रहा है दिमाग में, क्या करना चाहिए अपने को? इंटीग्रेशन, करेक्ट बात। तो अब हमें फिर इंटीग्रेशन करनी पड़ेगी क्योंकि जो मास है वो फैला हुआ है, ये कंटिन्यूअस मास बोलते हैं, मतलब कंटिन्यूअस मतलब कॉन्टिन्यूटी में फैला हुआ है, ठीक है। तो भाई बात बड़ी सीधी सी है बेटा, बहुत मुश्किल कुछ है ही नहीं, एक लाइन का काम है। तो बेटा हम एक काम करते हैं, यहां से वाई हाइट पे एक छोटा सा मास कट कर लेते हैं जिसका मास होगा dm और उसकी ये जो थिकनेस होगी ये कितनी होगी, ये होगी dy। मेरी बात को ध्यान से सुनना, वाई हाइट पे एक छोटा सा मास कट कर लेते हैं जो होगा dm और उसकी जो हाइट होगी वो कितनी होगी, उसकी जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, वो होगी dy। बेटा ये जो dm है ये बहुत छोटा है, ये बहुत छोटा dm है। तो मुझे आप एक बात बताओ, अगर मैं आपसे एक लाइन बोल दूं कि lambda, where lambda is called as the linear mass density, linear mass density मतलब इसको आप जरा समझ के देखना, kg per metre. Linear mass density का मतलब होता है मास ऑन यूनिट लेंथ। तो बच्चों लैम्डा को अगर मैं m by L लिख दूं तो इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है, ये बात तो बिल्कुल सही है। मैंने पूरी लेंथ का है ना मास ऑन यूनिट लेंथ निकाल लिया बेसिकली यार, यूनिटरी मेथड लगाया यार, कॉमन सेंस है यार, है ना। पूरी लेंथ अगर मैं ले लूं तो पूरी रॉड का लेंथ एल है, तो पूरी रॉड का जो मास होगा वो एम होगा। 1 मीटर की रॉड का जो मास होगा, 1 मीटर की रॉड का जो मास होगा वो किसके बराबर होगा vinay sir, वो होगा एम बाई एल। वो किसके बराबर होगा, एम बाई एल। मतलब मैं अगर 1 मीटर की रॉड ले लूं तो 1 मीटर की रॉड का जो मुझे मास मिलेगा वो किसके बराबर मिलेगा, एम बाई एल, और उसको मैंने बोल दिया linear mass density. Yes sir, correct बात है, करेक्ट बात है, है ना। अच्छा, अब मुझे एक बात बताइए, अगर मैं आपके सामने डीएम को लिखना चाहूं, अगर मैं आपके सामने डीएम को लिखना चाहूं तो बच्चों क्या लिख सकता हूं? चलो आप लोग बताओ, डीएम क्या है? लैम्डा है मास ऑन यूनिट लेंथ, तो डीएम कितना होगा? मतलब डीएम को क्या लिख सकते हैं? लैम्डा का मीनिंग क्या है? मास ऑन यूनिट लेंथ, मतलब 1 मीटर की रॉड पे मास लैम्डा, 2 मीटर की रॉड होती तो मास 2 लैम्डा, 3 मीटर की होती तो 3 लैम्डा। तो अगर मैं डीवाई थिकनेस की लेंथ ले लूं तो डीएम को लिखा जा सकता है लैम्डा इंटू डीवाई। यार देखो कितना लॉजिकल है यार, हर स्टेप ना कॉमन सेंस से भरा हुआ है। डीएम है, लैम्डा है मास ऑन यूनिट लेंथ, तो यूनिट लेंथ के मास को अगर मैं डीवाई लेंथ से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे मास पूरी उस लेंथ के ऊपर मास मिल जाएगा, है ना? Yes sir, yes sir, logical है ना? Lambda is the mass on unit length, तो डीवाई लेंथ पे जो मास मिलेगा वो हो जाएगा लैम्डा इंटू डीवाई। करेक्ट बात है vinay sir, कोई टेंशन ही नहीं है इसके अंदर। तो बस टमाटरों लाइफ हो गई चिल, लाइफ होगी फुल सेट। तो आप यहां से लिख सकते हो dm is equal to lambda, lambda is m by L into dy, lambda is m by L into vinay sir dy। तो भाई अब बच्चों मेरी हो गई टेंशन खत्म। अब मैं आपके साथ कर रहा हूं क्वेश्चन सॉल्व, फटाफट करेंगे बच्चों। ये अगर हमारा रेफरेंस है, ये अगर हमारा रेफरेंस है तो इस डीएम मास की, इसको अगर पॉइंट मास मान लें, इस डीएम मास की जो एनर्जी होगी उसे हम डीयू कह लेते हैं। वो थोड़ी सी एनर्जी होगी क्योंकि मास थोड़ा सा है। तो बच्चों अगर मैं आपसे पूछ लूं उस डीयू की वैल्यू किसके बराबर होगी, है ना? अब सोचिए इस बात को, ये अगर रेफरेंस है और रेफरेंस से वाई हाइट पे जो एनर्जी होगी उस मास की वो कितनी होगी? वो होगी m g into h, m g into h, और m जो है वो है डीएम इंटू जी और उसकी जो हाइट है वो है vinay sir y। ठीक है, तो गाइस मेरे ख्याल से जैसे ही मैं ये लिख देता हूं तो डीयू आपको मिल गया m। अब m को लिख लो, अब लिख लो m क्या है यहाँ पे डीएम, डीएम को लिख लो m by L, m by L into dy, ये हो गया मेरा dm into g into y, है ना? ये आपके पास आ गया डीयू। और ऐसे सारे मासेस की एनर्जी अगर मैं जोड़ दूं, इसके अंदर जितने भी ये टुकड़े बनेंगे इन सभी टुकड़ों की एनर्जी अगर हम जोड़ दें, कहां से कहां तक, 0 से लेके एल तक, 0 से लेके एल तक, I hope आपको दिख रहा होगा, 0 से लेके अगर एल तक सारे जोड़ दें तो आपको पूरी एनर्जी रॉड की मिल जाएगी, <laughs> आपको पूरी एनर्जी रॉड की मिल जाएगी बच्चों। और अब आप यहां पे देखो बेटा, m constant, L constant, g constant, तो m by L into g बाहर आ गया, इंटीग्रेशन में बचा अंदर y, integration में बचा y, y के साथ आ गया dy, limits आ गई 0 से लेके l तक। और अब आप बेटा राजे हो, mg by L, y का इंटीग्रेशन आ जाएगा y square by 2 और टमाटरों लिमिट्स आ जाएंगी 0 से लेके l तक, तो mg by L और ये 2 को बाहर निकाल दो, एक बार बताओ डाल दो इसके अंदर upper limit L square minus lower limit 0 square, और टमाटरों यहां से आप सब समझ सकते हैं।
सब समझ सकते हैं। ये L से L एक कट गया, तो रॉड की पोटेंशियल एनर्जी निकल के आ रही है mgL/2, mgL/2। बच्चों बल्ले बल्ले लिख दो चैट बॉक्स में, mgL/2। नजारे आए नहीं आए, है ना? आए कि नहीं आए, है ना? स्वाद आया नहीं आया? और कितने बच्चों को ये भी फील आ रही है, कितने बच्चों को ये भी फील आ रही है सर यही आना चाहिए था? <laughs> कितने बच्चे हाथ खड़ा कर दीजिए चैट बॉक्स में, हाथ खड़ा कर दो एकदम से कि vinay sir यही आना, यही बनता था, mgL/2 answer ही बनता था, है ना? बनता था मी। अब क्यों है ये mgL/2, ये भी अपने को पता होना चाहिए। अरे यार अगर हम सारी रॉड का मास उसके सेंटर पे कॉन्सेंट्रेट कर दें, सोचो ये मास फैला हुआ है, ये सारा मास अगर हम सेंटर पे कॉन्सेंट्रेट कर दें, मतलब सारा सेंटर जिसको हम सेंटर ऑफ मास बोलते हैं, ये हमारा नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों, तो ये हाइट कितनी होगी उसकी, L/2 होगी। L by सारा मास अगर सेंटर पे कॉन्सेंट्रेट कर दें तो हाइट कितनी होगी, L/2 होगी, तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी होगी रॉड की? आप डायरेक्ट लिख सकते थे अपना आंसर। रॉड का पोटेंशियल एनर्जी निकल के आता है mg into h, और हाइट आप लेते सेंटर ऑफ मास की, that is L/2। और नेक्स्ट चैप्टर यही है, पूरा अपने आप में चैप्टर है सेंटर ऑफ मास, पर अभी हमें उसके कंसेप्ट्स नहीं पता, तो इसलिए मैं अभी उनको यूज नहीं कर रहा। आपको मैं यहाँ पे बेसिक से करके दिखा रहा हूं, ऐसे आपका आंसर निकलेगा। करेक्ट बात है मेरे बच्चों, टमाटरों। चलिए एक और हो जाए दमदार क्वेश्चन, एक और दमदार क्वेश्चन हो जाए। रेडी है सभी? सभी बच्चे रेडी हैं? बड़ा जबरदस्त सवाल है एकदम से बेटा, कंटेंट के लिए ओपी लिख दो, मुझे तो ये फिगर देख के सवाल आ गया, कितनी सुंदर चेन बनाई है। तो बेटा एक चेन है जो एक हेमिस्फीयर के ऊपर पड़ी हुई है, और हेमिस्फीयर का रेडियस ले लीजिए कैपिटल आर। एक हेमिस्फीयर के ऊपर पड़ी हुई है और हेमिस्फीयर का जो रेडियस है मेरे भाई कितना है वो कैपिटल आर। और आपको find the potential energy of uniform chain of mass m and length L। तो चेन का मास m है, लेंथ एल है, और हमने ग्राउंड को रेफरेंस, बिना रेफरेंस के तो निकाल ही नहीं सकते, तो वही बेटा ग्राउंड को रेफरेंस मान के हमें इस चेन की पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। तो रेडी है सभी, करें? Yes sir, yes sir. तो आ जाओ मेरे टमाटरों, मस्त सवाल है, एकदम से इसको एंजॉय करते हुए करेंगे, एकदम से नजारों के साथ। तो बच्चों बात अभी भी वही है, आपको छोटा सा मास डीएम काटना है, उसकी पोटेंशियल एनर्जी लिखनी है, उसे इंटीग्रेट करना है और आपका काम खत्म हो जाएगा। तो बच्चों बहुत सीधी सी बात है। अब आप देखिए ये आपकी पूरी चेन है, मास एम है, लेंथ एल है, करेक्ट बात है vinay sir. और आपने, हाँ है ना, हाँ, तो आपका जो रेफरेंस है वो ये है, this is my reference, this is vinay sir my reference, correct बात है, करेक्ट बात है, ठीक है। तो देखो यार क्वेश्चन को करने के कई ढंग है, मैं आपको जो सबसे नीट एंड क्लीन वे है मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं, क्योंकि पहली बार कर रहे हैं तो मैं करूंगा, आप इसको आराम से देखिएगा और मेरे स्टेप्स को मैथमेटिकली समझने का प्रयास करिएगा। करना मैंने है, आपने सिर्फ देखना। देखो बच्चों, अगर मैं यहां पे वर्टिकल से अगर एंगल थीटा लूं, सोचो मेरी बात को जरा ध्यान से, है ना, क्योंकि चेन को हम ऊपर से शुरू कर रहे हैं, तो अगर मैं ऊपर से पकड़ूं और ऊपर से नीचे आना शुरू करूं और पूरी चेन को कवर करने का प्रयास करूंगा इंटीग्रेशन के अंदर, तो अगर मैं बेटा ऊपर से थीटा एंगल नीचे आ जाऊं और मैं अगर ध्यान से बेटा देखूं, एक छोटा सा एंगल और आगे जाऊं, एक छोटा सा एंगल और, and that angle is d theta, that angle is how much, that angle is d theta. तो बच्चों मुझे जो चेन वहां पे दिखाई देती है, ये वाली जो चेन, ये जितना भी मुझे चेन का मास दिखाई देता है इसको मैं कह देता हूं डीएम, और इसकी जो लेंथ है वो है डीएल। सोचो उसका जो मास है वो है मेरा डीएम और जो मेरी लेंथ है उस पर्टिकुलर टुकड़े की वो है डीएल। मतलब अगर मैं आपके सामने यहां पे बना दूं तो this is guys DL, और ये जो छोटी सी लेंथ है ये छोटा सा एंगल बनाएगी, that is D theta, और जो रेडियस है वो है मेरा capital R, that is the radius of the hemisphere, that is the radius of the hemisphere. तो that is R into d theta, और मेरे टमाटर उसका जो मास है vinay sir वो कितना है, that is dm, that is how much, that is dm। तो बच्चों सबसे पहली चीज जो मेरे दिमाग में आ रही है, आपको पता नहीं वो दिख रही है कि नहीं दिख रही, can I write this thing that dl is equal to R into d theta? क्या इसे मैं लिख सकता हूं? चैट बॉक्स में येस और नो लिख के मुझे बताइए। आपको याद होगा मैंने आपको यूनिट्स एंड डायमेंशन में बताया था कि जो लेंथ ऑफ आर्क होती है, थीटा होता है, याद करो, है ना, थीटा जो था, याद करो, थीटा जो था वो था एल बाय are, याद आ रहा है कुछ कुछ? अगर कोई हमारी आर्क लेंथ निकल के आती, मैं इसको बना ही देता हूं, ये काम करता हूं, यहाँ पे लिख सकता हूं ना, है ना, हाँ बच्चे कह रहे हैं ना, हाँ करेक्ट बात है। तो बेटा अगर हमारे सामने कोई एक आर्क निकल के आती है जिसकी लेंथ एल है, और वो आर्क अगर हमारा एक प्लेन एंगल बनाती है थीटा और एक रेडियस हमारा आर है, तो मैंने आपको ये बताया था कि जो थीटा होता है वो होता है एल बाई are, है ना, arc length upon radius is the plane angle theta. Yes sir, correct बात। ऑफ कोर्स बच्चे कह रहे हैं vinay sir क्या, ऑफ कोर्स किसने लिखा है ये ऑफ कोर्स, है ना, आर्यन राज, हाँ बेटा, है ना, हाँ डन vinay sir, करेक्ट बात है। यहां तक तो बात सारी सत्य होगी। अब हमारा अगला स्टेप क्या बनता है बच्चों, अगले स्टेप की तरफ थोड़ा सा मैं और बढ़ता हूं, मेरी बात को ध्यान से सुनना। अगर मैं यहां पे कहां गया, हाँ ये ले लेता हूं, इस डीएम का है ना वैल्यू लिखूं। अब एक बात तो बेटा और भी आपको यहां पे दिख ही रही होगी कि जो लैम्डा है वो है linear mass density, that is mass per unit length, तो केजी पर मीटर, है ना। जो लैम्डा होगा वो किसके बराबर होगा, वो होगा total mass by total length, तो एम बाई एल कर लो। मतलब इस चेन का जो 1 मीटर का लेंथ होगा, इस चेन का जो 1 मीटर का लेंथ होगा उसका जो वैल्यू होगा वो होगा हमारा lambda, linear mass density, that is equal to m by L। Correct बात है vinay sir, ये भी सही है। इसका एडवांटेज ये हुआ कि अगर मुझे लैम्डा पता है बच्चों तो मैं डीएम को निकाल सकता हूं, ठीक है ना, क्योंकि जब मैं डीएमजीएच लिखूंगा तो मुझे डीएम भी चाहिए होगा, तो पहले ही निकाल के रख लो, है ना, है ना। समझदार यही लोग कहते हैं कि अपनी तैयारी पहले रखनी चाहिए। तो बच्चों डीएम है मेरा मास, लैम्डा है मास ऑन यूनिट लेंथ, तो डीएल लेंथ पे जो मास आएगा, डीएल लेंथ पे जो मास आएगा वो होगा lambda into DL। DM length पे जो मास आएगा वो आएगा vinay sir lambda into DL। तो इसी तरह बच्चों डीएम की अगर मैं वैल्यू को सिंप्लीफाई कर लूं, that is m by L and DL is equal to R into d theta, DL is equal to R into d theta। बच्चों ये बात सही है, डीएम की value m by L into R d theta। बच्चों यस सर लिख दो अगर यहां तक चमक रहा है तो। अब हो गया क्वेश्चन सॉल्व, बस हो गया, इतना ही लिखना था, है ना, करेक्ट है। सॉल्व मैंने करना है, आपने समझना है क्योंकि आप पहली बार देख रहे हो। अब ऐसे ही हम फिर थोड़े थोड़ा फिजिक्स में बड़े होते जाएंगे और अब आप क्वेश्चंस को पकड़ते जाओगे। करेक्ट बात, यस सर, यस सर, ठीक है। अच्छा वीडियो को लाइक करो यार, अभी तक लाइक नहीं किया तुम लोगों ने, अलग अलग टमाटर लोगों बेटा, है ना, हम बोलते नहीं तो तुम करते भी नहीं मेरे बिना गए, है ना। हाँ अच्छा, अब आ जाइए vinay sir कहाँ पे, हाँ अब बेटा असली बात शुरू होने वाली है। अब बेटा अगर ये रेफरेंस है तो मतलब रेफरेंस वाले पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी होगी जीरो। अब बेटा मुझे इस डीएम की हाइट निकालनी है, इस डीएम की हाइट निकालनी है। बच्चों तुम इसकी हाइट मुझे चैट बॉक्स में लिख के बता सकते हो कितनी है। देखो मेरी उस एलिमेंटल की, उस छोटे से मास की जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो होगी d du, that is dm into g into h। बच्चों क्या आप मुझे चैट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं एच कितना है? जल्दी बताओ कितना है, what is the height, है ना। हाँ टीआर सॉल्यूशन ने बोल दिया vinay sir ये आर है। बच्चों देखो ये जो लेंथ है ना, ये वाली, ये रेडियस है, यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ये रेडियस है, ये आर है, that is radius. तो रेडियस का कॉस थीटा कंपोनेंट, समझ रहे हो मेरी बात को? तो ये वाली जो हाइट होगी ना, ये होगी आर का कॉस थीटा कंपोनेंट। तो this height is r cos theta, this height is r cos theta। आ रहा है समझ में? करेक्ट है। अगर नहीं भी पता लग रहा तो इसे h ले लो, h upon are लिख लो, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, h upon are लिख लो, h upon r is cos theta, तो h is r को, और वैसे भी लिख रहा है r का cos theta component जो होगा वो होगा r cos theta. तो बस बच्चों बल्ले बल्ले ते शावा शावा, बस बेटा ये आपका डीयू है, ये उस टुकड़े की पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है। और आपको अगर रॉड की पोटेंशियल एनर्जी लिखनी है तो आपको इस सारी चीज को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो मैं अगर यहाँ पे इसको लिख लूं, अब डीएम की वैल्यू अगर मैं लिख दूं आपके सामने m by L into r d theta, ये आ जाएगा मेरे पास dm into g into h, and h is r cos theta, h is r cos theta, ठीक है। तो एक काम करते हैं बेटा, स्पेस थोड़ी कम होगी, इसे हम आगे ले जाते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी ऑफ रॉड, बस हो गया question solve, that is comes out to be integration of dm, dm is m by l into r d theta into g dm into g into r cos theta into r cos theta. तो अगर ये सारा हम बच्चों इंटीग्रेट कर दें, ये सारा अगर हम इंटीग्रेट कर दें तो हमारी लाइफ जिंगा लाला। तो बच्चों आप देखिए इस चीज को, m by l r, m by l बाहर आ गया, r बाहर आ गया, g बाहर आ गया, अच्छा r एक और है, है ना, m by l r square into g, m by l r square into g, और अंदर ब्रैकेट में बच्चों रह गया मेरे cos theta और साथ में आ गया d theta. अब ये बिल्कुल इंटीग्रेट हो जाएगा, <laughs> ये बिल्कुल इंटीग्रेट हो जाएगा। लेकिन अभी भी एक छोटा सा आखिरी स्टेप बचा है कि थीटा की लिमिट क्या डालनी है। कोई मुझे चैट बॉक्स में लिख के बता सकता है थीटा की लिमिट्स क्या होनी चाहिए? कोई चैट बॉक्स में लिख के बता सकता है? हाँ जी बताइए। Yes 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 yes, एक आखिरी काम बचा है हमारा, π/2। अरे क्या कर रहे हो यार, 0 to 1 बेटे, ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना। अरे मेरे बच्चों इस बात को आप समझो। कोई आ रहा है क्या? चलो एक मार लो ट्राई, 1 मिनट दे रहा हूं तुम्हें, देख लो, मैं पानी पी लेता हूं तब तक। अरे नहीं यार, अरे -1 कहां आ गया बेटा, क्या बातें करे जा रहे हो मेरे टमाटरों। तुम्हारा थीटा शुरू कहां से हो रहा है? थीटा तुम्हारा यहीं से तो स्टार्ट हो रहा है, आपने थीटा वर्टिकल से लिया तो आपका यहाँ पे थीटा, आप सोचो यार, शायद मुझे लग रहा है आप फिगर कोई नहीं देख पा रहे ढंग से, मैं यहां बना देता हूं आपको अलग से। ये बेटा हमारा हेमिस्फीयर था, ध्यान से सुनना मेरी बात को। आपकी यहाँ पे ऐसे चेन पड़ी हुई है, इसको भी क्यों लेना है, ये लेते हैं अपन। ये चेन पड़ी है, समझो इस चेन का मास m है, लेंथ l है। पहले तो इस बात को आप समझो बेटा, आपका थीटा यहां से शुरू हो रहा है, है ना, तो आप समझो ये थीटा इक्वल टू 0 डिग्री है, आपने बिल्कुल थीटा ऊपर बाई में माना है। अब आपने यहां पे फिर थीटा माना है ना, तो 0 डिग्री से स्टार्ट करना है, फिर और थीटा इंक्रीज करो, पूरी चेन कवर करनी है और यहां तक आपको जाना है। आप समझो थीटा की जो लोअर लिमिट है ये तो 0 है, आपको चेन को टॉप से पकड़ना है, इस एलिमेंट को लेके सारे एलिमेंट कवर करने हैं और आपको वहां तक जाना है, है ना। तो 0 से लेके L by R, L by R, आप समझ रहे हो, ये वाला एंगल लेना है मेरे टमाटरों आपको, ये वाला एंगल, ये एंगल अगर मैं अल्फा ले लूं तो ये L length alpha angle subtend कर रही है, तो अल्फा जो होगा वो होगा एल बाय are, L है ना, थीटा, ये वही वाला हो गया, जो थीटा जो एंगल एक आर्क बनाती है वो एंगल होता है एल बाय are. तो सेम जो एंगल ये निकल के आएगा that is L by R. So alpha angle तक आपको जाना है। चैट बॉक्स में बल्ले बल्ले लिख दो अगर ये पॉइंट समझ में आ रहा है तो, ये पॉइंट समझ में आ रहा है तो करेक्ट बात।
हाँ हाँ बिल्कुल, आदेश गुप्ता, आदेश गुप्ता सही है, बिल्कुल सही है। इनफैक्ट गेम्स पॉइंट भी बिल्कुल सही है। हाँ आदेश गुप्ता बिल्कुल सही है, वेरी गुड बेटा, है ना। हाँ बल्ले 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 बल्ले। तो बस बेटा इसी के साथ तालियों के साथ अपने आज के इसको हम पूरा अपनी मंजिल तक पहुंचाते हैं। तो it is M by L R square into g, cos theta का इंटीग्रेशन मेरे टमाटरों आ जाएगा sine theta, and limits will be 0 to L by R, limits will be 0 to L by R, M by L into R square into g। एक बार बच्चों डाल दीजिए इसके अंदर upper limit sine of L by R minus बच्चों लोअर लिमिट which is 0। तो पोटेंशियल एनर्जी ऑफ रॉड जो निकल के आ रही है, मैं यहाँ फाइनल आंसर लिख रहा हूं बच्चों, M R square g by L into sine of L by R into sine of L by R। बच्चों आ रहा है समझ में? यस सर, यस सर, तो that is the correct answer. और जब आप बेटा थोड़े से भी समझदार हो जाओगे ना, जब आप थोड़े से भी समझदार हो जाओगे, आगे जाके मैं आपको सेंटर ऑफ मास बताऊंगा, तो आपको इस चेन का जब सेंटर ऑफ मास निकालना आ गया तो आप इस क्वेश्चन को ओरली भी कर लोगे, आपको ये सारी इंटीग्रेशन करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट ये रिजल्ट भी लिख सकते हो, प्रोवाइडेड आपको सेंटर ऑफ मास के फंडे आते हैं। करेक्ट है? नजारे आगे, नजारे आगे, है ना? डन है, डन है, डन है, डन है, डन है। अभी ये गुरु सेवक क्या कह रहा है, बेटा अभी 11th तो कर ले, क्या तू टेंशन ले रहा है बेटा, व्रत वर्तमान में जीना सीख बेटा, जो है अब है। मैंने तुझे थोड़े से दिन पहले ये कहा था कि मैं अपने दोस्त के साथ 4 साल पहले गया था ऋषिकेश घूमने, जब उसने नई गाड़ी ली थी, और मुझे तब नहीं पता था, मुझे तब नहीं पता था कि वो मेरी उसके साथ आखिरी ट्रिप है। तो तुझे बेटा कल का नहीं पता, तू अगले साल की बात कर रहा है। <laughs> एंजॉय कर ले, जो चल रहा है माहौल है, इसको जी ले। चलिए बच्चों, अब इसी के साथ बेटा हमारा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे खत्म होता है। अब बस 10 मिनट का काम बच्चों और है, आपको थोड़ा सा मुझे स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी के बारे में बताना है, जो हम नेक्स्ट लेक्चर में काफी ज्यादा यूज करने वाले हैं। तो बच्चों स्प्रिंग भी एक conservative force है, अगर वो एक conservative force है तो डेफिनेटली उसकी भी पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन होगी ही होगी। तो अब आप देखिए ये एनिमेशन कितनी अच्छी है, आप मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है, आप इसको एक बार शुरू से देखिए, है ना। तो देखो ये स्प्रिंग के साथ एक चूहा लटका हुआ है, तो स्प्रिंग के अंदर एनर्जी स्टोर, अभी देखो ये स्प्रिंग के अंदर पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो रही है, वो वापस उसको वापस खींच रहा है, है ना। तो अब आप सोचो जरा, है ना, अब ये फिर उसके बाद ये, हाँ, इसने अपने आप को फ्री कर लिया, उसके बाद वो जो है ग्रेविटी के अंदर गिर रहा है और फाइनली उसका हैप्पी बर्थडे होने वाला है। तो अब शुरू हो रहा है, देखो इसने अपनी एनर्जी स्प्रिंग में स्टोर की, स्प्रिंग ने एकदम से वो पोटेंशियल एनर्जी से उसको रिलीज किया। अब आप देख सकते हो वो आगे पीछे आगे पीछे, ये जो भी एनिमेशन चल रही है ये आपको ये बता रही है कि हर स्प्रिंग के अंदर एक एनर्जी स्टोर होती है जिसको हम बोलते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी। क्या बोलते हैं? Elastic potential energy. और क्यों है? Because spring की जो फोर्स है it is a conservative force. तो आप सोचो जब आप एक स्प्रिंग को बच्चों स्ट्रेच करते हो, तो स्प्रिंग को जब आप स्ट्रेच करते हो तो स्प्रिंग अपने आप को वापस लेके आता है। तो मतलब जब हम उसे स्ट्रेच करते हैं तो उसके अंदर एक एनर्जी स्टोर हो जाती है, और इनफैक्ट अगर आप उसे कंप्रेस भी करेंगे तब भी एनर्जी स्टोर हो जाएगी, और वो चाहेगा कि वो अपनी नेचुरल लेंथ को अटेन करे। The reason for that potential energy is that because ये जो फोर्सेस हैं स्प्रिंग की रेड कलर की, ये conservative forces हैं।
और जब जब संसार में कंजर्वेटिव फोर्सेस आती जाएंगी तब तब आपका पोटेंशियल एनर्जी का कॉन्सेप्ट आता जाएगा। बाकी बच्चों इस लाइन को अब दिमाग में रख लेना जो मैं अब बताने वाला हूं कि हमने ग्रेविटी में तो रेफरेंस जो था अपना वो अपनी चॉइस से चूज किया कि भैया कहीं भी मान लो। स्प्रिंग के केस में बेटा हमने रेफरेंस फिक्स कर दिया जिससे हमारी कैलकुलेशंस इजी हो जाएंगी आगे जाके। तो स्प्रिंग के केस में the reference is always taken at the mean position. ये बात अपने दिमाग में रखना कि स्प्रिंग के केस में रेफरेंस कभी छेड़ना ही नहीं है, मीन पोजीशन ही हमारा रेफरेंस है। बच्चों चैट बॉक्स में लिख दो जय माता दी। यस सर, यस सर, जय माता दी लिख दो फटाफट। स्प्रिंग के केस में रेफरेंस हमने फिक्स कर दिया, जय माता दी, जय माता दी, ठीक है। तो अब बच्चों हम बात करते हैं स्प्रिंग की। अब आ जाओ, अब आ जाओ, अब आराम से सुनना, बस 10 मिनट मुझे दे दो, इसके बाद खत्म है अपना, है ना। हाँ आराम से सुनना। देखो बच्चों ये स्प्रिंग है आपके सामने, ये इसकी नेचुरल लेंथ है, और आपको ये बात मैंने अच्छी तरह बताई हुई है, जब स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ पे होता है तो वो दुनिया में सबसे ज्यादा खुश होता है, और उसके एंड को हम बोलते हैं, ये नेचुरल लेंथ जहां पे खत्म हो गई आपकी, ये जो एंड है इसको हम बोलते हैं x equal to 0, because यहां पे अभी एक्सटेंशन नहीं है, मतलब यहां से स्ट्रेच या कंप्रेस अभी नहीं किया हुआ, तो x जो है वो हमारा 0 है, और इसी को बेटा हम बोलते हैं मीन पोजीशन। और टमाटरों मैंने तुम्हें एक बात बोल दी है अब कि ये जो मीन पोजीशन है इसी को हम बोलते हैं रेफरेंस, और इस मीन पोजीशन पे हमारी पोटेंशियल एनर्जी हम जीरो एज्यूम करते हैं। ये मैंने फिक्स कर दिया शुरू करने से पहले, because ऐसा करने से मेरी कैलकुलेशंस आसान हो जाएगी। This is the reference. अब सुनते जाओ। अब बेटा मैंने इसी स्प्रिंग को स्ट्रेच करना शुरू कर दिया, बात सुनना आराम से। Let's say बच्चों मैंने इस स्प्रिंग को मीन पोजीशन से, सुनते जाना आराम से, x not length तक स्ट्रेच किया। कहां तक स्ट्रेच किया? X not length तक। और जब मैं उसको स्ट्रेच कर रहा था, conservative force थी हमारी स्प्रिंग की फोर्स। conservative force कौन सी थी? वो तो स्प्रिंग की फोर्स थी। और जब बेटा मैं उसको स्ट्रेच कर रहा था तो स्प्रिंग की फोर्स हमेशा मीन पोजीशन की तरफ डायरेक्ट करती है, और वो कितनी होती है vinay sir? वो होती है kx के बराबर। x क्या है vinay sir यहां पे? x है उस वक्त जितना स्ट्रेचिंग हुआ होगा।
अगर एक स्प्रिंग को हम बेटा x stretch करते हैं, स्प्रिंग की फोर्स मीन की तरफ लगती है और उसे वापस लेके आती है। आप मेरी बात से सहमत होंगे, ये मैंने आपको work power energy के अंदर भी बताया था कि स्प्रिंग की फोर्स होगी kx और वो हमेशा मीन की तरफ डायरेक्ट होती होगी। और ये वाली जो फोर्स है, ये जो फोर्स है, ये conservative force है, है ना। मैं ये कांस्टेंट लगता है कई बार, मैं पूरा लिख देता हूं, ये conservative force है, है ना, क्योंकि स्प्रिंग की फोर्स तो वेरिएबल है, जब एक्स स्ट्रेच कर रहे हो तो एक्स चेंज हो रहा है, हाँ चाहे वेरिएबल है लेकिन ये है conservative force. और जब जब संसार में conservative force आती जाएगी तब तक पोटेंशियल एनर्जी का कंसेप्ट आता जाएगा। यस सर बच्चों समझ में आ रहा है? और मेरा अब काम क्या रह गया? मेरा काम बस इतना रह गया, मुझे इस conservative force का वर्क निकालना है। वर्क आ गया, नेगेटिव ठोकेंगे तो डेल्टा यू आ जाएगा। और बेटा ये तो तुम्हें पता ही होगा कि किसी भी फोर्स का, अगर मुझे स्प्रिंग फोर्स का वर्क निकालना है तो किसी भी फोर्स का वर्क निकालने का जो मेथड है वो ये है कि force dot dr integral, F vector dot dr vector integral. अब आप देखते जाओ बेटा, ये है आपका स्प्रिंग फोर्स पीछे को, और जो मेरी डिस्प्लेसमेंट हो रही है, मैं छोटी सी डिस्प्लेसमेंट dx ले लेता हूं, है ना, x के आगे छोटी सी डिस्प्लेसमेंट जो होगी उसे हम dx ले लेते हैं। तो बच्चों फोर्स जो लग रही है, जल्दी बताओ आपको क्या होगी, ये f dot dr को आप क्या लिख सकते हो, f dot dr को आप क्या लिख सकते हो, you all can write it as F force, force, हाँ जी फोर्स किसके बराबर है vinay sir, वो है kx into dr, dr है मेरा dx, समझ रहे हो, F into dx into cos theta, और इनके बीच का एंगल कितना है टमाटरों चैट बॉक्स में लिख के बताना। फोर्स पीछे को आ रही है, dx आगे को जा रहा है, जल्दी बताओ कितना एंगल है, कितना एंगल है इन दोनों के बीच में। हाँ बच्चों ने तो पूरा इंटीग्रेट भी कर लिया, शाबाश मेरे बच्चों। एंगल is 180 degree, साफ साफ दिख रहा है vinay sir, into cos 180 degree. और ऐसा करने से स्प्रिंग का वर्क डन मुझे मिल गया, ऐसा करने से स्प्रिंग का वर्क डन मुझे मिल गया बेटा। के कांस्टेंट है, इसे बाहर ले आओ, अंदर बचा इंटीग्रेशन में, अच्छा ये cos 180 minus 1 हो गया तो माइनस के मेरा बाहर आ गया, अंदर बचा इंटीग्रेशन में minus x dx, minus x dx। और टमाटरों इंटीग्रेशन जब आप करोगे, इंटीग्रेशन जब आप करोगे तो लिमिट्स क्या डालोगे, कहां से स्ट्रेच किया, let's say मैंने मीन से स्ट्रेच किया है ना, ये मैंने मीन से स्ट्रेच किया, तो जब मैंने मीन से स्ट्रेच किया तो x 0 था, तो 0 से लेके x not तक, 0 से लेके x not तक मुझे जाना है, तो I will put the limits from 0 to x naught. और टमाटरों जैसे ही मैंने ये किया, x का इंटीग्रेशन आप सब जानते हैं, x का इंटीग्रेशन आप सब जानते हैं, that is minus k into x square by 2 and limits are from 0 to x naught, and limits are from 0 to x naught, ठीक है। और टमाटरों यहां से अगर आप थोड़े से भी समझदार हैं, ठीक है, ये आपके पास आ रहा है माइनस के बाई 2 इंटू, एक बार डाल दीजिए upper limit, x naught square minus 0 square, x naught square minus 0 square. तो बच्चों work done by spring force, work done by spring force is minus of k x naught square by 2। Work done by spring force is minus of k x naught square by 2। बच्चों यस और नो? बेटा बल्ले बल्ले लिख दो अगर ये बात समझ रही है तो अपने को, है ना? क्लियर है? क्लियर है? और तो कुछ नहीं है ना? समझ रहा है अपने को? करेक्ट बात, करेक्ट बात, यस सर, यस सर, बल्ले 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 बल्ले। तो स्प्रिंग की फोर्स का वर्क आ गया। अच्छा अब मुझे एक बेटा बात बता देना, <laughs> अब एक बात बता देना, मैं आपसे अब एक बात और पूछना चाहता हूं, डेल्टा यू किसके बराबर होगा? <laughs> डेल्टा यू किसके बराबर होगा? अरे vinay sir, डेल्टा यू का तो एक ही रूल है, डेल्टा यू का तो एक ही रूल है, that is the negative of work done by spring force. तो बच्चों आपने स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी एक तरह से निकाल ली और स्प्रिंग का जो वर्क है उसका नेगेटिव आपको करना है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो स्प्रिंग का वर्क है minus k x naught square by 2 और मेरे टमाटरों डेल्टा यू निकल के आएगा half k x naught square, delta U निकल के आएगा हाफ के एक्स not square. आप लोगों ने छोटी क्लासेस में सुना था कि ग्रेविटी जो होती है उसकी पोटेंशियल एनर्जी होती है mgh। अब मैंने आपको बड़े होकर बताया वो mgh u नहीं होता, वो डेल्टा यू होता है। आप में से कई बच्चों ने जिन्होंने एनटीएससी की तैयारी की होगी उन्होंने शायद सुना भी हो यह फॉर्मूला कि स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी होती है हाफ के एक्स स्क्वायर। नहीं बेटा, वो u half के एक्स स्क्वायर नहीं होता, वो delta u half के एक्स स्क्वायर होता है। ठीक है, करेक्ट बात, करेक्ट बात। तो अब बचा क्या बेटा? अब कुछ भी नहीं बचा बेटा, अब तो लड्डू बस एंजॉय करो लाइफ को अपनी, और क्या। तो अब आपके सामने ये सिचुएशन आ गई मेरे टमाटरों, आपने एक ब्लॉक को अपनी मीन पोजीशन पे रखा, मेरी बात को ध्यान से सुनना, फिर आपने उस ब्लॉक को बेटा स्ट्रेच कर दिया। कहां तक स्ट्रेच किया? Let's say x तक स्ट्रेच किया। अब मैं x not हटा देता हूं, x not ही चलो रख लो आप, आपकी इच्छा, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। हमने उसको x not तक let's say stretch किया, मेरी बात को ध्यान से सुनना। तो डेल्टा यू मतलब ये था मेरा u initial, ये था मेरा u initial, this is my initial, यहां पे पोटेंशियल एनर्जी थी उसके पास ui, और ये मेरा फाइनल लोकेशन है, ये मेरा uf। मैं आपके सामने ये लिख रहा हूं कि डेल्टा यू मतलब u final minus u initial is half k x naught square. और बच्चों जो मीन पोजीशन है इसी को हम बोलते हैं रेफरेंस। तो अगर ये मेरा रेफरेंस है टमाटरों, आप लोगों को यहां से दिख रहा होगा, अगर ये कहां गया मेरा भाई, हाँ ये रहा मेरा भाई, अगर ये मेरा रेफरेंस है तो ये हो गया मेरा जीरो। तो guys final potential energy comes out to be half k x naught square. Final potential energy comes out to be, जल्दी बताओ कितनी आ रही है। अगर ये रेफरेंस हो गया तो इस लोकेशन पे जो पोटेंशियल एनर्जी स्टोर हो गई स्प्रिंग में वो होगी हाफ के एक्स not square. अगर मैं एक्स not को एक्स कह लूं, मतलब और सिंप्लीफाई करने के लिए, तो हाफ के एक्स स्क्वायर। बच्चों समझ में आ रही है बात? Yes sir, yes sir, and that's it guys. बस इसी के साथ हमारा स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी समाप्त होती है। मतलब जब स्प्रिंग आपका नेचुरल लेंथ पे था उसकी एनर्जी जीरो थी, आपने स्ट्रेच किया उसकी एनर्जी आ जाएगी हाफ के एक्स स्क्वायर। और मैं आपको ये भी बता देता हूं, अगर आप उसे कंप्रेस भी करोगे, आप उसे अगर एक्स not compress भी कर दीजिए, अगर आप उसे एक्स not compress भी कर दीजिए, रेफरेंस पे पोटेंशियल एनर्जी जीरो है, अगर आप कंप्रेस भी कर देंगे तब भी उसके अंदर एनर्जी जो स्टोर होगी वो होगी half k x naught square, half k x naught square. अगर आप सेम प्रोसेस कंप्रेशन के दौरान निकाल लें, you will get the same answer. और वैसे भी सोच लो एक्स not अगर मतलब डायरेक्शन वाइज नेगेटिव भी हो गया तो नेगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव ही होगा, तो मतलब एनर्जी जो होगी वो आपकी इंक्रीज ही होगी। बाकी अगर आप थोड़ा सा फील करें, अगर आप इसे कंप्रेस करेंगे, अगर आप इसे वापस लेके आएंगे कंप्रेस करके देखो तो dr vector आ जाएगा इधर, अगर कंप्रेस करोगे तो dr इधर को आ जाएगा और जो फोर्स होगी स्प्रिंग की वो आगे को आ जाएगी, because spring को कंप्रेस करोगे तो वो खुलना चाहेगा, तो एंगल अभी भी 180 डिग्री होगा, सारा एनालिसिस सेम है, आपका सेम आंसर आएगा बच्चों। बेटा नजारे आगे नहीं आगे, चैट बॉक्स में लिख के बताइए जरा, आगे नहीं आगे, करेक्ट बात है ना, आगे। अच्छा दोस्त इन दी चैट, अच्छा मोहित सर चैट में है क्या? मुझे तो दिखे नहीं यार, कहां पे हैं? अरे मोहित सर क्या हाल है आपके? आज आप हमारे लेक्चर में आए थे, हमने काफी याद किया आपको। आए हैं क्या? आए हैं, दिख तो रहे नहीं मुझे, कहां दिख रहे हैं? अरे तुम लोग मजे ले रहे हो यार। <laughs> दोस्तों भी आए हैं, नहीं चलो आए हैं तो हमारा भी सलाम है। और मोहित सर आज हमने आपको काफी बार इनवाइट किया था हमारे लेक्चर के दौरान, आपको काफी बार हमने बीच में यह है जब जब दोस्त की जरूरत पड़ती है, है ना, एक बैचलर दोस्त की, तो अब आपका नाम याद आ जाता है, है ना। <laughs> चलिए गाइस, चलिए चलिए चलिए, अब एक, हाँ <laughs> चलो अच्छा, अब एक ना एक काम करो, अब डिस्ट्रैक्ट होना, हाँ अब आ जाओ जरा इधर, है ना मोहित सर, जरा हमारा जरा एकदम खत्म हो रहा है, जरा खत्म करने देते हैं, फिर उसके बाद खेलते हैं आपस में, है ना। तो आ जाइए बच्चों, तो इसी के साथ हमारा ये यहाँ पे पूरा समाप्त होता है। अब मुद्दे की बात बेटा ये है, तुम स्प्रिंग को स्ट्रेच करो उसके अंदर तब भी एनर्जी स्टोर हो जाती है, तुम उस स्प्रिंग को कंप्रेस करो मेरे टमाटरों, उसके अंदर तब भी एनर्जी स्टोर हो जाती है। तो अगर आप इसे कंप्रेस करेंगे तो देखो ये खुलना चाहेगा, आप अगर इसे स्ट्रेच करेंगे तो ये वापस आना चाहेगा। अब मैंने आपको एक और चीज यहां पे बता दी कि अगर ये एक्स कंप्रेस भी हो जाए, अगर ये एक्स कंप्रेस भी हो जाए तब उसके अंदर एक एनर्जी स्टोर होती है हाफ के एक्स स्क्वायर, और अगर ये एक्स स्ट्रेच भी कर दोगे आप तब भी उसके अंदर एक एनर्जी स्टोर हो जाएगी, that is also half k x square, that is half k x square. ठीक है, तो गाइस ये जो स्लाइड है ना, ये मैंने आपको एंड में दी है, ये आपका सारा स्प्रिंग कंक्लूड करती है। He says जब हम मीन पोजीशन पे होते हैं तो हमारी पोटेंशियल एनर्जी होती है जीरो। अगर हम अपने ब्लॉक को एक्स स्ट्रेच करते हैं तो स्प्रिंग की फोर्स आती है kx, और आपकी एनर्जी जो होती है वो होती है हाफ के एक्स स्क्वायर उसके अंदर स्टोर। और अगर आप उसको बेटा एक्स कंप्रेस कर देंगे, एनर्जी तब भी जो स्टोर होगी वो हाफ के एक्स स्क्वायर होगी, और डेफिनेटली स्प्रिंग की फोर्स तो के एक्स आती ही आती है। तो that is thing. आपको बस दो फॉर्मूले स्प्रिंग में याद रखने हैं। स्प्रिंग की फोर्स का फॉर्मूला होता है के एक्स, एक ये फॉर्मूला, और स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ के एक्स स्क्वायर। इसके अलावा बच्चों मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं इतनों सा भी कोई चीज नहीं है जो स्प्रिंग में आपको चाहिए, बस दो फॉर्मूले। ये मैंने आपको दे दिया लॉज ऑफ मोशन में F equal to kx, ये मैं आपको अभी दे रहा हूं half k x square, that is an addition in potential energy. और इसी के साथ बेटा चक दे फटे, that's it and we are done for our session today. Yes sir, yes sir. हाँ स्प्रिंग मासलेस होता है, हाँ बिल्कुल मासलेस होता है, क्यों ना बोलूं मैं, है ना। हाँ मोहित सर ने मना किया बेटा, हम तो पक्का बोलेंगे बेटा, हमारा तो उल्टा सीन है। हम, मुझे आज भी याद है, हमें कोई बोल दे, जब मैं अपनी पहली गाड़ी लेने गया तो मुझे वहां पे जो बंदा था उसने बोला सर ये कार के मॉडल हैं तो इसमें से सारे रंग आप ले लो, बस ये मत लेना। वो था बेटा थोड़ा सा हरा रंग प्लस नहीं ऑरेंज कलर का रंग था, बस ये मत लेना, बाकी सर सारे ले लो, कोई भी ले लो। मैंने कहा बस बेटे तूने यही गलती कर दी, ये नहीं तुझे कहना चाहिए था, यही बुक करेंगे अपन। उसकी बुकिंग भी थी, एक महीने बाद भी मिलनी थी, अपन ने पुत्र भाई फटे चक दिए। जो मना किया हमने पुठा काम करना है बेटा, हमारा सिंपल सा रूल लाइफ का, ठीक है <laughs> है ना। अच्छा मोहित सर को कुछ, अच्छा यार तो मोहित सर हैं क्या कि चले गए यार, कमाल करे जा रहे हो तुम लोग यार, अभी वही करे हैं। अच्छा बारे में कुछ पता चला है मोहित सर को? अरे बेटा मुझे भी बहुत कुछ पता चला है, मैं भी फिर ऐसे खबरें लीक कर दूंगा, बताओ, है ना। हाँ <laughs> सर को बोलो हमारे पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, हाँ जवाब वापस आएगा। <laughs> मोदी ने बोला था ना कि यार मतलब एटलीस्ट हमें इतना तो करना ही चाहिए कि सामने वाला अगर कुछ करे तो जवाब वापस आएगा। <laughs> वापस हम भी बड़ा जवाब भेजेंगे, ठीक है। अरे मोहित सर को बोलो यार, अरविंद सर के साथ खेलते हैं, अरविंद सर के बहुत किस्से हैं यार। हाँ मोहित सर को बोलो वो उनके साथ खेलते हैं। चलो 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 चलो, लेकिन भाई फिर मुझे मारेंगे भाई, कहेंगे यार तू मेरी कल एक मीटिंग चल रही थी, मीटिंग में मैंने कुछ बोल दिया, वो फिर कहते हैं यार तू सारी बातें लीक कर देता है यार। <laughs> मैंने कहा यार कमाल हो गई यार, इसी में तो मजा आता है, <laughs> है ना।
चलिए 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 चलिए, ठीक है, ओके डन डन ओके। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। ये I guess Suri sir भी मुझे दिख रहे हैं, सूरी सर भी दिख रहे हैं। सूरी सर आप हो? I guess Suri sir हैं चैट पे शायद। हेलो सूरी सर, बच्चों सर को हेलो बोल दो। अब पता नहीं है, बच्चे भी नाम लेके आ जाए, मुझे पता नहीं चलता अब यहाँ पे क्या है। चलो हमारे मोहित सर हैं, सूरी सर हैं, अरविंद सर हैं, जो भी हैं, है ना, तो उन सबको हमारा प्रणाम। और हाँ <laughs> चलिए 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 चलिए, अच्छा ओके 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 okay. अरे मैं हूं, अच्छा मोहित रियान आ गए, मैं हूं बकैम्बो, अच्छा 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 अच्छा। ये आज बेटा मेरे लेक्चर के अंदर ना मुझे लगता है इन सबने सर्जिकल स्ट्राइक कर दी है, तो हाँ, लेकिन हमारा लेक्चर में सबका स्वागत है। और हाँ, लेकिन बेटा vinay sir का कोई सीक्रेट कोई लीक नहीं करेगा, ठीक है। <laughs> हाँ, जब भी सीक्रेट लीक होगा सबसे पहले, जब भी सीक्रेट लीक होगा सबसे पहले वो हम अरविंद सर का लीक करेंगे, ठीक है। हाँ चलो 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 चलो, हेलो, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ग्रेट गाइस। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। इसी के साथ आज का सेशन हमारा संपूर्ण हुआ। जय माता दी। और इसी बल्ले बल्ले के साथ बेटा अब आपको एक बार और जोरदार चैट बॉक्स में तालियां बजा दें, एक जबरदस्त पॉजिटिविटी का एनवायरनमेंट दे दें। आप उस प्लेटफॉर्म पे पढ़ रहे हैं बेटा जिसके रिजल्ट्स कंट्री में अपने आप में एक पायनियर चीज है। इंडिया में सबसे पहले ऑनलाइन रिजल्ट्स दर्ज वेदांतु ने किए हैं। तालियां बजती रहें। 100 परसेंटाइल, आप इस रिजल्ट को बेटा ग्रेविटी को जरा फील करना, 100 परसेंटाइल में 11 बच्चे आपके फिजिक्स में मिले हैं, 6 बच्चों ने 100 परसेंटाइल मैथ्स में लिया है, क्लैपिंग बजती रहे। इसी के साथ 2 बच्चे बेटा केमिस्ट्री में 100 परसेंटाइल लेके आए हैं। इसके अलावा टमाटरों तुम्हें यह भी पता होना चाहिए 307 बच्चे 99 परसेंटाइल से ऊपर रहे, 535 स्टूडेंट्स 97 से 99 परसेंटाइल के ऊपर रहे, और आपके 686 स्टूडेंट्स 90 से 97 परसेंटाइल के बीच में रहे। तो बच्चों आप समझो आप एक इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ रहे हैं जिन्होंने सबसे पहले कंट्री में अपने ऑनलाइन रिजल्ट्स दिए हैं। So feel proud in that and you should have that confidence, yes, कि अगर आप हमारे पेड प्लेटफॉर्म के ऊपर आओगे तो आपके chances of getting selection and getting a good rank and getting a good content will definitely improve. तो टमाटरों आपको ये बात पता होनी चाहिए कि हमारे पेड प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है। हमारा पेड प्लेटफॉर्म बच्चों बहुत ज्यादा इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म है। हमारे पेड प्लेटफॉर्म में मैं आपको कई बार ये बात बता चुका हूं, लेकिन जो बच्चे पहली बार सुन रहे हैं वो अपने दिमाग में ये बात बिठा लें कि यूट्यूब पे एक टीचर पढ़ाता है और ये सिर्फ वन साइडेड शो चलता है, because यहाँ पे बहुत सारे डाउट्स लेना पॉसिबल नहीं है। और आप सब जानते हैं कि यहाँ पे बहुत ज्यादा मैं चैट पे भी देख नहीं पाता, है ना। Yes sir, है ना। हाँ हाँ, तो आ रहे हैं, माइक्रो कोर्सेज भी आ रहे हैं, मैं आ रहा हूँ रोनित भैया आ रहा हूँ, बहुत जल्दी आ रहा हूँ उसके ऊपर भी। तो गाइज ये सारा जो हमारा पेड प्लेटफॉर्म पे है ना, ये सारे चीजें एलिमिनेटेड है। वहां पे जो भी यहाँ के लिमिटेशंस हैं वो वहां पे काफी एडवांस लेवल पे खत्म हो चुकी हैं और उनको बहुत इंप्रोवाइज किया गया है। वहां पे 5 टीचर्स मिलके बेटा एक लेक्चर लेते हैं और उस दौरान किसी भी बच्चे को ड्यूरिंग the lecture अगर कोई डाउट आता है तो वो एड्रेस किया जाता है और ये मेक श्योर किया जाता है मेरे टमाटरों कि उसके अंदर एक भी डाउट किसी बच्चे का मिस ना हो। इसके अलावा आपको डाउट ऐप का सपोर्ट मिलता है, जिसके अंदर अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आपको सिर्फ फोटो खींच के डालना है, इंजॉय करना है, वहीं पे आपको हैंड रिटन सोल्यूशन टीचर्स लिख के भेजेंगे। इसके अलावा बच्चों आप लोगों को बहुत बढ़िया कंटेंट मिलता है, हर लेक्चर का असाइनमेंट आप लोगों को मिलेगा, हर लेक्चर का आपको असाइनमेंट मिलेगा। और असाइनमेंट भी मैं आपको बता देता हूं, नॉर्मल असाइनमेंट नहीं होता, डिजिटल असाइनमेंट होता है। आप उसका एनालिसिस कर सकते हो, आप अपने आंसर सबमिट कर सकते हो, आपने कितना एक्यूरेसी से सॉल्व किया, कौन से क्वेश्चन लेफ्ट थे, कौन से क्वेश्चन रॉन्ग थे, एक साल बाद भी अगर आपको निकालने का दिल करे तो आप निकाल लेना। प्लस बच्चों आपको हमारा जो कंटेंट है उसमें आपको एक हार्ड कॉपी घर पे कोरियर हो जाती है, जिसको हम तत्व बोलते हैं। ये एक बुकलेट होती है जिसके अंदर 1 2 3 4 4 एक्सरसाइजेज होती हैं, basic, advance, previous year mains, previous year IIT। और सबसे बेटा मैं आपको जबरदस्त एक बात बताऊं कि हर क्वेश्चन के साथ एक QR code होगा। आपको अगर किसी कंटेंट को सॉल्व करते वक्त डाउट आया, आपको सिर्फ स्कैन करना है, आपको डायरेक्ट उसका वीडियो सोल्यूशन मिलेगा। मतलब हमारा हर चीज बेटा डिजिटल है, we are online by choice. मैं कई बार बता चुका हूं, हमारे डायरेक्टर्स 2012 में बेटा सब कुछ छोड़ के, जब सब कुछ बढ़िया चल रहा था ऑफलाइन के अंदर, सब छोड़ दिया था उन्होंने 2012 में, और तब से वो वेदांतु को आगे लेके चल रहे हैं, क्योंकि कंट्री में अगर अच्छा एजुकेशन कम कॉस्ट पे देना है और उसके अंदर फीचर्स इंक्रीज कर रहे हैं, बच्चों को एम्पावर करना है, बच्चे शक्तिशाली हों, क्लास के अंदर डाउट पूछें उन्हें आंसर मिले, क्लास के बाद डाउट पूछें उन्हें साथ के साथ आंसर मिले। ऑफलाइन में 3 दिन बाद डाउट क्लास मिलती है, तब तक डाउट ही भूल जाता है। कंटेंट सॉल्व करते वक्त 4 दिन बाद पता लगता है डाउट क्या था उसका, उसका सोल्यूशन क्या था। आपको कंटेंट सॉल्व करते वक्त डाउट आ रहा है, आपको स्कैन करना है, आपको साथ के साथ डाउट मिलेगा। तो हमने बच्चों को एम्पावर किया है। इसी के साथ बच्चों all over India test series आपकी साथ के साथ चलती रहेगी हर पूरे 3 साल। जब आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो 2 साल एडवांस होते होते 3 साल हो जाते हैं। और प्लस बच्चों आपको सारा एनालिसिस भी मिलता रहेगा आपके लॉगिन के अंदर कि आपकी क्या कमियां चल रही हैं, कहां पे आप कमजोर हैं। तो ये सारी चीजें बच्चों अगर आप अपनी प्रिपरेशन में इंक्लूड कर देंगे तो डेफिनेटली बेटा आपके chances of getting good selection improve हो जाएंगे। और इसके अलावा बच्चों ये सब कुछ हम आपको एक गारंटी के साथ दे रहे हैं, हम आपको प्राइस भी कम दे रहे हैं और हम आपको गारंटी भी दे रहे हैं कि यार अगर तुम हमारे कोर्सेज में आते हो तो आपके chances of getting good rank improve होंगे, हम गारंटी लेते हैं। और अगर आपका रिजल्ट ऊपर नीचे हो गया तो घबराना मत, हम आपके सारे पैसे रिफंड करते हैं। वैसे ऐसा नहीं होगा, लेकिन ये गारंटी इंडिया में सिर्फ वेदांतु लेता है, कोई इंस्टीट्यूट नहीं है जो आपको ब्रांडेड इंस्टीट्यूट इस बात की गारंटी देता हो कि यार हम रिजल्ट की गारंटी लेते हैं। सपने सब दिखाएंगे, गारंटी कोई नहीं लेगा, वेदांतु ले रहा है, क्योंकि हमें हमारे प्लेटफॉर्म पे कॉन्फिडेंस है।
आप देखिए बेटा यहाँ पे ये डाउट ऐप है, आपको सिर्फ यहाँ पे स्लिप खींच के डालना है, हैंड रिटन सोल्यूशन टीचर्स लिख के भेजते हैं। आपके सामने बेटा ये असाइनमेंट है, आप अपने क्वेश्चंस को सबमिट कर सकते हो, रिव्यू कर सकते हो, एक साल बाद भी आप देख सकते हो कि आपने इसके अंदर क्या किया। आपको एनालिसिस मिलता है, subject level, topic level, concept level, क्या एक्यूरेसी चल रहा है आपका, क्लास में बाकी बच्चे क्या कर रहे हैं उनके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। और बेटा जब ये सारे फीचर्स जुड़ जाते हैं जिसकी वजह से वेदांतु की सिलेक्शन आसमान को छूती हैं, तो ये सारे ऑरेंज ग्राफ जो है ना बेटा, ये वेदांतु की सिलेक्शन है। पूरे इंडिया में 90% से ऊपर 12th में सिर्फ 13% बच्चे मार्क्स लेके आते हैं, 13%, और वेदांतु के बच्चे 70%। वेदांतु में 70% बच्चे 90% से ऊपर मार्क्स लेके आते हैं। एडवांस में हमारी सिलेक्शन परसेंटेज 8.25% है। बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट की भी बेटा आप खोल के देख लीजिएगा, 0.1% भी आपको नहीं मिलेगी। वेदांतु के बच्चों की 8.25% सिलेक्शन रेशियो एडवांस में है। तो गाइस क्योंकि प्लेटफॉर्म सॉलिड है तो इसका पार्ट बनो, यूट्यूब तक सीमित मत रहो, एक कदम और आगे बढ़ो बच्चों। बाकी आप सब देख सकते हैं आपको micro courses free of cost मिलते हैं। माइक्रो कोर्सेज आपके टॉपिक वाइज कोर्सेज होते हैं, आपके लॉन्ग टर्म बैच जो है वो चलते रहेंगे। इसके अलावा अगर किसी बच्चे को कोई टॉपिक भी रिवाइज करना है दोबारा, तो हर टॉपिक का जो कोर्स है, ये बाहर के जो बच्चे होते हैं वो इसके लिए specially they pay for it and it is totally free of cost for whole the 3 years for all of you. Plus मैं आपको बता देता हूं बेटा, KVPY आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, आपको यहाँ पे NDA का प्रिपरेशन फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, और ये जब सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं तो आपका हर एग्जाम के लिए अलग से भटकने की जरूरत नहीं पड़ती। ये आपको साथ के साथ जब जब एग्जाम आता जाएगा साथ साथ आपको मिलते जाएंगे, आप एंजॉय करते रहना, लाइफ में चिल मारते रहना। यस सर, चमक रहा है अपने को बच्चों, करेक्ट बात। मोहित सर अभी भी हैं, अभी भी बच्चे मोहित सर मोहित सर कर रहे हैं, चलो बहुत बढ़िया। हाँ लव you दोस्त, हाँ मोहित सर आपको भी हमारी तरफ से लव you है। अब अच्छा बेटा मैं बता रहा हूँ, ये भी सुन लो जरा। <laughs> यस सर, हाँ हाँ करेक्ट बात, करेक्ट बात। KVPY में बेटा एक बैच में मैं आ रहा हूँ रोनित, हाँ there is one batch on which I am taking and yes, मतलब आपको सारे बैचेस अगर आप प्रो ले चुके हो तो आपको ऑटोमेटिकली वो सारे मिलते रहेंगे, you will be a part of this pro membership, ठीक है। चलिए ग्रेट ग्रेट, डन डन। चलिए इसी के साथ बच्चों मैं आपको अब प्राइसिंग के बारे में बता देता हूं। हमारी तीन तरह की मेंबरशिप है, लाइट, क्लासिक, प्लस। हर मेंबरशिप में कुछ फीचर्स हैं, जैसे जैसे फीचर्स थोड़े से बढ़ते हैं प्राइस थोड़ा सा आपका बढ़ता जाता है। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जो हमारी लाइट मेंबरशिप है वो 54,000 की है, 53999। अब मैं आपको बता देता हूं, ये पूरी फीस बेटा +1 और +2 टिल एडवांस तक की है। समझो कितना कम कॉस्ट है, कितने फीचर्स हैं। आप लोग एम्पावर हुए, आपको डिजिटल कंटेंट मिला, आपको लेक्चर के दौरान डाउट्स क्लियर हुए, लेक्चर में और भी बहुत कुछ होता है, लाइव क्विजेस होते हैं, पोल्स होते हैं, आपको एक वीडियो दिखा देता हूं अभी। प्लस बेटा आपको माइक्रो कोर्सेज सब फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। और ऐसे एग्जाम्स KVPY NDA जो साल के बीच में NSEP है ना, फिजिक्स ओलंपियाड, ये सारे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। तो आप 54,000 में पूरा +1, पूरा +2 एडवांस तक, और +2 खत्म होने के बाद एडवांस के बीच में काफी गैप होता है, उस दौरान अगर आपको जितने भी क्रैश कोर्स करने हैं वो सारे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएंगे, जो कि बाहर के बच्चे 10-10, 20-20 हजार में परचेज करते हैं। गाइस आप समझिए इस बात को, ये कॉस्ट कितनी कम है, 54,000। अब इसमें भी आप फर्दर EMI बनवा सकते हो, ये मतलब पर मंथ पे भी 3,000 पे आ जाता है। इंडिया में बेटा कोई एक ऐसा इंस्टीट्यूट आप ढूंढ के मुझे बता दीजिए जो इस लेवल का क्वालिटी ब्रांडेड इंस्टीट्यूट हो, नेशनल लेवल इंस्टीट्यूट हो, और आपको वो इस कॉस्ट में और इस लेवल तक, इसको भी मंथली पे आप ब्रेक कर सकते हो, आपको ऑफर करता हो। और मैं इसलिए वेदांतु को पसंद करता हूं क्योंकि हमारा मिशन ये है कि हम देश के हर कोने के हर बच्चे को पढ़ा पाएं और एजुकेशन को हर बच्चे के लिए अफोर्डेबल कर पाएं। आप चाहें तो एक महीने का सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो 2700 के अंदर, that is totally your choice. ये कॉस्ट भी कम हो चुकी है, पहले ये ज्यादा थी। एक महीना एक्सपीरियंस करके देखिए, उसके बाद आप इस कोर्स को भी ले सकते हो, टोटली your choice. बाकी मैं आपको फीचर्स बता देता हूं। इस मेंबरशिप में लाइव क्लासेस मिलती हैं, टेस्ट एनालिसिस मिलता है, नोट्स मिलते हैं और लेक्चर के दौरान आपके डाउट्स सॉल्व किए जाते हैं। बाकी अगर आपको डाउट ऐप का फीचर चाहिए तो थोड़ी सी कॉस्ट बेटा और बढ़ जाती है, और अगर आपको पर्सनल मेंटर चाहिए तो आपकी थोड़ा सा प्लस प्लान होता है, उसमें आप प्लस प्लान को भी ऑप्ट कर सकते हो। अब पर्सनल मेंटर में थोड़ा पर्सनल टच मिल जाता है, आपका एक टीचर आपका ध्यान रखेगा, हर वक्त आपको एड्रेस करेगा, आपका एनालिसिस करेगा, आपको शेड्यूल बना के देगा, आपका कोई लैग चल रहा है उसको ऊपर नीचे एडजस्ट करके उसको खत्म करवाने का प्रयास करेगा, आपके डाउट्स लेगा, आपको किसी टीचर से कनेक्ट करना है सिस्टम में उसमें भी आपको हेल्प करेगा। तो मतलब एक नंबर होगा, आप उसको कभी भी कॉल कर सकते हो। तो पर्सनल मेंटर भी बेटा आप ऑप्ट कर सकते हैं if you want that feature. There cost थोड़ी सी आपकी वहां पे और बढ़ जाती है। तो बच्चों अब आ जाइए, जुड़ जाइए। कैरियर बनाने के जीवन में बार बार मौके नहीं मिलते, भगवान बहुत खुश नसीब लोगों को और बहुत कम मौके ऐसे देता है जब आप अपने कैरियर को जंप दे सकते हैं। This is the right moment. तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है मेरे टमाटरों, आ जाओ फटाफट, चख लो फटे और उसको ज्वाइन कर लो। और बाकी बेटा आप सब यहाँ पे देख सकते हैं, आप लोगों को यहाँ पे, हाँ ये वीडियो है, ठीक है। अब आप देखो ये यूट्यूब, हाँ मैं आपको यहाँ पे अरविंद सर का एक सेशन भी दिखा देता हूँ, you guys can see it here. देखो ये अरविंद सर का लाइव लेक्चर है, देखो कितना बढ़िया सर पढ़ा रहे हैं, गप्पे मार रहे हैं। अब सर जब पढ़ाते हैं तो लेक्चर में और भी 3 से 4 टीचर्स होते हैं बच्चों, जो ड्यूरिंग सर टीचिंग वो बाकी बच्चों के डाउट्स ले रहे होते हैं। तो सोचो साथ के साथ डाउट्स चलते हैं। इसके अलावा सर खुद ऑप्शंस लिख के बच्चों को क्वेश्चन दे सकते हैं, बच्चे अपना आंसर सबमिट करते हैं, सर को एनालिसिस मिलता है।
सर क्वेश्चन को दोबारा एक्सप्लेन करते हैं और किसी बच्चे से डायरेक्ट बेटा बात भी कर सकते हैं, उसका ऑडियो ऑन कर सकते हैं, उसका वीडियो ऑन कर सकते हैं, और डायरेक्ट अरविंद सर मतलब कोई भी टीचर एक बच्चे से, जो कि यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है, कैमरा वीडियो ऑन करके ऑडियो ऑन करके उससे बात कर सकता है। कुछ प्री डिफाइंड क्विजेस होते हैं बेटा, क्विजेस टीचर पुश करते हैं, बच्चे अपना आंसर सबमिट करते हैं, सर को एनालिसिस मिलता है और किस बच्चे ने पहले किया बाद में किया, लीडर बोर्ड भी आपको पता लगता है। और लीडर बोर्ड को देख के तो बेटा आपको वैसे ही बहुत कॉन्फिडेंस फील होता है कि यार हाँ मैं इंप्रूव कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं पीछे जा रहा हूँ, मेरे से बेटर। ये ऑफलाइन से बेटर मॉडल है। कभी हमें ऑफलाइन में पता चलता है किसने किस सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व किया, किसको करने में कितना टाइम लगा, ये सारा परसेंटेज विद डेटा हर बच्चे का आपको वहां मिलेगा। तो ये एक अलग लेवल एक्सपीरियंस है गाइस, है ना। तो इसको जरूर एक्सपीरियंस करिए। अगर आपने ये एक्सपीरियंस नहीं किया तो आपने लाइफ में बेटा बहुत बड़ी एक चीज है जो मिस कर दी है, मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ। तो गाइस देखिए यही यूट्यूब है, इसी वीडियो के नीचे आपको आना है, एक तो इसको लाइक कर देना मेरे टमाटरों। जैसे ही आप इस वीडियो के नीचे आओगे आप लोगों को यहाँ पे मेरे टमाटरों लिंक मिल जाएगा, 11th का क्लास 11th का प्रो का आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा, आप इसे क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे आप देखो आप इस पेज पे आ जाओगे और यहाँ पे आपको तीन मॉडल दिख जाएंगे, लाइट क्लासिक प्लस। आप आराम से, मैं आपको फीचर सारे एक्सप्लेन कर चुका हूँ, लाइट क्लासिक प्लस आप यहाँ पे ले सकते हैं। देखिए 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन का भी ऑप्शन है 2700 में, इस पे भी आप ले सकते हो अगर आपको लग रहा है। मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करता हूँ कि थोड़ा फेथ रखें, फेथ रख के ज्वाइन करें, क्योंकि जब आप बार बार डिलेमा में ही रहोगे तो फिर आप अपनी लाइफ में आगे मूव नहीं कर पाते, ठीक है। तो फटाफट पॉजिटिविटी के साथ जुड़ जाइए और जैसे ही आप बेटा यहाँ पे आएंगे आप देख सकते हैं 54,000 के अंदर आपको यहाँ पे कोर्स मिल रहा है, पूरे टिल एडवांस, सारी चीजों की टेंशन वेदांतु की है, तुम्हें सिर्फ पढ़ाई करनी है। और इसमें भी बेटा पेमेंट के मल्टीपल ऑप्शन है, credit card, debit card, EMI बनवा लो यार, क्या टेंशन है। देख लो ये 18 महीनों में 3000 पर मंथ में आप अपना ईएमआई बना के भी इस कोर्सेज के अंदर इसको एक्सपीरियंस कर सकते हो, ठीक है। बाकी आप बेटा देख सकते हो नेट बैंकिंग भी है, मल्टीपल ऑप्शंस हैं, जैसे अच्छा लगे आप लोगों को, पेटीएम हो गया, नेट बैंकिंग होगी, पेमेंट से आप अपना कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। बाकी घबराना नहीं है, मैं बार बार ये बात बोलता हूं, आप लोगों के भाई आप लोगों के साथ हैं, टेंशन नहीं लेने का, लाइफ में चिल मारनी है और घबराना नहीं है। We are always with you, just stay strong and stay positive, ठीक है। कोई टेंशन नहीं लेनी, हम बैठे हैं, अपना घर सोच के एंट्री लेना, ये सोच के आना कि हमारे भाई बैठे हैं, हम अपने घर में आ रहे हैं, ठीक है। डन बच्चों? हाँ जी डन है, डन है। हाँ रोनित, अगर आपका वहां पे लेक्चर है तो आप वहां पे लेक्चर लगा लो। कोई बच्चा कह रहा है अगर मेरा प्रो पे, तो बेटा आप बाद में यूट्यूब भी देख लो, तो आप यूट्यूब का ऑप्शन तो हमेशा ही है आपके पास। हाँ कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो यूट्यूब पे नहीं है, तो आप वो आपको प्रो पे मिलेंगे सारे, ठीक है ना। हाँ चलो, thank you so much बच्चों, जय माता दी, bye bye, will meet you again, take care of yourself, God bless you, बल्ले बल्ले, बाय।